हेलो बच्चों, myself Tarachand, team math CLC Sikar. आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं हमारा टेस्ट नंबर 23 जो कि कॉम्प्लेक्स नंबर से रिलेटेड है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है देखिए बच्चों, if alpha and beta square are the roots of this equation. देखिए अल्फा और बीटा स्क्वायर क्या है हमारे पास में, इस इक्वेशंस के रूट्स है। Where beta square will be greater than half, beta square की वैल्यू वन बाई टू से बड़ी है, then the equation whose roots are alpha plus iota beta की पावर 100 and alpha minus iota beta की पावर 100 ईच। चलिए देखते हैं। सो एक काम करते हैं, देखो बच्चों सबसे पहले इसके रूट्स निकालते हैं, कैलकुलेट करते हैं, देखते हैं कितने आ रहे हैं। Eight x square minus ten x plus three will be equal to zero. ठीक है, इसके रूट्स क्या आएंगे आइए देखते हैं। सो इसको सॉल्व कर लेते हैं फॉर्मूले से। X will be equal to आ जाएगा हमारे पास ten plus minus hundred minus four A C, four into eight into three, four into three twelve, twelve into eight, so there will be ninety six, divide by कितना आ जाएगा, डिवाइड बाई सिक्सटीन। ठीक है ना, दोबारा देख ले, hundred minus four A C, eight into three, eight into four into three, so four into three twelve and twelve into eight will be ninety six, divide by sixteen. So इसको कैलकुलेट करते हैं, देखते हैं कितना आएगा, four, so ten plus four there will be fourteen by sixteen, और साथ में कितना आएगा बच्चों हमारे पास, there will be ten plus four fourteen, ten minus four six by sixteen, six by sixteen. तो ये कितना आ जाएगा देखो, यहां से अपने को मिला मिलेगा fourteen by sixteen will be seven by eight और six by sixteen will be three divide by eight. ठीक है, so seven by eight and three by eight, clear है। एक second, ten plus minus b square hundred minus four into eight, eight into four into three divide by sixteen, eight into two will be sixteen. So hundred minus ninety six four, four two, अच्छा सॉरी यहाँ पर टू आएगा। So hundred minus ninety six there will be four, four का root two, so ten plus two twelve by sixteen and ten minus two there will be eight by sixteen. ये दो वैल्यूज आएगी, इसको कैलकुलेट करने से देखो कितना आएगा हमारे पास, ट्वेल्व बाई सिक्सटीन हो जाएगा, कितना ट्वेल्व बाई सिक्सटीन हो जाएगा हमारे पास में, फोर से डिवाइड कर दिया थ्री बाई फोर और एट बाई सिक्सटीन हो जाएगा वन बाई टू। डायरेक्ट भी कर सकते थे आप, ठीक है, मिडल टर्म को स्प्लिट करके ट्वेंटी फोर आ जाता, ट्वेंटी फोर को कर लेते सिक्स एंड फोर, तो आसानी से वहां से भी सॉल्व हो जाता।
सो, इसके बाद में आ, ये वैल्यूज आ गई। अब देखिए आपको ये बोला गया कि beta square one by two से बड़ा है, तो क्योंकि इसमें से एक रूट वन बाई टू है, एक थ्री बाई फोर है, इसका मतलब बीटा स्क्वायर की जो वैल्यू है वो कितनी है हमारे पास में, beta square will be equal to three by four. So beta की जो वैल्यू आएगी that is root three by two plus minus के साथ में आएगी, बट क्योंकि एक जगह बीटा एक जगह माइनस बीटा, तो दोनों के वैल्यू पुट करेंगे तो इंटरचेंज हो जाएगा। और अल्फा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अल्फा हो जाएगा हमारे पास में वन बाई टू। तो देखिए जब आप अल्फा और बीटा की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो ये वाला रूट बनेगा आपके पास में one plus iota root three by two की पावर हंड्रेड, और ये जो रूट है हमारे पास में ये बनेगा one minus root three iota by two की पावर हंड्रेड। तो ध्यान से देखिए ये कौन सी वैल्यू होती है, ठीक है ना, one plus iota root three by two क्या होता है, माइनस ओमेगा स्क्वायर, उसकी पावर हंड्रेड करोगे तो ये आएगा बच्चों ओमेगा की पावर टू हंड्रेड। ये होता है बच्चों माइनस ओमेगा, माइनस ओमेगा की पावर हंड्रेड, तो पावर इवन है तो ये भी हो जाएगा ओमेगा की पावर हंड्रेड। क्लियर? इसको सिंप्लीफाई करोगे, रिड्यूस करोगे तो ये हो जाएगा ओमेगा और ये हो जाएगा आपका ओमेगा स्क्वायर। That means आपको ये बताना है कि ऐसी कौन सी इक्वेशन है जिसके roots omega and omega square है, तो ऐसी है बच्चों हमारे पास में सेकंड ऑप्शन। बिल्कुल इस ये वाली जो इक्वेशन होती है इसके जो रूट्स होते हैं वो क्या होते हैं, omega and omega square. Clear है सभी को? चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। क्या है देखिए क्वेश्चन नंबर टू, आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर दे रखा है अपने को let z will be equal to this, जहां पर आयोटा स्क्वायर माइनस वन है, तो आपको बताना है कि ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर है, ठीक है, इसका एम्पलीट्यूड क्या होगा, इसका आर्ग्यूमेंट क्या होगा, इसका मॉडुलस क्या होगा। तो एक काम करते हैं बच्चों, इस पूरे क्वेश्चन को अपन कन्वर्ट कर लेते हैं कौन से फॉर्मेट में, पोलर फॉर्मेट में। क्लियर है? और या चाहो तो सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, ठीक है। तो देखते हैं, देखो पोलर फॉर्मेट में कन्वर्ट करते हैं, उससे देखो क्या आएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस पहले पार्ट के अंदर, है ना, z will be equal to two root three plus two iota divide by one minus iota की पावर सिक्स, ठीक है। तो जो ऊपर वाला जो पार्ट है या ये वाला जो पार्ट है, दोनों का मॉडुलस सेम होगा, वन माइनस आयोटा और वन प्लस आयोटा का मॉडुलस सेम होगा। तो पहले इसका मॉडुलस निकाल लेते हैं ना, इसका और इसका दोनों का कितना आएगा, ठीक है। तो यहां से अगर मान लेते हैं कि इसका जो मॉडुलस है इसको अल्फा मान ले, तो mod alpha will be equal to कितना आएगा दोनों केस में, four into three there will be twelve plus four, so there will be sixteen, sixteen का रूट कितना हो जाएगा बच्चों, फोर। तो इसका मॉडुलस भी फोर होगा और इसका मॉडुलस भी फोर होगा, और इन दो, ये दोनों तो बहुत ही सिंपल है, इनका जो मॉडुलस है वो कितना आएगा हमारे पास में, रूट टू आएगा। क्लियर है? चलिए आर्ग्यूमेंट की बात करें, ठीक है, आ, तो यहाँ पर देखो थोड़ा सा इंटरचेंज रहेगा। ऊपर वाले के अंदर जो आर्ग्यूमेंट आएगा हमारे पास में अल्फा, क्योंकि आयोटा और दोनों का कोएफिशिएंट्स पॉजिटिव तो फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर है, इसमें एक्स पॉजिटिव और वाई नेगेटिव तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट में है। तो इसके लिए अगर बात करें पहले के लिए पहले, फिर इसके लिए बात कर लेंगे।
ठीक है, तो y का कोएफिशिएंट कितना है, two divide by two root three, so two divide by two root three कितना होगा, वन बाई रूट थ्री, और वन बाई रूट थ्री कब होता है बच्चों, पाई बाई सिक्स पे, तो ये पाई बाई सिक्स है तो ये हो जाएगा बच्चों आपका माइनस पाई बाई सिक्स। ठीक है, अब देखो इस कॉम्प्लेक्स नंबर z को अपन किस फॉर्मेट में लिख सकते हैं ना, so z will be equal to कितना आएगा, देखो सबसे पहले इसका मॉडुलस जो कि फोर है, फोर की power eight, so there will be two की पावर सिक्सटीन, कितना होगा टू की पावर सिक्सटीन। इसका आर्ग्यूमेंट, इसका आर्ग्यूमेंट है बच्चों e to the power iota into theta, theta कितना है पाई बाई सिक्स, जो किसके साथ मल्टीप्लाई होगा एट के साथ में, so that will be eight pi upon six, eight pi upon six divide by, इसका मॉडुलस तो बहुत आसान है, that will be root two, root two की पावर सिक्स करोगे तो टू की power three into e to the power, ये कितना हो जाएगा, आ, इसका आर्ग्यूमेंट होगा बच्चों पाई बाई फोर, ये तो अपने काफी बार कर चुके होंगे, पाई बाई फोर, इसका होगा माइनस पाई बाई फोर, बाकी आप कैलकुलेट कर सकते हो जैसे अपन ने इसमें कैलकुलेट किया था। तो ये आ जाएगा e to the power minus iota pi by four, इसको सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो minus iota six pi upon four ये आ जाएगा। साथ में ही दूसरे वाले पार्ट में अगर इसको लिखें तो ये कितना आएगा, देखो टू, ऊपर तो आएगा रूट टू की पावर सिक्स that is to की पावर थ्री डिवाइड बाय नीचे कितना आ जाएगा, नीचे वही आएगा टू की पावर सिक्सटीन क्योंकि सेम मॉडुलस था जो उसका था। और इसके अंदर आर्ग्यूमेंट की बात करें तो ऊपर तो आएगा e to the power iota six pi upon four और नीचे आ जाएगा e to the power iota eight pi upon four, वो भी कैसा माइनस साइन का, क्यों, क्योंकि इसका आर्ग्यूमेंट कितना था minus pi by six, minus eight pi upon six, ठीक है ना, इससे बिल्कुल एकदम रिवर्स। ठीक है, देखो इसको ऊपर लाओगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, इसको ऊपर लाओगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो देखो ई वाली टर्म दोनों जगह पर सेम आ गई, सेम हो गई, that means ये कॉमन आ जाएगी। तो ई वाली टर्म को अगर कॉमन ले ले, e to the power iota, ये भी eight pi upon six plus six pi upon four, ये भी ऊपर आकर के eight pi upon six, six pi upon four, तो ये आएगा बच्चों एट बाई फोर यानी कि थ्री फोर बाई थ्री और plus three by two, plus three by two, ठीक है। E to the power eight by six को लिख दिया फोर बाई थ्री और सिक्स बाई फोर को थ्री बाई टू, ठीक है। और यही उ, आ, उस वाले में आएगा तो ये कॉमन आ जाएगा और साथ में है पाई, और इसके अंदर बचेगा टू की पावर थर्टीन और इसके अंदर बच जाएगा वन अपॉन टू की पावर थर्टीन। तो ये तो क्या है, कांस्टेंट नंबर है। अच्छा ये क्या है देखो, एक्चुअली ये है e to the power iota theta plus e to the power iota theta, actually ये क्या हो जाएगा एंगल, जो क्या होता है cos theta plus iota sine theta. तो इसका मॉडुलस तो वन है, तो जो मॉडुलस होगा वो तो आपका पूरा टोटली इसी पे डिपेंड करेगा। तो मॉडुलस आएगा आपका टू की power thirteen plus one upon two की पावर थर्टीन। और ऐसा देखो आपको दो ऑप्शंस में दे रखा है, एक इसमें और एक इसमें। अब फर्क क्या है कि इसका तो आर्ग्यूमेंट जो है हमारे पास में फाइव पाई अपॉन सिक्स है और इसका एम्पलीट्यूड है हमारे पास में पाई अपॉन सिक्स। तो आप कैलकुलेट कर लीजिए कि यहाँ से, क्योंकि ये तो कांस्टेंट है, जो आर्ग्यूमेंट होगा वो इसी पे डिपेंड करेगा। तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं और देखते हैं, देखो यहाँ से कितना आ रहा है। तो ये आएगा eight plus nine divide by six into pi, Theta will be equal to this, इसको कैलकुलेट कीजिए, eight plus eight sixteen plus one seventeen pi upon six into pi. अब ये क्योंकि प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट नहीं है तो इसको प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो इसमें से माइनस टू पाई सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपके पास में five pi upon six, seventeen minus twelve there will be five pi upon six. तो जो आपका प्रिंसिपल एम्पलीट्यूड है वो कितना आएगा, फाइव पाई अपॉन सिक्स आएगा, जो सिर्फ इसी ऑप्शन में दे रखा है, इसलिए आपका पहला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस को जो आपके सामने थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड बनते हैं, ठीक है, तो इसको सिंप्लीफाई करने की जरूरत नहीं है, इसको आप क्या कीजिए पोलर फॉर्मेट में कन्वर्ट करके, ठीक है, और इसको सिंप्लीफाई कीजिए, उसके बाद आसानी से आपको पता चल जाएगा कि एम्पलीट्यूड क्या होगा और उसका मॉडुलस क्या होगा। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा हमारा वो होगा पहला ऑप्शन। क्लियर। चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री। थर्ड क्वेश्चन के अंदर अभी अभी जो हमने काम किया है बिल्कुल वही करना है, यहाँ पर सिर्फ आपको एम्पलीट्यूड निकालना है। क्लियर है। तो पहले तो देखो मैं इंडिविजुअली सबका एम्पलीट्यूड बता रहा हूं, फिर अपन उसको पावर के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे। वन माइनस आयोटा, कौन सा क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट, वाई का कोएफिशिएंट डिवाइड बाय एक्स का कोएफिशिएंट वन, और फोर्थ क्वाड्रेंट में माइनस अल्फा होता है, so minus pi upon four. इसके पास में आते हैं one upon root three, one upon क्या है one upon root three, I का coefficient divide by real part, तो one divide by root three that is pi pi six, ten के अंदर, तो इसका है पाई पाई सिक्स, लेकिन ये सिर्फ अंदर वाले का है ना, बाहर वाले अभी पावर के बारे में बात करेंगे अपन क्या होगा, इसके बारे में बात करते हैं। थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर क्या है, अच्छा पहले थीटा निकाल लें, तो root three divide by one pi pi three, लेकिन थर्ड क्वाड्रेंट, तो थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होता है बच्चों, minus pi plus pi pi three, so that is minus two pi upon three. तो ये आ गया हमारे पास में किनका एम्पलीट्यूड, ये आ गया हमारे पास में ये जो लिखे हुए हैं ब्रैकेट्स उसके अंदर जो कॉम्प्लेक्स नंबर है उनका एम्पलीट्यूड। अब इन पावर का क्या होगा, तो पावर के साथ में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो पहला तो है बच्चों ten into minus pi upon four, आगे चलते हैं plus five into pi upon six, ऊपर वालों को तो जोड़ना है और नीचे वाले को घटाना है, तो माइनस टेन इंटू इसका कितना था minus two pi upon three, calculate कर लीजिए कितना आ रहा है, ठीक है ना, सभी चीजों को। तो यहां से आएगा देखो minus five pi upon two, इसमें आएगा plus five pi upon six. आगे चलते हैं, यहां पर आएगा आपके सामने minus twenty, minus minus plus हो जाएगा ट्वेंटी पाई अपॉन थ्री, ठीक है, सिक्स आ जाएगा एलसीएम, तो पीछे कितना आएगा देखो टू से डिवाइड करोगे three, three into minus five there will be minus fifteen pi, six से करोगे प्लस फाइव पाई और थ्री से करोगे तो two, two into two there will be forty pi. सभी को जोड़ दीजिए कितना आ रहा है देखो, minus fifteen plus five will be minus ten pi, minus ten plus forty there will be thirty pi upon six, जो कितना होता है फाइव पाई पे फाइव पाई के बराबर। लेकिन अगेन देखिए आपको इसको क्या करना है, प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट में कन्वर्ट करना है, मींस माइनस पाई से प्लस पाई के बीच में लेके आना है। तो इसमें से माइनस फोर पाई सेपरेट करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास में, पाई आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, माइनस फोर ही क्यों किया हमने, माइनस सिक्स क्यों नहीं किया, माइनस टू क्यों नहीं किया? क्योंकि टू करोगे तो थ्री पाई आएगा जो उस इंटरवल में नहीं आएगा प्रिंसिपल में। फोर करोगे तो आ जाएगा पाई, सिक्स करोगे तो क्या आएगा, माइनस पाई आएगा, माइनस पाई भी नहीं होता है ना, माइनस पाई ओपन से लेके क्लोज ब्रैकेट पाई के बीच में होता है प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट, तो वो तब आएगा जब आप इसमें से क्या करोगे, फोर पाई सेपरेट करोगे। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फोर्थ ऑप्शन। सो थर्ड का जो सही आंसर होगा हमारा that is fourth option. Clear. चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। क्या है देखिए क्वेश्चन नंबर फोर हमारा। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर हमें दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं P और Q के फॉर्मेट में, और हमें बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले इसके बारे में बात करते हैं। Argument of z minus iota will be greater than और इक्वल टू पाई बाई फोर। देखो बच्चों किस चीज को रिप्रेजेंट करेगा, z minus iota. देखिए कोई पॉइंट है उसमें से आयोटा को सब्ट्रैक्ट करना है। आयोटा क्या होता है बच्चों, जीरो कॉमा वन वाला जो पॉइंट होता है वो, तो ये वाला जो कॉम्प्लेक्स नंबर है ये, और आपको क्या कहा गया है कि ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर है इसका जो आर्ग्यूमेंट होगा और वो क्या है हमारा पाई पाई फोर से ज्यादा है। तो पाई पाई फोर से बड़ा आर्ग्यूमेंट किधर आता है बच्चों, यहां से इस साइड में रहता है ना, इस साइड में यहां तक, ठीक है। इसके नीचे नहीं जाएंगे क्योंकि इसके नीचे चले जाएंगे तो पाई से ज्यादा आ जाएगा, जो कि आर्ग्यूमेंट होता ही नहीं है। आर्ग्यूमेंट तो क्या होता है, माइनस पाई से पाई के बीच में, तो इस पॉइंट से लेकर के यहां तक जाना है आपको, ठीक है। अच्छा ये आपको लिख रखा है z minus iota, that means z कहीं ऊपर की तरफ होगा और z minus, इसमें से इसको जब सब्ट्रैक्ट करोगे ये that is iota, ठीक है। सो z minus iota, तो इस वाले रीजन में जो भी पॉइंट्स होंगे वो रिप्रेजेंट करेंगे आपके इस पहले वाले पार्ट को। क्लियर है। चलिए दूसरे के बारे में बात करते हैं, z minus iota will be less than और equal to one. Z minus iota, z देखिए अगेन आपके पास में एक कोई पॉइंट है और इस बार भी उसमें से आयोटा का सब्ट्रैक्ट करना है, मींस इसी पॉइंट को। तो ये जो पॉइंट है इसके अंदर एक कोई पॉइंट है आपका z कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है तो लेस देन और equal to one, that means यहाँ से वन डिस्टेंस पे, तो वन डिस्टेंस पे ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स होंगे, तो यहाँ पर बनेगा आपके पास में एक सर्कल। क्लियर है। अच्छा वन डिस्टेंस पे तो इतना नीचे तक नहीं आएगा वो, ठीक है, वो आपके पास में आ, इसी पॉइंट से पास कर जाएगा ना, इस टाइप का होगा। अब देखो अगर मैं इसका एक फेयर डायग्राम बनाऊं आपके सामने, ठीक है, तो इस टाइप का आपके पास में एक बनेगा डायग्राम। एक तो ये है, ये पॉइंट है आपके पास और यहां से एक रे पास कर रही है, ठीक है, तो कौन सा रीजन होगा देखो, एक तो ये वाला रीजन जेड के करस्पॉन्डिंग इधर वाला, और सर्कल के अंदर का लेस देन और इक्वल टू वन में सर्कल के अंदर का, that mean सिर्फ ये रीजन होगा आपका। ठीक है, और ये कौन सा रीजन होता है आप सबको पता होगा, ये क्या कहलाता है आपका, ये सर्कल का सेक्टर कहलाता है। ठीक है ना, तो this will be represent a complex number lying inside और on the boundary of a sector of the circle, है ना। सेक्टर होता है ये, सेगमेंट नहीं होता है, कंप्लीट सर्कल नहीं होता है। जब भी इस टाइप का कोई भी एक पार्ट होता है, ठीक है, तो उसे अपन क्या बोलते हैं बच्चों, सेक्टर कहते हैं। क्लियर है, तो यहाँ पर आपका जो पहला ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा क्लियर, जो सेक्टर वाला जो ऑप्शन है वो। ठीक है, बाकी सब गलत है। क्यू पी का सबसेट नहीं है क्योंकि क्यू के अंदर और भी पॉइंट्स आ सकते हैं बाहर वाले भी। ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। P intersection Q represent the complex number lying on the arc of the circle, तो सर्कल के आर्क पे नहीं, अंदर के पॉइंट को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और लास्ट वाला सेगमेंट, सेगमेंट ये नहीं होता है, सेगमेंट क्या होता है बच्चों, सेगमेंट कॉर्ड से बनता है ना, ये वाला जो पार्ट होता है इसको सेगमेंट कहते हैं। ठीक है ना, सेंटर को ज्वाइन करने वाला जो होता है उसे क्या कहते हैं, सेक्टर कहते हैं। क्लियर है सबको? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा, the number of twelfth root of unity which are also the eighteenth root of unity is are. देखो आपको बताना है कि ऐसे कितने होंगे आपके पास में ट्वेल्थ रूट ऑफ यूनिटी जो एटीन्थ रूट ऑफ यूनिटी के आइडेंटिकल होंगे। आइए बात करते हैं। अगर आपको इसका रिप्रेजेंटेशन पता होगा सर्कल का तो देखिए आप बहुत आसानी के साथ में इसको कर सकते हो। ठीक है, सबसे पहले तो एटीन्थ रूट ऑफ यूनिटी के बारे में बात करते हैं ना, क्योंकि ज्यादा होंगे ना, ट्वेल्थ वाले कम होंगे। ठीक है, तो 360 बटे अठारह, ठीक है ना, ये एंगल होता है आपके पास में, तो 20 डिग्री के ऊपर आएगा आपके पास में पहला कॉम्प्लेक्स नंबर, तो यही होगा वन। अब दूसरा वाला जो होगा वो 20 डिग्री पे जाएगा, that means ये होगा आपके पास में अल्फा वन, तो ये है अल्फा टू, ये 20 डिग्री का है। फिर 40 डिग्री पे आएगा अल्फा टू, फिर 60 डिग्री पे आएगा अल्फा थ्री, फिर 80 डिग्री पे आएगा अल्फा फोर, फिर 100 डिग्री पर आएगा अल्फा फाइव, फिर 120 पे आएगा अल्फा सिक्स। तो इस तरीके से चलते रहेंगे। ये कौन से है बच्चों, ये एटीन्थ रूट ऑफ यूनिटी है ना, ये किसके लिए बात कर रहा हूं मैं, एटीन्थ रूट ऑफ यूनिटी जो 20 डिग्री पे आएंगे ना, सारे के सारे 20 डिग्री पे आएंगे। क्लियर है। अब बात करते हैं देखो अपन लोग आ, किसके बारे में, twelfth root of unity. Twelfth root के लिए एंगल कितना हो जाएगा बच्चों, 360 divide by 12, there will be 30 degree. Clear है। तो देखो पहला तो आपके पास में यही होगा, ठीक है ना, पहला तो सबको पता होगा, पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे पहला जो रूट होता है वो तो यही लाई करता है, इसको बीटा वन नाम दे देते, तो ये बीटा वन तो आपका यहीं पे होगा। अब जो दूसरा होगा वो कहां पे लाई करेगा बच्चों, वो बीटा टू, वो थर्टी डिग्री पे होगा, तो ये ट्वेंटी है तो बच्चों थर्टी डिग्री यहां पर होगा ना, ये होगा आपका बीटा टू। इसके बाद में फिर आगे चलते हैं, तो इसके बाद में आपके पास में कितने पे आएगा, फिर थर्टी डिग्री ऐड करोगे मैं सिक्सटी डिग्री पे, और सिक्सटी डिग्री वाला देखो ट्वेंटी ट्वेंटी के तीन मिलकर के इसी पॉइंट पर आएगा, that is beta one beta two that is beta three, alpha one alpha two, ये अल्फा थ्री अल्फा फोर था ना, तो यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो देखो एक तो ये वाला इसके साथ में आइडेंटिकल था, इसके बाद में 60 डिग्री पे जाके फिर आइडेंटिकल हुआ है, ठीक है ना। इसका मतलब ये हुआ कि हर 60 डिग्री के बाद में आपके पास में क्या होगा, आइडेंटिकल आएगा। क्यों? क्योंकि यहां पर तो 20 का गैप आएगा और उधर आपके सामने क्या होगा, 30 का गैप होगा, ठीक है। सो 20 और 30 दोनों के करस्पॉन्डिंग जब आप बात करेंगे, ठीक है, तो आपके हर 60 डिग्री के ऊपर क्या आएगा, हर 60 डिग्री एंगल के ऊपर आपको इस टाइप का मिलेगा, ठीक है। तो बीटा वन के बाद में 60 डिग्री के ऊपर आपके पास में यहां पर जाकर के फिर एक आइडेंटिकल पॉइंट आया था, अब 120 डिग्री पे आएगा, 120 डिग्री के आप पास में आप यहां पर जब जाओगे तब आएगा। तो कौन कहां पर होगा, तो एक तो 0 डिग्री पर, इसके बाद 60, इसके बाद 120, इसके बाद 180 डिग्री पर, फिर 60 डिग्री ऐड कीजिए इसमें 240, फिर 60 डिग्री ऐड कीजिए 300, और फिर 60 डिग्री ऐड करोगे तो 360 मीन्स वापस वही आ जाएगा, 360 का मतलब वापस वही आ जाएगा। तो इन इन पोजीशंस पर जो कॉम्प्लेक्स नंबर्स होंगे वो आइडेंटिकल होंगे आपके। काउंट कर लो कितने हैं, 1 2 3 4 5 6, तो टोटल 6 कॉम्प्लेक्स नंबर्स ऐसे होंगे जो आपके सामने क्या होंगे, ट्वेल्थ रूट ऑफ यूनिटी और एटीन्थ रूट ऑफ यूनिटी के अंदर क्या होंगे आपके, आइडेंटिकल होंगे, ठीक है। सो फिफ्थ क्वेश्चन का सही आंसर कौन सा हो जाएगा बच्चों, फोर्थ ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 के बारे में। क्या है देखिए क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 में आपको दिया गया let a point P denotes the complex number z which move in the Argand plane satisfy real part of this will be equal to four by five. If locus traced by z is the curve C and the director circle of C will be this, then the value of 7a plus 50b minus 4c. देखिए सबसे पहले इसको करने के लिए, क्योंकि डायरेक्टर सर्कल के बारे में बात कर रहे हैं तो हमें ये कॉम्प्लेक्स नंबर चाहिए होगा, तो हम बात करते हैं कि ये जो z है इससे जो सर्कल आएगा उसकी इक्वेशन क्या होगी। उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए अपन बात करते हैं इसका रियल पार्ट कैलकुलेट करने की। तो x plus iota y, so plus iota y minus two, ये ऊपर का कॉम्प्लेक्स नंबर है, x plus three into plus iota y, ये नीचे का कॉम्प्लेक्स नंबर है। हमें इसका रियल पार्ट चाहिए तो एक काम करते हैं, इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं ऊपर नीचे x plus three minus iota y से, ठीक है ना, इससे मल्टीप्लाई और इसी से डिवाइड, माइनस आयोटा y। अब देखो रियल पार्ट कहां कहां से आएगा, तो रियल पार्ट आएगा आपका x, x के x plus three के साथ मल्टीप्लाई होगा, so x into x plus three, और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी के साथ मल्टीप्लाई होगा, सो आयोटा स्क्वायर माइनस और minus minus plus one into y into y minus two.
ठीक है, ये आ जाएगा हमारे पास। और डिवाइड के अंदर भी रहेगा बच्चों x प्लस थ्री का whole square plus y square, और ये आपको दे रखा है किसके बराबर है, फोर बाई फाइव के। इसका जो रियल पार्ट है वो फोर बाई फाइव के बराबर है, ठीक है। तो ये होगा हमारा सर्कल। अब इस सर्कल के बारे में अपन बात कर लेते हैं, ठीक है। इसमें क्या क्या पार्ट्स आ रहे हैं हमारे पास। सो एक्स स्क्वायर, इसको सिंप्लीफाई करें तो फाइव को इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, so five time x square plus y square, ये तो आएगा देखो यहां से फाइव टाइम एक्स स्क्वायर और यहां से y square y square three x, so three into एक बार थ्री एक्स बाहर अपने फाइव को लिख रखा है, सो थ्री एक्स साथ में आएगा बच्चों minus two y minus two y will be equal to four time, इसको ओपन कर लीजिए, x square plus six x, x square plus y square plus six x plus nine, ये आ जाएगा हमारे पास। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, देखिए क्या इक्वेशन आ रही है हमारे पास। सभी डेटा को लेफ्ट हैंड साइड में ले आइए, so x square plus y square. अब बात करते हैं बच्चों एक्स के कोएफिशिएंट। एक्स का कोएफिशिएंट है बच्चों यहाँ पर 15, उधर है माइनस ट्वेंटी फोर, फिफ्टीन ट्वेंटी फोर को इधर लेके आएंगे तो ये आ जाएगा बच्चों माइनस का नाइन एक्स। वाई का कोएफिशिएंट सिर्फ यहीं पर है माइनस का टेन वाई। अब बात कर लेते हैं बच्चों कांस्टेंट टर्म, तो ऊपर तो है नहीं कांस्टेंट टर्म, सिर्फ इधर है हमारे पास nine into four there will be thirty six, जो इधर आकर के कितना हो जाएगा बच्चों माइनस थर्टी सिक्स बराबर जीरो। तो ये है हमारा सर्कल, ठीक है, जिसका डायरेक्टर सर्कल अपने को दिया गया है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि इसके डायरेक्टर सर्कल की इक्वेशन क्या होगी। तो सर्कल और उसके डायरेक्टर सर्कल में किस चीज का डिफरेंस होता है बच्चों, रेडियस का, सिर्फ और सिर्फ रेडियस का। इसकी रेडियस उसकी रेडियस से रूट टू टाइम होती है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसको अपन कन्वर्ट कर लेते हैं किस फॉर्मेट में, सिमेट्रिक फॉर्मेट में। So x minus nine by two का whole square plus y minus five का whole square will be equal to thirty six plus twenty five, और यहां से कितना आएगा बच्चों एटी वन बाई फोर। ये जो रेडियस है, ठीक है, इस, इसका ये आर स्क्वायर है, ठीक है, तो यहां से आर क्या आएगा, रूट ऑफ दिस, ठीक है। तो उसको रूट टू टाइम के साथ मल्टीप्लाई करोगे, मींस इसको आपको क्या कर लेना है बच्चों, टू के साथ में मल्टीप्लाई कर लेना है। तो ये हो जाएगा बच्चों इसका क्या, डायरेक्टर सर्कल। अब इसका डायरेक्टर सर्कल आ गया है, ठीक है, और ये आपको दे रखा है a x plus b y plus c, ठीक है। तो यहाँ से कंपेयर करेंगे तो देखिए आपको ए बी सी सब की वैल्यूज पता चल जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं ए, तो ए का कोएफिशिएंट तो वही आएगा जो पहले था, a will be equal to minus nine. B के बारे में बात करें, b will be equal to, वहीं से निकाल सकते हो सीधा, b will be equal to a will be equal to a x, और वहां पर माइनस, देखिए यहाँ पर टू ए एक्स नहीं है ना, ध्यान रखिएगा ना, यहाँ पर ए एक्स लिखा हो तो सीधा ए बराबर नाइन और बी बराबर माइनस टेन, ये है हमारे पास में ए और बी। अब बात कर लेते हैं कांस्टेंट टर्म, तो कांस्टेंट टर्म इधर आकर के प्लस सी है, तो सारे डेटा को इधर लाओगे और उसके बाद में जब आप बात करेंगे बट उसके साथ में देखिए ये टर्म भी है यहाँ पर, है ना, इसका भी ध्यान रखिएगा। 81 बाई फोर, ट्वेंटी फाइव इधर भी है उधर भी, ठीक है, तो ये इधर आकर के सब्ट्रैक्ट होगी। तो एक एक चीज को देखिएगा ध्यान से, C will be equal to 81 by four plus twenty five, और उन सभी डेटा को इधर ले आए 2 के साथ मल्टीप्लाई करके, so minus seventy two minus fifty minus eighty one by two, तो ये है बच्चों आपके सामने सी, ठीक है। ए बी सी आपके सामने आ गए हैं। आप इन सभी वैल्यूज को जब यहाँ पर पुट करेंगे तो पुट करने के बाद में जब सिंप्लीफाई करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा आपके सामने सिक्स का, वो आएगा आपका सेकंड ऑप्शन माइनस नाइनटी फोर आएगा, ठीक है। इसको आप बहुत आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। ए माइनस नाइन है, बी माइनस टेन और सी की वैल्यू ये है यहाँ पर आपके सामने। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर क्या है देखिए हमारे पास में sum of the geometric series. देखिए यहाँ पर एक ज्योमेट्रिक सीरीज आपको दी गई है और आपको इसका सम कैलकुलेट करना है। तो एक काम करते हैं, देखिए इसमें दो टाइप की सीरीज है, दोनों को अलग-अलग कर लेते हैं और उसके बाद में हम इसको आसानी के साथ में कर लेंगे। तो पहले तो है देखिए one minus one by four plus one by sixteen, इस टाइप की एक सीरीज है जो आपके सामने कहां तक जा रही है, इनफाइनाइट तक। प्लस आयोटा बाई टू को कॉमन ले लीजिए, आयोटा बाई टू को कॉमन लेंगे तो पीछे आपके पास में पहली टर्म में वन, देखिए यहाँ पर क्या बचेगा one, iota by two common आएगा तो पीछे बचेगा माइनस वन बाई फोर। इसकी अगली वाली टर्म से जब करोगे तो आएगा प्लस वन बाई सिक्सटीन, फिर माइनस एंड सो ऑन ऐसे चलेगा। तो पहला ब्रैकेट और दूसरा ब्रैकेट दोनों बिल्कुल सेम है। तो एक काम कीजिए, इसको कॉमन ले लीजिए, आ, तो इसको कॉमन लेके इसका जो सम निकालोगे तो a upon one minus r, r की वैल्यू माइनस वन बाई फोर, तो ये आ जाएगा प्लस वन बाई फोर। ये तो ब्रैकेट का सम, और यहां बचेगा one plus iota divide by two. इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, देखो कितना आएगा, four divide by five, LCM लोगे फोर ऊपर फाइव नीचे, यहां पर एलसीएम लोगे two plus iota divide by two, ठीक है, टू से कट जाएगा दो बार, तो इसको कैलकुलेट कर लीजिए, ये आ जाएगा हमारे पास four plus two iota divide by five, और यही होगा बच्चों हमारा आंसर, ठीक है। ऐसा ऑप्शन हमें दिया गया है, कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन। तो बिल्कुल आपका सेवंथ के अंदर जो सही आंसर होगा वो होगा आपका तीसरा ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर देखो अपने को क्या करना है। क्वेश्चन नंबर एट में आपको दिया गया है कि Z1, Z2, Z3 ये कॉम्प्लेक्स नंबर है, such that mod Z1 1, mod Z2 2, mod Z3 3, then this will be equal to। तो देखिए एक चीज हम हमेशा पढ़ते हैं, उसी का यूज कर लेते हैं यहाँ पर।
और वो क्या है देखो, वो है यहाँ पर Z1, Z2, Z3 दे रखा है आपको, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो ये जो टर्म है इसको लिख सकते हो आप Z1, Z1 बार बराबर 1। ऐसे ही दूसरे वाले में Z2, Z2 बार बराबर 4, स्क्वायरिंग करोगे तो, और तीसरे वाले में Z3, Z3 बार बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, 9। ये सारी टर्म आ जाएगी। और एक काम कीजिए, 1, 4 और 9 ये जो डेटा दिया गया है यहाँ पर, इनकी जगह पर ये वैल्यूज पुट कर दीजिए। तो देखिए पहली टर्म आएगी हमारे पास में Z1, Z1 बार, Z1, अच्छा पहले वाले में 9 है, 9 है मीन्स लास्ट वाली जो टर्म है ना वो आपके पास में पुट होगी, है ना, 9 वाली ध्यान से पुट कीजिए। देखिए 9 कितना है, Z1 Z2 पहले से प्रेजेंट है और 9 वाले के साथ में है Z3 Z3 बार, ठीक है। ऐसे ही 4 की जगह Z2 Z2 बार पुट करेंगे तो Z1 Z3 पहले से है तो यह है Z2 into Z2 बार, और 1 की जगह पर Z1 Z1 बार तो पहले से Z2 Z3 है, इसकी जगह पुट कर दिया Z1 Z1 बार। इसका मॉडुलस अपने को कैलकुलेट करना है बच्चों। ध्यान से देखिए Z1 Z2 Z3 सभी जगह पर है, उसको कॉमन ले लीजिए ना, Z1 Z2 Z3 को कॉमन ले लिया तो यहां बचेगा Z3 bar plus Z2 bar plus Z1 bar, ठीक है। इसका मॉडुलस कैलकुलेट करना है। अब देखो मॉड की प्रॉपर्टी होती है mod A into mod B बराबर mod A into mod B, so there will be mod Z1 mod Z2 mod Z3 into mod Z1 plus Z2 plus Z3 का बार। ये है अपने को। अच्छा ये दे रखा है अपने को, किसके बराबर दे रखा है, 12 के बराबर दे रखा है, ठीक है। चलिए मॉड Z1 पता है 1, मॉड Z2 2 और ये 3, सो 1 इंटू टू इंटू थ्री कितना हो जाएगा 6। इसमें फिर कॉम, आपके पास में कॉन्जुगेट की प्रॉपर्टी लग जाएगी, तीनों का जो कॉन्जुगेट होगा, ठीक है, वो एक साथ हो जाएगा, that will be equal to 12। So finally आपको मिलेगा Z1 plus Z2 plus Z3 का conjugate will be equal to कितना, 2 आ जाएगा, 6 से डिवाइड कर देंगे। अच्छा फिर एक और प्रॉपर्टी होती है हमारे पास में, mod Z bar will be equal to होता है mod Z, mod alpha bar बराबर मॉड अल्फा। इस प्रॉपर्टी का यूज करेंगे तो यहां से अपने को इसकी वैल्यू मिल जाएगी mod Z one plus Z two plus Z three बराबर 2, और यही है बच्चों आपका सही आंसर। ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, second option. So eighth question का सही आंसर हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की ओर। क्या है क्वेश्चन नंबर 9, आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 के अंदर आपको दे रखा है आयोटा की power k one plus K two plus K three plus K four, where K N is the randomly chosen from the set 1 2 3 4, then probability that A is 0। देखिए बिल्कुल आपको यहाँ पर प्रोबेबिलिटी निकालनी है, तो बात कर लेते हैं सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ आउटकम।
ठीक है ना। टोटल नंबर ऑफ आउटकम निकालने के लिए क्या करेंगे, देखिए के वन आपका वन टू थ्री फोर में से कुछ भी आ सकता है सबसे पहले, क्योंकि आपको चार नंबर ही तो सिलेक्ट करने हैं, K one K two K three K four, तो के वन चारों में से कुछ भी आ सकता है, सो देयर will be four. फिर अगेन फोर के टू के लिए, इसके लिए भी फोर, इसके लिए भी फोर, तो ये आ जाएगा बच्चों आपके पास फोर की पावर फोर यानी कि टू की पावर एट। ये तो हो जाएंगे आपके पास में टोटल नंबर ऑफ आउटकम। अब बात करते हैं बच्चों फेवरेबल आउटकम, है ना। फेवरेबल आउटकम निकालने के लिए आपको ये देखना है कि ए जीरो कब बनेगा। तो देखिए यहाँ पर ए जीरो बनने के लिए कुछ तरीके होंगे और वो क्या-क्या तरीके हो सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले तो देखिए अगर आप K one K two K three K four, क्योंकि वन टू थ्री में से हैं और हम एक प्रॉपर्टी पढ़ते हैं कि अगर चार, अ, लगातार पावर होती है आयोटा की तो उनका सम क्या होता है बच्चों, जीरो होता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये चारों नंबर आ जाए और डिफरेंट डिफरेंट टाइप आपके पास में आ जाए, ठीक है, तो पहला आपके पास में एक तरीका तो ये हो सकता है कि केस वन जो बन सकता है आपके पास में कि, अ, आयोटा की चार लगातार पावर आ जाए तो उसके लिए चारों अलग-अलग नंबर्स आने चाहिए। मीन्स ये जो चार नंबर्स है वो कितने तरीके से आ सकते हैं, फोर फैक्टोरियल तरीके से। अगर पहला वाला के आने के चार तरीके हैं तो दूसरे वाले के आने के तीन होंगे, फिर दो, फिर एक, तो टोटल कितने आ जाएंगे बच्चों, ट्वेंटी फोर। लेकिन सिर्फ एक यही केस नहीं होगा, और भी बनेंगे ना। ऐसा भी तो हो सकता है बच्चों यहाँ पर पहला आयोटा बन जाए, दूसरा भी आयोटा बन जाए, फिर ये माइनस आयोटा बन जाए, ये माइनस आयोटा बन जाए। जरूरी थोड़ी है कि आपके पास में one minus one iota iota बने ही, ठीक है। ये भी तो जीरो हो जाएगा, इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर यहाँ पर आपके पास में K one K two K three K four में से, ठीक है ना, कुछ नंबर्स इस तरीके से आए कि एक आयोटा बने और एक माइनस आयोटा बने, और आयोटा और माइनस आयोटा कब बनता है बच्चों, वन और थ्री पर, ठीक है। मतलब K one K two K three K four में से केस टू जो है आपके पास में दो नंबर तो वन वन आ जाए और दो नंबर थ्री थ्री आ जाए, और इसका अरेंजमेंट्स कितने तरीके से आ सकता है बच्चों, four factorial divide by two into two, ये कितने आ जाएंगे total ways, twenty four by four that is six. और ऐसे ही बच्चों आपके पास में एक केस और बन सकता है, that is case one, case two, case three. Case three क्या बनेगा, ऐसा आ जाए कि टू टू फोर फोर में से आ जाए, है ना, K one K two K three, तब भी जीरो आ जाएगा। इसमें भी सेम आपके पास में यही आएगा, सिक्स वेज आएंगे। तो ये आएंगे बच्चों तीन तरीके से जीरो बन सकता है। ये तो चार लगातार पावर आ जाए, या आयोटा माइनस आयोटा आ जाए दो दो बार, या वन माइनस वन आ जाए आपके पास दो दो बार। ये तीन तरीके से जीरो हो सकता है, इसके अलावा और कोई तरीका नहीं हो सकता। इनको जोड़ दीजिए, twenty four plus twelve will be thirty six, ठीक है। तो हमारी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी बच्चों thirty six divide by favourable outcome divide by total number of outcome. So there will be four into, इसमें से एक चार को अलग कर लीजिए, इंटू सिक्सटी फोर, तो आंसर आ जाएगा हमारे पास नाइन डिवाइड बाई फोर से डिवाइड कर दिया सिक्सटी फोर, और ऐसा ऑप्शन हमें दिया गया है, बिल्कुल है बच्चों second option. So ninth question का सही आंसर होगा हमारा दूसरा ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में। क्या है क्वेश्चन नंबर टेन, आइए देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर टेन के अंदर देखिए, इसमें बहुत सारे बच्चे एक गलती करेंगे और वो क्या करेंगे, वो सिग्मा निकाल देंगे यहाँ पर, ठीक है। लेकिन देखो बच्चों, आपको सिग्मा नहीं निकालना है, पाई का मतलब होता है प्रोडक्ट, यहाँ पर आपको प्रोडक्ट निकालना है, ठीक है। अच्छा, ऊपर कौन कौन से एंगल से उसके बारे में बात करें तो real part of cos theta plus iota sine theta का मतलब होता है कि आपके पास में कॉस थीटा वाली जो टर्म है उनको मल्टीप्लाई करना है, है ना, पूरे कॉम्प्लेक्स नंबर को नहीं चाहिए, सिर्फ उसके जो रियल पार्ट्स है उनको मल्टीप्लाई करना है। तो वन पुट करोगे तो आएगा बच्चों cos one degree, two put करोगे तो आएगा कॉस थ्री डिग्री, फिर आएगा बच्चों कॉस फाइव डिग्री, और ऐसे चलता रहेगा कहां तक, कॉस एटी 45 पुट करोगे तो कॉस 89 डिग्री। ये तो हो जाएगा बच्चों ऊपर वाला पार्ट। इसी के साथ नीचे बात करें तो imaginary part of cos two n minus one degree का डबल है ना, इसका डबल की बात करेंगे तो इसके इमेजिनरी पार्ट में आएंगे बच्चों साइन टू डिग्री, ठीक है ना, पहला एंगल क्या बनेगा one, one into two, two degree, sine two degree into अगला एंगल बनेगा बच्चों साइन सिक्स डिग्री, क्या बनेगा साइन सिक्स डिग्री, क्यों, क्योंकि यहां पर आएगा आपके सामने कितना two into three that will be six degree. फिर आगे चलते हैं, यहां पर आएगा आपके पास में साइन ऑफ कितना, साइन ऑफ सिक्स के बाद में आ जाएगा five into two, so there will be ten degree, ठीक है, और ऐसे चलता रहेगा। लास्ट में कितना आएगा बच्चों एटी नाइन इंटू टू, सो इसके बारे में बात करेंगे तो साइन ऑफ इसका double angle nine into two eighteen, eight into sixteen और one seventeen, one seventy eight degree. ये सारी टर्म्स हमारे सामने आ जाएगी। इसके बाद में अपने को क्या करना है, अपने को इसको सिंप्लीफाई करना है, और इसको देखो कैसे सिंप्लीफाई करेंगे। तो उसके लिए एक काम करते हैं बच्चों, नीचे वाला जो पार्ट है उसके अंदर फॉर्मूला लगा देते हैं, कौन सा, two sine theta cos theta sine two theta का, तो ये बन जाएगा आपके पास में two sine one cos one, तो कॉस वन तो कट जाएगा और नीचे आ जाएगा one upon two into sine one degree. ऐसे दूसरे वाली टर्म आएगी आपके पास में two sine three degree cos three, तो कॉस थ्री तो कट जाएगा और साइन थ्री और एक साथ में टू और आ जाएगा, तो sine three degree into two, तो टू की पावर टू आएगा। ऐसे ही टू आता रहेगा आता रहेगा, हर टर्म में आएगा, तो टोटल कितनी बार आएगा बच्चों, टू की पावर फोर्टी फाइव डिग्री। और इधर है हमारे पास sine one degree sine three degree, और ऐसे ही चलता रहेगा कहां तक बच्चों, साइन एटी नाइन डिग्री तक, ठीक है। तो इस टाइप से हमारे सामने ये वाली टर्म आ जाएगी। अब देखिए बच्चों आगे क्या करेंगे, इसके अंदर, इसको अंदर एक काम करते हैं, इसको देखिए साइन वन थ्री एटी नाइन है, तो एक काम करते हैं इसमें सारी टर्म लेके आते हैं, तो इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं अपन लोग इससे, साइन टू डिग्री जो टर्म मिसिंग है उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, साइन फोर डिग्री, इसके बाद में साइन सिक्स डिग्री, और ऐसे चलता रहेगा आपके पास में साइन एटी एट डिग्री तक, ठीक है। नीचे भी मल्टीप्लाई कर दीजिए साइन टू डिग्री, ठीक है ना, साइन फोर डिग्री, और ऐसे चलता रहेगा आपके पास में साइन 88 डिग्री तक। ऊपर नीचे दोनों साइड पे मल्टीप्लाई क्यों किया हमने, ठीक है, ताकि अपन क्या कर सके, इसको आगे और इसको कन्वर्ट कर पाए, ठीक है। तो अब देखो आपके सामने ये क्या बन जाएगा यहाँ पर, ठीक है, ऊपर आ गया आपके पास में नीचे, ऊपर तो साइन टू डिग्री आ गया, sine four degree, sine six degree, और नीचे आ गया sine one, sine two, sine three, sine four, यहां से लेकर के आपके पास में साइन एटी एट तक सारी टर्म आ गई। अब एक काम करते हैं, देखो बच्चों ऊपर जो साइन टू डिग्री आया उसको कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, two sine theta cos theta, वापस फॉर्मूला लगा देते हैं। तो ऊपर तो देखो क्या बन जाएगा, two sine one cos one, sine one cos one, फिर आगे क्या बनेगा बच्चों, two into sine two cos two, ऐसे चलता रहेगा लास्ट तक। और नीचे क्योंकि क्या था हमारे पास में, टू की power forty five into sine one, sine two, sine three, ये सारी टर्म यहां पर नीचे हमारे पास में रहेगी। कहां तक, साइन 89 डिग्री तक सारी टर्म्स प्रेजेंट है। अब देखो यहां पर क्या होगा, साइन वन से साइन वन कट जाएगा, साइन टू से साइन टू कट जाएगा, ऐसे साइन थ्री आएगा आगे साइन थ्री कट जाएगा, क्योंकि ऊपर 88 तक थे तो साइन 44 तक की सारी टर्म कट जाएगी। और ऊपर क्योंकि सब जगह पर एक एक टू आएगा आपके पास में, तो कितनी बार आएगा 88 तक, टू की पावर 44, नीचे था टू की पावर 45, इसका मतलब बच्चों आपके पास में नीचे तो बचेगा वन बाई टू, ऊपर क्या बचा, ऊपर कॉस की सारी टर्म बच जाएगी बच्चों, cos one degree, cos two degree and so on, cos last वाली टर्म क्या थी 88, तो वो बन जाएगा 44 डिग्री डिवाइड बाई नीचे कौन सी टर्म है बच्चों, नीचे साइन 45 से लेके साइन 89 डिग्री तक की सारी टर्म बची हुई है। देखिए बच्चों साइन 89 डिग्री को अपन क्या लिख सकते हैं, उसको लिख सकते हैं कॉस 1 डिग्री, इसके पहले साइन 88 आएगा उसको लिख सकते हैं कॉस 2 डिग्री, और ये कहां तक चलेगा बच्चों, ये चलेगा आपके पास में कहां तक, ये यहां पर आपके पास में साइन 44 तक कटेगा, तो साइन 45 वाली टर्म बचेगी जिसको अपन लिखेंगे कॉस 45 डिग्री। क्लियर है? तो देखिए ध्यान से कौन कौन सी टर्म हमारे पास में आ चुकी है, इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, 44 से इसके पहले जो टर्म आएगी वो भी कट जाएगी, तो बचेगा आपके सामने सिर्फ कॉस 45 डिग्री, जिसकी वैल्यू होती है one by root two, one by root two, root two ऊपर चला जाएगा, टू नीचे, तो ये बचेगा बच्चों आपके पास में वन बाई रूट टू। और वन बाई रूट टू कौन सा ऑप्शन है बच्चों आपका, सेकेंड ऑप्शन। तो टेंथ क्वेश्चन का भी जो सही आंसर होगा बच्चों हमारा वो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा बच्चों, दूसरा ऑप्शन आ जाएगा। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के बारे में। क्या है देखिए क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 है बच्चों आपके पास में एक डिटर्मिनेंट, ठीक है, जिसको आपको क्या करना है बच्चों, सॉल्व करना है। और आपको दिखाई दे रहा है कि ओमेगा क्या होता है, वैसे यहाँ पर दे भी रखा है आपको कि ओमेगा क्या चीज है। क्लियर है? तो इसको सॉल्व करते हैं, बट उसके पहले देखिए इसमें प्रॉपर्टी का यूज कर लेते हैं। One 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 minus one minus omega square बराबर कितना होगा बच्चों, प्लस ओमेगा। क्यों? क्योंकि तीनों का सम क्या होता है, जीरो।
One plus omega plus omega square क्या होता है, जीरो। तो माइनस वन और ओमेगा स्क्वायर को इधर लेके आएँगे तो नेगेटिव साइन के साथ में उनकी वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, ओमेगा के बराबर। अगली टर्म है बच्चों ओमेगा स्क्वायर, फिर वन ओमेगा स्क्वायर और ओमेगा की पावर फोर को लिख सकते हो बच्चों आप ओमेगा। क्लियर है। इसके बाद में देखिए क्या करते हैं, इसके बाद में एक काम कीजिए, इसको जोड़ दीजिए सबको, तो यहाँ तो आ जाएगा थ्री, यहाँ आ जाएगा one plus omega plus omega square zero, यहाँ भी one plus omega square plus omega zero, और बाकी टर्म आपके पास में as it is one omega square omega, ऐसा आ जाएगा। अब इसको अपन सोल्व कर लेते हैं आसानी से। देखिए three omega into omega, omega square minus omega की पावर फोर जो होता है बच्चों ओमेगा, उस ओमेगा यहाँ से कॉमन आ जाएगा, so three omega into omega minus one, ठीक है, थ्री ओमेगा या ओमेगा बचेगा, सो ओमेगा माइनस वन, ठीक है, ऐसा ऑप्शन कौन सा है बच्चों, दूसरा ऑप्शन। सो क्वेश्चन नंबर इलेवन के अंदर भी सही आंसर होगा बच्चों हमारा दूसरा ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के अंदर देखो आपको क्या करना है, आपको मॉड जेड टू को दे रखा है कि ये वन नहीं है, then the value of mod, then the value of mod Z one, ठीक है, तो मॉड जेड वन की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो देखिए बड़े ही आसानी से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। मॉड की प्रॉपर्टी होती है कि आप इसको इधर मल्टीप्लाई कर सकते हैं। Two time Z two will be equal to two time mod over Z one into Z two bar, ठीक है। इसके बाद फिर मॉड की प्रॉपर्टी, ठीक है, इसके अंदर स्क्वायरिंग करते दोनों साइड, तो मॉड जेड स्क्वायर बराबर होता है जेड इंटू जेड बार, तो इसके अंदर लगा दीजिए यहाँ पर, ये हो जाएगा Z one minus two Z two into इसका bar, that is Z one bar minus two Z two bar equal to two का मॉडुलस तो टू ही होगा, आ, पहले तो एज इट इज ही लिखना वैसे, Z one into Z two bar और माइनस टू का मॉडुलस तो टू, और ये आ जाएगा Z one bar into Z two, ठीक है। हमने कौन सी प्रॉपर्टी यूज की, मॉड अल्फा स्क्वायर बराबर अल्फा इंटू अल्फा बार, तो ये तो अल्फा एज इट इज और ये इसका कॉन्जुगेट, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं, देखिए आ जाएगी वैल्यू यहाँ से मॉड जेड वन की वैल्यू जो भी होगी, क्या आएगा देखो mod Z one square, Z one into Z one bar mod Z one square, Z one into this, so minus two Z one into Z two bar, इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, minus two into Z one bar into Z two, साथ में आएगा बच्चों plus four Z two into Z two bar, there will be mod Z two square will be equal to, right hand side में कितना आएगा देखो टू इंटू टू फोर, Two into this, so minus two into z one bar into z two minus two into z one into z two bar, और साथ में आएगा बच्चों plus z one into z one bar mod z one square और z two into z two bar mod z two square. तो ये हमने क्या कर दिया, प्रॉपर्टी यूज करके दोनों ब्रैकेट्स को ओपन कर दिया, तो ये एक्सप्रेशन आ गया हमारे पास। देखिए बच्चों माइनस का two z one z two bar minus का two z one z two bar cut गया, माइनस का two z one bar z two minus का two z one bar z two ये भी कट गया। बचे हुए पार्ट में से कॉमन ले लीजिए बच्चों, डेटा को इधर ले आइए। So mod z one square minus four, पहली टर्म तो यही लिख लीजिए mod z one square minus four. फिर यहां पर है बच्चों फोर जेड टू स्क्वायर, उधर है mod z one square mod z two square, तो एक काम कर लेते हैं इसमें से मॉड जेड टू स्क्वायर को कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। तो यहां पर तो क्या बचेगा फोर, और उधर से आएगा माइनस का मॉड जेड वन स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए फिर से दोनों में mod z one square minus four को कॉमन ले लेते हैं, तो mod z one square minus four को कॉमन लिया तो यहां तो क्या बचेगा बच्चों वन, और mod z one square minus four को कॉमन लिया तो यहां से बनेगा माइनस का मॉड जेड वन स्क्वायर, क्योंकि माइनस साइन कॉमन लेना पड़ेगा। तो ये किसके बराबर है, ये जीरो के बराबर है, क्योंकि सारे डेटा को हम एक साइड में ले आए हैं। अब आपको ये दे रखा है कि मॉड जेड टू जो है वो तो वन है नहीं, ठीक है। अच्छा यहाँ पर क्या आया था हमारे पास में मॉड जेड टू, ठीक है। तो मॉड जेड टू की वैल्यू तो वन है नहीं, तो ये वन नहीं, that means ये टर्म कभी जीरो नहीं हो सकती, और ये जीरो नहीं हो सकती, that means इसको तो हमेशा ही जीरो होना पड़ेगा, तभी जीरो हो सकता है, क्योंकि दो क्वांटिटीज का प्रोडक्ट तभी जीरो हो सकता है, या तो दोनों में से एक जीरो हो या दोनों जीरो हो। तो आपको ये तो दे रखा है कि एक तो जीरो नहीं है तो दूसरे वाले को हंड्रेड परसेंट जीरो होना पड़ेगा। और इससे जब आप कैलकुलेट करेंगे तो मॉड जेड वन का जो मान आएगा आपके पास में वो कितना आ जाएगा बच्चों, दो आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का भी सही आंसर होगा आपका दूसरा ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टीन के बारे में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है देखो हमारे सामने, हमें दे रखा है z will be equal to this complex number, ठीक है ना, ये कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है तो हमें इसका एम्पलीट्यूड ऑफ z निकालना है कितना होगा। आइए बात करते हैं। एक काम करते हैं बच्चों, इसमें से आयोटा को कॉमन ले लेते हैं, माइनस आयोटा को कॉमन ले लिया तो ये क्या बनेगा बच्चों देखो cos two pi k divide by seven plus का, क्योंकि माइनस आयोटा कॉमन लिया था, इसको माइनस आयोटा से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लिया तो ऊपर वाला तो कॉमन आ गया और नीचे वाला minus one upon iota sine two pi k upon seven बच जाएगा।
फिर देखा हमने minus iota cos two pi k plus iota, इसको रेशनलाइज करो तो क्या हो जाएगा, तो ये बन जाएगा e to the power iota two pi k upon seven. अब इसके अंदर वन से लेके सिक्स तक की वैल्यू हमें जीरो वाली टर्म मिसिंग है, और हमें अब पता है कि जीरो से लेके सेवन तक की वैल्यू जब इसमें पुट करते हैं तो क्या आते हैं हमारे पास में, seventh root of unity that is alpha one plus alpha two up to alpha six तक, ये इसमें है। सातवां रूट आपका मिसिंग है, इसका मतलब इन सब का सम जीरो होता है, तो सातवां सम सातवां जो रूट है आपके सामने वो क्या हो जाएगा बच्चों, minus iota alpha six plus alpha seven बराबर जीरो, तो अल्फा सिक्स बराबर माइनस अल्फा सेवन। और हम सबको पता है कि बच्चों माइनस अल्फा सेवन कब आएगा, जब इसमें सेवन पुट करोगे और सेवन पुट करोगे, सेवन से सेवन पुट कर, आ, पुट करके कितना आ जाएगा वन, तो ये आ जाएगा आपके पास में alpha seven into iota, alpha seven की वैल्यू वन होती है, so that will be equal to iota. और इसी कॉम्प्लेक्स नंबर का आपसे क्या पूछा गया है बच्चों, एम्पलीट्यूड, तो इसका एम्पलीट्यूड कितना होता है आयोटा का, प्लस आयोटा का एम्पलीट्यूड होता है पाई पाई टू, इसलिए हमारा जो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर वो हो जाएगा पहला ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 14 के बारे में। क्या है क्वेश्चन नंबर 14, आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 में आपको दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स दे रखे हैं, एक z1 बराबर टू, दूसरा 1 minus iota z2 plus one plus iota z2 bar बराबर एट रूट टू। और आपको कहा गया है कि इन दोनों के बीच की मिनिमम डिस्टेंस, न्यूनतम मान क्या होगा, z1 minus z2 का न्यूनतम मान क्या होगा। देखिए z1 है आपके पास में इस वक्र के ऊपर, और हमें पता है कि ये मॉड z बराबर r क्या होता है बच्चों, ये एक सर्कल, तो z1 तो है आपके पास में इस सर्कल के ऊपर, क्लियर है। और इसको आप चाहो तो 2D के फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हो, x square plus y square बराबर four, x plus iota y put करके, तो एक कर्व तो हो गया आपके पास में ये। Z2 है आपके पास में इस दूसरे वाले कर्व के ऊपर, ठीक है। तो ये क्या है, ये एक स्ट्रेट लाइन है, इसको भी सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखो one minus iota x plus iota y plus one plus iota x minus iota y बराबर एट रूट टू, कितना आएगा, सिंप्लीफाई कीजिए। देखो x plus iota y, iota के साथ मल्टीप्लाई कीजिए, minus iota x minus iota square that is plus y plus x minus iota y plus iota के साथ plus iota x minus iota square y that is again plus y बराबर एट रूट टू। अब आपको लगेगा कि यहाँ पर तो आयोटा और दोनों आ गए, देखिए बच्चों ये कट जाती है टर्म है ना, प्लस आयोटा वाई और यहाँ पर आपके पास में कितना है माइनस आयोटा एक्स और यहाँ पर कितना है प्लस आयोटा एक्स, तो इससे ये कट जाएगा, प्लस आयोटा एक्स से माइनस आयोटा एक्स कट जाएगा, so that is two x plus two y will be equal to eight root two.
तो यहां से मिलेगा आपको x plus Y बराबर फोर रूट टू, ठीक है। तो ये क्या है आपके पास में एक लाइन है और ये है आपके पास में एक सर्कल। अब Z1 तो उस सर्कल के ऊपर है और Z2 एक लाइन है कोई दूसरी उस लाइन के ऊपर है, Z2 इसके ऊपर है। तो दोनों के बीच की न्यूनतम दूरी कौन सी दूरी होगी बच्चों, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। Z1 जब यहां पर होगा और Z2 जब यहां पर होगा तो यही होगी बच्चों न्यूनतम दूरी। अब ऐसा भी हो सकता है कि ये जो लाइन है इस सर्कल के बाहर ना हो, इसके अंदर हो, इसको कट कर जाए, तो वो तो हम जब कैलकुलेट चेक करेंगे तब पता चलेगा अंदर है बाहर। वो कैसे पता चलेगा, सेंटर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालिए लाइन पे, जीरो कोमा जीरो से परपेंडिकुलर डिस्टेंस पी निकालिए कितनी आ रही है यहां से यहां तक। अगर रेडियस से ज्यादा है तब तो बाहर है और रेडियस से कम है तो अंदर है, बराबर है तो इसके ऊपर होगा, टेंजेंट हो जाएगी। तो पी बराबर कितना आ रहा है देखो, P जब जीरो जीरो पुट करोगे तो ये आएगा फोर रूट टू, इसको इधर ले आइए, मॉड ले लीजिए तो plus four root two divide by root two, तो ये कितना आ गया चार। तो ये दूरी तो आ रही है चार और रेडियस कितनी है बच्चों, रेडियस दो, तो P की वैल्यू ज्यादा है इससे, इसका मतलब ये बाहर होगा। अच्छा, आपसे Z1 one minus Z two पूछा है, that means आपसे P नहीं पूछा है, आपसे ये दूरी पूछी गई है। तो ये दूरी निकालने के लिए P में से क्या कर दीजिए बच्चों, और रेडियस को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। So mod Z one minus Z two बराबर P minus R, that is four minus two, और फोर माइनस टू कितना होता है ये हम सबको पता है बच्चों, वो कितना होता है हमारे पास में टू होता है। तो फोर्टीन का जो सही आंसर हो जाएगा हमारे पास वो हो जाएगा हमारा तीसरा ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के बारे में। क्या है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में आपको दिया गया है कि z minus iota बराबर root two, then the amplitude of z minus one divide by z plus one. देखिए बच्चों, इसको आप z को x plus iota y लेकर के तो कर ही सकते हो, ठीक है, यहाँ पर पुट करोगे, उसको कैलकुलेट करोगे, उधर से वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे, बट देखिए इसको आप ग्राफिकली कैसे सॉल्व करते हैं उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो again z minus one, that means ये एक सर्कल है जिसका सेंटर है बच्चों कहां पर, जीरो कॉमा वन पर, ठीक है ना, क्योंकि zero comma one, z minus iota, z minus iota मतलब zero minus zero comma one, radius root two है बच्चों, रेडियस रूट टू है, that means x axis जो होगी वो हमारी कहीं पर यहां पर होगी। क्यों? क्योंकि इसकी ये डिस्टेंस वन है और रेडियस वन से ज्यादा है, that means x axis को दो पॉइंट पे कट कर जाएगा। एक्चुअली ये जो पॉइंट है बच्चों ये होते हैं आपके पास में माइनस वन और वन, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो पॉइंट है आपके पास में ये है माइनस वन कॉमा जीरो और ये है बच्चों पॉइंट वन कॉमा जीरो, ठीक है। जेड इसके ऊपर कोई भी एक पॉइंट होगा, है ना, आर्बिट्री पॉइंट, मान लेते हैं कि बच्चों जेड यहां पर है, ठीक है। तो एक तो बच्चों ये वेक्टर बनेगा, एक वेक्टर आपके पास में ये बनेगा, ठीक है ना। Z plus one, Z plus one का मतलब हुआ बच्चों ये वेक्टर, इसको आगे बढ़ा दीजिए ना, आ, कभी भी जब भी आपको इस तरीके से कंफ्यूजन हो इसको आगे बढ़ा दीजिए। Z minus one बच्चों ये वाला वेक्टर होगा ना, ये z हम कहीं पर भी ले लीजिए ना, इधर ऊपर नीचे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसको आगे बढ़ा दीजिए तो ये हो जाएगा बच्चों। बच्चों फाइनल वेक्टर आपके पास में कहां पर होता है, ऊपर, और इनिशियल वेक्टर कहां पे होता है, नीचे। जब आप रोटेशन थ्योरम लगाते हो तो ऊपर फाइनल वेक्टर और नीचे इनिशियल वेक्टर। तो फा-, ऊपर final vector z minus one वाला कौन सा वेक्टर था ये, तो ये तो फाइनल होना चाहिए आपका फाइनल वेक्टर, और ये है बच्चों आपका इनिशियल वेक्टर होना चाहिए, ठीक है। और जब आप क्या करते हो बच्चों, इनिशियल से फाइनल की तरफ जाते हो तो ये एंगल बनता है, और ये एंगल जो भी होगा बच्चों वही हो जाएगा आपका एम्पलीट्यूड, ठीक है। ये तो बात होगी कि ये जो एंगल होगा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में पॉजिटिव होगा, इतना तो कंफर्म है, that means पहले या दूसरे में से आएगा जो भी आंसर। अब कितना होगा उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे बच्चों, ये एंगल निकालने के लिए इसके अंदर देखो अपने एक प्रॉपर्टी का यूज करते हैं। अपने को ये एंगल पता है कितना होगा सेंटर पर, कैसे पता चलेगा, क्योंकि बच्चों ये भी वन ये भी वन, तो ये 45 डिग्री, तो ये भी 45 डिग्री, और ये 45 तो ये भी 45, तो ये कंप्लीट एंगल होगा बच्चों 90 डिग्री का। और एक प्रॉपर्टी होती है कि कॉर्ड अगर सेंटर पे 90 डिग्री का बनाती है एंगल तो ऊपर कितना बनाएगी, ऊपर बनाएगी बच्चों 45 डिग्री का। तो 45 डिग्री का एंगल ये होगा, तो इसका ऑपोजिट एंगल भी कितना होगा, 45 डिग्री का, ठीक है। और प्लस होगा, इसलिए कौन सा आंसर हो जाएगा बच्चों, दूसरा ऑप्शन। सो 15 का जो सही आंसर होगा हमारे पास वो हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 के बारे में और देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 16 क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर 16 में आपको पता है reflection of the complex number this in the straight line. तो सबसे पहले देखिए इनको कन्वर्ट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर, अ, जनरली ऐसे क्वेश्चंस जो होते हैं हम कॉम्प्लेक्स नंबर से क्या कर लेते हैं, टू डी में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको कन्वर्ट करते हैं। 1 plus iota into z will be x plus iota y will be equal to 1 minus iota into x minus iota y. Multiply कर लीजिए, वैसे इमेजिनरी पार्ट कैंसिल आउट होने वाला है, चाहो तो सीधा रियल पार्ट निकाल लीजिए, कितना आएगा x minus y will be equal to x minus y. So यहां से आएगा आपके पास में टू एक्स माइनस टू वाई बराबर जीरो, ठीक है। अ, इधर आपके पास में कितना आएगा x bar, so x into one there will be x minus y, और इस साइड भी आपके पास में कितना आएगा 1 plus iota, so x plus iota square y square, so x minus y, और यहां से भी आएगा आपके पास में x minus Y. सबको इधर ले आए, so two x minus two y बराबर जीरो, ठीक है। अ, या हम ये कहें कि यहाँ पर जो हमारे पास में आ रहा है, ठीक है, जेड बार देखो कितना आएगा, x into one will be x One into x will be x, और यहाँ से भी वन इंटू एक्स हमारे पास में कितना आया था, that will be again x. अच्छा, तो ये तो कट गया है यहाँ पर, ठीक है ना। अच्छा हाँ, कई बार ऐसा भी होगा जैसे रियल पार्ट तो कट गया है ना, एक्स से एक्स कट जाएगा, वाई से वाई कट गया, तो लग रहा है कुछ भी नहीं आया, लेकिन बच्चों अगर रियल पार्ट कट रहा है तो इमेजिनरी पार्ट आएगा ना, दोनों में से एक जरूर आएगा, ठीक है। तो इसका इमेजिनरी पार्ट चेक कीजिए एक बार, इमेजिनरी पार्ट कितना आएगा, देखो iota y, iota y plus iota x will be equal to, इधर कितना आएगा देखो, one into this there will be minus iota y, और इधर से आएगा माइनस आयोटा एक्स। तो ये देखो कट नहीं रहा है, ठीक है ना, बट आयोटा कॉमन आकर के कट जाएगा, तो यहां से आपको मिलेगा y plus x will be equal to minus y minus x. सभी डेटा को इधर लेके आएंगे तो टू वाई बराबर माइनस टू एक्स, यानी कि y बराबर माइनस एक्स। तो ये जो लाइन है आपकी, ये है y बराबर माइनस एक्स, ठीक है। अब इसके अंदर इमेज निकालनी है बच्चों आपको किसकी, इस पॉइंट की। तो एक काम कीजिए, इस पॉइंट को भी कन्वर्ट कर लेते हैं, that is 2 plus iota into 3 plus iota divide by 9 plus 1, कितना आएगा, 2 into 3 6 minus iota square, that is 5 by 10। और दूसरा पॉइंट कितना होगा बच्चों, 2 iota plus 3 iota, that is 5 iota divide by again 10, ठीक है ना। दोनों की value five by ten, five by ten, that means one by two comma one by two. और जब भी आप y equal to minus x के अंदर इमेज निकालते हैं, ठीक है, तो आपके पास में जो पॉइंट आता है, ठीक है, वो क्या हो जाते हैं, दोनों पॉइंट इंटरचेंज हो जाते हैं और वो आ जाएंगे आपके पास माइनस वन बाई टू और माइनस वन बाई टू, ठीक है। तो ये कौन सा ऑप्शन है आपके पास में, ये देखिए आपको ऑप्शंस को भी यहाँ पर चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो जब आप सारे ऑप्शंस को चेक करोगे तो आपको ये जो लास्ट वाला जो ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, ये आपके पास में इसके बराबर आ जाएगा। और वैसे भी देखिए इसको आपको अगर ये चीज पता चल गई तो डायरेक्ट भी कर सकते हो, इसमें से माइनस साइन कॉमन लेने के बाद में इसके आइडेंटिकल है, इसका मतलब दोनों पॉइंट माइनस साइन के साथ मल्टीप्लाई हो जाएंगे और चौथा ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है। बाकी अगर आपको ये नहीं पता चल रहा हो तो आप इसको भी कन्वर्ट कर सकते हैं। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 के बारे में। क्या है 17? Imaginary part of a complex number satisfying this and having the least positive argument is। देखिए एक कॉम्प्लेक्स नंबर है आपका z minus one minus two iota. ध्यान से देखिए क्या है ये complex number, one comma two, x में 1 और y में 2। यहां पर एक सेंटर है और 1 रेडियस का मतलब इसके नीचे यहां तक ही आएगा, इधर इससे 1 डिस्टेंस पे मीन्स इसको टच करता हुआ एक सर्कल है, मीन्स इस पॉइंट से इस टाइप का एक कोई सर्कल है, ठीक है, इस टाइप का एक सर्कल है यहाँ पर z जिसका सेंटर वन कॉमा टू और रेडियस 1 है, तो इधर तो टच करेगा और इधर 1 यूनिट ऊपर रहेगा।
ठीक है। तो the imaginary part of a complex number this satisfying having the least positive argument. देखो आर्ग्यूमेंट लीस्ट भी होना चाहिए और पॉजिटिव भी होना चाहिए, नेगेटिव नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा कौन सा कॉम्प्लेक्स नंबर होगा जो यहां से इसको पास करके जाएगा, मीन्स इस पॉइंट का जो होगा वही होगा बच्चों आपका लीस्ट पॉजिटिव आर्ग्यूमेंट। क्लियर है। अब इसका आपको क्या करना है बच्चों, having the least positive imaginary part, इसका आपको इमेजिनरी पार्ट निकालना है, ठीक है ना। इसके अंदर y का कोएफिशिएंट, आयोटा का कोएफिशिएंट क्या है वो आपको कैलकुलेट करना है। देखिए कैसे कैलकुलेट करेंगे। देखो बच्चों अपने को पता है कि ये इसकी रेडियस है कितनी, वन, ठीक है ना, ये इसकी रेडियस पता है वन, ये टेंजेंट है, ये भी टेंजेंट है, ठीक है। तो ये इसको इसके साथ में ज्वाइन कर दीजिए, ये लेंथ आप निकाल सकते हो क्योंकि ये पॉइंट पता है आपको वन कॉमा टू, तो ये लेंथ आ जाएगी बच्चों रूट फाइव, ठीक है। ये कॉम्प्लेक्स नंबर पता चल गया, ये ये एंगल आपको पता है थीटा, यहां से आप थीटा निकाल सकते हो, sine theta, cos theta, tan theta सब, ठीक है। ये कॉम्प्लेक्स नंबर आपको निकालना है जेड, ठीक है। तो एक काम कीजिए, इसके अंदर आप रोटेशन थ्योरम लगा दीजिए और यहां से आप पूरा जेड कैलकुलेट कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा। तो ये तो रहेगा आपका इनिशियल वेक्टर और ये रहेगा आपका फाइनल वेक्टर, ठीक है। तो क्या आएगा देखो बच्चों, फाइनल वेक्टर क्या हो जाएगा, z minus zero divide by initial vector क्या है वन प्लस टू आयोटा, जो वहां पर था हमारे पास one plus two iota into one plus two iota minus zero will be equal to final vector का मॉडुलस, ये वाली लेंथ, ये वाली लेंथ कितनी होगी हमारे पास, देखो ये वन है, ये रूट फाइव है, तो ये लेंथ कितनी हो जाएगी बच्चों, ये टू हो जाएगी, ठीक है। और डिवाइड बाई वो लेंथ अपने को पता है कितनी है, root five into e to the power minus iota theta, क्योंकि ये डायरेक्शन कौन सी है बच्चों, क्लॉकवाइज, हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पर ये कौन सी डायरेक्शन है, क्लॉकवाइज, क्योंकि मिनिमम लिस्ट पॉजिटिव आर्ग्यूमेंट इधर ही आएगा, उधर तो आर्ग्यूमेंट आपके पास में क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। क्लियर है। यहां से आप जेड निकाल लीजिए, आपका काम हो जाएगा। देखिए two time one plus two iota divide by root five into cos of theta, cos theta कितना होगा देखो थीटा 90, तो कॉस थीटा बराबर तो कितना होगा टू बाई रूट फाइव और साइन थीटा बराबर one by root five, so that is two by root five minus iota divide by root five, ठीक है। इसका इमेजिनरी पार्ट कैलकुलेट कीजिए कितना आ रहा है। देखिए रूट फाइव नीचे से कॉमन आ जाएगा, टू भी कॉमन आ जाएगा, तो टू बाई फाइव तो बाहर कॉमन आ जाएगा। अब देखिए इमेजिनरी पार्ट निकालते हैं, एक तो टू आयोटा टू के साथ मल्टीप्लाई होगा, सो that is four iota, एक वन उसके साथ मल्टीप्लाई होगा, that means minus iota, कितना आ जाएगा three, three into two six iota divide by five. अच्छा हमने सिर्फ यही क्यों निकाला, क्योंकि हमसे इमेजिनरी पार्ट ही पूछा है और इमेजिनरी पार्ट का मतलब होता है आयोटा का मल्टीपल, तो आयोटा का मल्टीपल कितना हो जाएगा बच्चों six by five. So third option आपका जो सेवनटीन में हो गया वो हो गया हमारा सही आंसर।
क्लियर है? तो इस तरीके से रोटेशन थ्योरम का यूज करते हुए आप ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। बट हाँ, ये पहले आपको चेक करना पड़ेगा कि मिनिमम इस साइड में आएगा या उधर आएगा, इतनी काम तो आपको यहाँ पर करना होगा। क्लियर है? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 18 के बारे में। 18 क्वेश्चन क्या है देखिए, Z बार बराबर है बच्चों iota into W bar and amplitude of Z W बराबर pi, then amplitude of Z। तो एक काम करते हैं देखिए बच्चों, यहां पर अपन W की वैल्यू पुट कर देते हैं ना, तो Z बार बराबर कितना हो जाएगा minus iota into W bar. तो W बार बराबर कितना आ गया Z bar divide by minus iota. इसको रेशनलाइज कीजिए तो W बराबर कितना आ जाएगा, ऊपर का कॉन्जुगेट Z, नीचे के माइनस आयोटा का कॉन्जुगेट कितना हो जाएगा प्लस आयोटा, ठीक है। और ये वैल्यू पुट कर दीजिए कहां पर, यहां पर, तो ये बन जाएगा amplitude of Z square divide by iota बराबर कितना है बच्चों पाई, ठीक है। तो amplitude of Z square will be amplitude of Z into two minus amplitude of iota that is pi by two will be equal to कितना है बच्चों पाई, ठीक है ना। एक बार चेक कर लेते हैं दोबारा, ठीक है ना। Z बार बराबर कितना आ गया हमारे पास minus iota into W bar, ठीक है। तो W बार बराबर कितना आ जाएगा Z bar divide by minus iota, ठीक है। अब आपको इसका कॉन्जुगेट लेना है तो ऊपर का कॉन्जुगेट कितना हो जाएगा Z बार का कॉन्जुगेट Z और माइनस आयोटा का कॉन्जुगेट कितना हो जाएगा प्लस आयोटा। आयोटा का कॉन्जुगेट क्या होता है माइनस आयोटा, तो माइनस आयोटा का कॉन्जुगेट कितना हो जाएगा प्लस आयोटा। अब ये वैल्यू अपन W की जगह पुट कर देते हैं तो ये हो जाएगा Z square divide by iota और Z square बराबर कितना हो जाएगा two time amplitude minus amplitude of iota, और एम्पलीट्यूड ऑफ आयोटा कितना होता है पाई बाई टू। इस पाई बाई टू को इधर ले आइए तो ये बन जाएगा three pi by two, so two time amplitude of Z will be equal to three pi by two. तो यहां से आपके पास में एम्पलीट्यूड ऑफ Z कितना आ जाएगा, टू से डिवाइड कर दीजिए, so that is three pi divide by four. और ऐसा ऑप्शन अपने को दे रखा है, बिल्कुल है बच्चों, कौन सा ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन। सो 18 का सही आंसर होगा हमारा चौथा ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19। 19 क्या है आइए देखते हैं। देखो बच्चों, एक जीपी है जिसका सम ए जीपी, जीपी नहीं ए जीपी है जिसका सम अपने को निकालना है। तो बहुत बार आपने ऐसे क्वेश्चंस किए होंगे एपी जीपी में, इसको एस मान लेते हैं तो ये बन जाएगा iota plus two iota square plus three iota cube and so on two thousand two iota की पावर टू थाउजेंड टू।
ऐसा है। फिर इसकी जीपी के कॉमन रेशियो से मल्टीप्लाई करते हैं, जो यहाँ पर आयोटा है, सो आयोटा एस बराबर कितना होगा, iota square plus two iota cube, ऐसे चलता रहेगा 2001 आयोटा की पावर 2002 प्लस 2002 इंटू आयोटा की पावर 2003। ठीक है, अब इसमें से इसको घटा देते हैं तो ये तो कितना आ जाएगा बच्चों, s into one minus iota, यहां बनेगा बच्चों iota plus iota square plus iota cube, ऐसे चलता रहेगा कहां तक, आयोटा की पावर 2002 तक। ठीक है, साथ में आएगा बच्चों माइनस 2002 इंटू आयोटा की पावर 2003। अब देखो इसका सम निकालने के लिए अपने को पता है कि चार कॉन्जिक्यूटिव का सम जीरो होता है, तो यहां तक का सम तो जीरो हो जाएगा, तो सिर्फ बचेगा आपके पास में कितना, iota plus iota square, so that is minus one plus iota. ठीक है, माइनस टू थाउजेंड टू आयोटा की पावर 2003 होता है बच्चों माइनस आयोटा, तो ये बन जाएगा कितना बच्चों, प्लस 2002 आयोटा, कितना बन जाएगा minus one plus minus one plus two thousand three iota. लेकिन इसके साथ में अभी क्या है बच्चों, वन माइनस आयोटा, उससे नीचे डिवाइड करके और उसको जब रेशनलाइज करोगे तब मिलेगा आपको ओरिजिनल कॉम्प्लेक्स नंबर। अब आप इसमें चेक कीजिए कि आपका कौन सा आंसर सही आ रहा है। क्लियर है? तो इसको रेशनलाइज कर लेते हैं, देखो ऊपर से मिटा देते हैं वापस। देखिए ऊपर क्या आएगा, सबसे पहले बात करते हैं, अगर minus one plus two thousand one plus iota, पहले रियल पार्ट के बारे में बात कर लेते हैं। Minus one into one there will be minus one, और रियल पार्ट कहां से आएगा, 2003 into this, so there will be minus two thousand three iota square, that is minus one. Iota के कोएफिशिएंट की बात करें 2003 आयोटा, 2003 आयोटा, और साथ में आएगा बच्चों माइनस आयोटा डिवाइड बाई 2, नीचे कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा। कैलकुलेट कीजिए, minus two thousand four divide by two, there will be minus one thousand two, one thousand two, two thousand four को 2 से डिवाइड करेंगे तो 1002, और प्लस 2002 आयोटा, एक कम हो जाएगा तो इसको 1 से डिवाइड करोगे तो आएगा 1001 आयोटा। तो पहली टर्म तो नेगेटिव, दूसरी टर्म पॉजिटिव, न्यूमेरिकली पहली बड़ी दूसरी छोटी, ऐसा ऑप्शन है बच्चों फोर्थ ऑप्शन, जो कि आपका सही होगा 19 का आंसर। क्लियर है सबको? तो एक जीपी का क्वेश्चन था, बस आयोटा का आपको रेशनलाइजेशन और एक नॉर्मल सी प्रॉपर्टी यूज हो रही थी, that is sum of two consecutive powers will be zero.
क्लियर? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ट्वेंटियथ क्वेश्चन में देखिए क्या करना है हमें। The principal value of argument of z and the mod z of the complex number this are respectively. ठीक है, इस कॉम्प्लेक्स नंबर का आपको आर्ग्यूमेंट बताना है पहले तो, और फिर बताना है बच्चों आपको इसका क्या मॉडुलस के बारे में। चलिए बात करते हैं, थोड़ी देर के लिए इसको थीटा मान लेते हैं ना। तो यह है बच्चों one plus cos theta plus iota sine theta. एक काम करते हैं बच्चों, इसको सिंप्लीफाई करते हैं, फॉर्मूला लगाते हैं, that is two cos square theta by two plus two iota sine theta by two cos theta by two. इसमें से कॉमन आ जाएगा बच्चों हमारा two cos theta by two, तो पीछे क्या बचेगा cos theta by two plus iota sine theta by two. अब देखो बच्चों, आपको इसमें दो चीजें निकालनी है, एक तो इसका मॉडुलस और दूसरा इसका आर्ग्यूमेंट। आप सबको पता होगा इसका मॉडुलस वन होता है, तो मॉडुलस इसी पे डिपेंड करेगा, मॉड जेड बराबर माइनस का sorry two cos theta by two का मॉडुलस। ठीक है, पहले इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, फिर आर्ग्यूमेंट के बारे में बात करेंगे। तो इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो ये आ जाएगा two time cos theta by two, that is eleven pi upon eighteen. ठीक है ना, that will be two into cos eleven pi upon eighteen. ठीक है, लेकिन देखो बच्चों इलेवन पाई अपॉन एटीन में आपको कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है यहाँ पर ना, सेवन पाई पाई इसमें दे रखा है। तो एक काम करते हैं, अच्छा ये मॉडुलस के अंदर है ना, मॉड के अंदर, क्योंकि मॉड जेड हमेशा पॉजिटिव होता है, तो इसको लिखेंगे pi minus seven pi by eighteen, और जिसका जब मॉडुलस निकालोगे तो वो आ जाएगा two into cos seven pi upon eighteen. इसका मतलब जो मॉडुलस होगा बच्चों वो तो होगा आपका two cos seven pi upon eighteen. ऐसे दो ऑप्शन है बच्चों आपके, ये और ये, that means in दोनों में से कोई एक सही होगा। अब बात कर लेते हैं बच्चों इसके आर्ग्यूमेंट की। आर्ग्यूमेंट निकलेगा बच्चों आपका यहां से, ठीक है, तो इसका आर्ग्यूमेंट कितना आएगा देखो बच्चों, वो आएगा आपके पास e to the power iota theta by two. ठीक है, लेकिन देखिए बच्चों अगर आप यहां पर सीधे अगर इसकी बात करेंगे, ठीक है ना, थीटा को जैसे अगर आपने इस, इस तरीके से लिखा two cos seven pi upon eighteen, ठीक है ना, इसके साथ में मल्टीप्लाई में, तो ये एक पॉजिटिव नंबर है। ठीक है, तो इसी के करस्पॉन्डिंग आपके पास में जो आर्ग्यूमेंट आएगा that is theta by two, theta by two को जब आप कैलकुलेट करेंगे यहां से, ठीक है, तो ये कितना आएगा देखो हमारे पास, या आ, अगर अपन ऐसे बात करें कि डायरेक्ट अगर इस एंगल के हिसाब से 11 पाई अपॉन 18, ठीक है ना, तो ये सेकंड क्वाड्रेंट में होगा, और सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर आप सीधा भी चेक कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। अच्छा ये माइनस साइन के साथ मल्टीप्लाई होगा, और ये दोनों आपके पास में कैसे होंगे, पॉजिटिव होंगे ना, थीटा बाई टू के बारे में जब बात करेंगे। चलिए एक बार देख लेते हैं। So there will be e to the power iota 11 pi upon 18।
ठीक है ना, इलेवन पाई अपॉन एटीन, और बाहर जो वैल्यू थी आपके पास में कॉस थीटा बाई टू, ठीक है ना, वो भी कैसी थी आपके पास में, नेगेटिव नंबर था, ठीक है। यहां से भी जो नंबर आएगा वो भी नेगेटिव, तो नेगेटिव नेगेटिव क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। तो पहली टर्म तो आपके पास में क्या हो गई, पॉजिटिव हो गई, ठीक है। दूसरी वाली जो टर्म है वो अंदर वाली पॉजिटिव है और बाहर वाली नेगेटिव है, ठीक है, तो ये टर्म आपके पास में कैसी हो जाएगी, नेगेटिव। तो x positive और y negative, ऐसा कब होता है बच्चों, जब आपके पास में फोर्थ क्वाड्रेंट होता है, और फोर्थ क्वाड्रेंट का आपके पास में कौन सा एम्पलीट्यूड दिया हुआ है, ये वाला एम्पलीट्यूड दिया हुआ है। इसमें आपको थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि ये टर्म कैसी है, नेगेटिव। अगर सीधा अगर आप इस एंगल की बात करेंगे तो सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट और ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये पॉजिटिव, तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, एक्स पॉजिटिव और वाई नेगेटिव, ये कौन से क्वाड्रेंट में होता है बच्चों, फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो minus seven pi by eighteen, क्योंकि आपको साइन को यहां से देखना पड़ता है कि कौन सा क्वाड्रेंट के अंदर आपका कॉम्प्लेक्स नंबर लाई कर रहा है। क्लियर है सबको? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 21 के बारे में। क्या है देखो, एक आपको इनइक्वलिटी दी गई है और आपको इसको सिंप्लीफाई करना है। देखिए आप सबको पता है बच्चों, कॉट इनवर्स डिक्रीजिंग फंक्शन होता है, तो जब आप कॉट इनवर्स को यहां से हटाएंगे तो आपको मिलेगा log three two time z plus one will be less than log three mod two z minus one, ठीक है ना। कॉट इनवर्स डिक्रीजिंग फंक्शन होता है, तो जैसे ही आप कॉट को हटाएंगे यहां से तो इनइक्वलिटी का साइन चेंज हो जाएगा। क्लियर है? इसके बाद में लॉग को हटाना है तो लॉग को तो आप सीधा हटा सकते हो, mod z plus one will be less than two z minus one का मॉड, ठीक है। ये भी एक पॉजिटिव क्वांटिटी, ये भी एक पॉजिटिव क्वांटिटी, चाहो तो इसका आप स्क्वायर कर सकते हो सीधा, और सीधा इसी फॉर्मेट में आंसर निकाल सकते हो। और अगर इसमें थोड़ा बहुत भी कंफ्यूजन होता है तो आप इसको एक्स वाई में कन्वर्ट कर लीजिए। So two x plus one plus iota y, two iota y, इसका modulus will be less than two z, two x minus one और प्लस टू आयोटा वाई का मॉडुलस, दोनों का मॉडुलस आप निकाल सकते हो बड़े आसानी से। टू एक्स प्लस वन का whole square plus four y square will be less than two x minus one का whole square plus four y square, ठीक है। देखो four x square, four y square, one सब कट जाएंगे, लेकिन बचेगा इधर फोर एक्स, उधर माइनस फोर एक्स, इसको इधर लेके आओगे तो eight x will be less than zero, means x less than zero, जिसको अपन बोलते हैं real part of z that will be less than zero. और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, सेकेंड ऑप्शन, ठीक है। बाकी आप चाहते तो इसको ऐसे भी कर सकते थे, सीधा यहाँ पे स्क्वायरिंग करके वही मॉड जेड स्क्वायर वाली property z into z bar वाली प्रॉपर्टी यूज करके उससे सीधा आपके पास में यही पार्ट आता, फिर एक्स वाई में ना आकर के सीधा यही आ जाता, real part of z will be less than zero. So twenty one का सही आंसर है हमारा दूसरा ऑप्शन। क्लियर? चलिए चलते हैं आगे और बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 22 के बारे में। देखो क्या पूछा है आपसे, ये आपके पास में एक कोई इक्वेशन है जिसके अंदर आपको ये बताना है कि ऐसे कितने कॉम्प्लेक्स नंबर होंगे इसमें से विथ रियल पार्ट नेगेटिव, जिनका रियल पार्ट नेगेटिव होगा। तो एक काम करते हैं बच्चों, पहले तो इसको सॉल्व कीजिए, तो ये मिडल टर्म स्प्लिट हो जाएगी इसकी। देखो ये बनेगा आपके पास z की power five thirty one into thirty two, आप कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है ना, थर्टी टू नेगेटिव और ये positive, that will be equal to zero, ठीक है ना। मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन नाइन टू आएगा और दोनों को जोड़ोगे तो माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। फैक्टराइजेशन कर लीजिए या फॉर्मूला लगा लीजिए अगर सीधा नहीं हो रहा है। आ, बाकी नाइन नाइन टू के अगर आप फैक्टर्स करेंगे तो आपको थर्टी टू और थर्टी वन दो फैक्टर दिखाई दे जाएंगे। क्लियर? तो यहां से देखो दो टाइप के आपके पास में आ रहे हैं, z की पावर फाइव बराबर माइनस थर्टी वन और z की पावर फाइव बराबर थर्टी टू। तो ये तो आप सबको पता है क्या है। आ, अगर इसको टू को नीचे ले आएंगे तो वन के फिफ्थ रूट हो जाएंगे, z by two बराबर वन के फिफ्थ रूट। ऐसे उसमें थर्टी वन को नीचे ले आएंगे माइनस थर्टी वन को, तो z के वन के फिफ्थ रूट और उसको फिर आप माइनस थर्टी वन से मल्टीप्लाई करेंगे। क्लियर? तो देखिए एक्चुअली ये है क्या चीज, ध्यान से देखिए। पहले तो z के थ, आ, की पावर फाइव बराबर थर्टी टू के, अच्छा इसमें और जो हमारे यूनिट वाला होता है उसमें क्या फर्क है, उसकी रेडियस वन होती है, इसकी रेडियस टू होगी, ठीक है ना, बाकी सब चीजें सेम है। तो पहला यहीं पे होगा, पावर फाइव है तो three sixty by five seventy two degree, दूसरा कॉम्प्लेक्स नंबर यहां पर होगा, तीसरा यहां पर होगा, चौथा यहां पर होगा, पांचवा यहां पर होगा, पांच ही होंगे, ऐसा होगा। हमें पता है इसका रियल पार्ट कैसा है, पॉजिटिव, तो ये नहीं लेना है। इसका रियल पार्ट पॉजिटिव ये नहीं लेना है, इसका रियल पार्ट पॉजिटिव ये नहीं लेना है, इसका रियल पार्ट पॉजिटिव होगा, इसको भी लेना है और इसको भी लेना है, ठीक है। तो दो तो कॉम्प्लेक्स नंबर इस वाले में आएंगे जिसका रियल पार्ट आपके पास क्या होगा, नेगेटिव। सेम ऐसा ही आपके पास में दूसरे वाले में आएगा, ठीक है। उसमें और इसमें फर्क क्या है, एक तो माइनस साइन का और एक सर्कल की जो रेडियस है वो आपके पास में इससे थोड़ी चेंज हो जाएगी, वो सर्कल थोड़ा सा इसके कंपैरेटिव में अंदर आ जाएगा। लेकिन उसमें एक चीज जो इंपॉर्टेंट पार्ट जो ये है कि माइनस साइन से मल्टीप्लाई करोगे, मींस जो रूट यहां पे आया था वो रूट इस बार यहां से शुरुआत होगी, ठीक है। जो रूट इधर आया था इसके करस्पॉन्डिंग वो इधर आएगा, जो यहां पे आया था वो इधर आएगा, फिर यहां पर होगा और फिर यहां पर होगा। जैसे ये कहें कि इसका एक रूट टू आया था, ठीक है, टू पॉजिटिव रियल नंबर आया था, उसका एक रूट क्या आएगा, नेगेटिव रियल नंबर, तो वो यहां पर होगा। चाहो तो आप इसको जस्ट ऑपोजिट कर दो ना, माइनस साइन से मल्टीप्लाई करके सीधा जस्ट ऑपोजिट। तो इस वाले सर्कल पे देखो तीन कॉम्प्लेक्स नंबर ऐसे हैं जिनका रियल पार्ट नेगेटिव एक, दो और तीन, तो इन तीनों कॉम्प्लेक्स नंबर का रियल पार्ट नेगेटिव होगा। तो तीन यहां पर, दो पहले वाले में, टोटल कितने हो जाएंगे, पांच। तो टोटल पांच कॉम्प्लेक्स नंबर ऐसे होंगे जिसका रियल पार्ट कैसा होगा बच्चों, नेगेटिव होगा। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 23 के बारे में। क्लियर है?
सो ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा, the locus of the complex number z in a Argand plane satisfying this inequality. देखिए आप बड़े आसानी से इसको निकाल सकते हो, ये क्या होगा। सबसे पहले लॉग को हटाएंगे, बेस एक से छोटा है तो बेस अगर एक से छोटा होता है तो क्या होता है हमारे पास, इनइक्वलिटी का sign change. So mod z minus one plus four divide by three time mod z minus one minus two will be less than one by two. और जब भी आप लेस देन वन बाई टू की बात करेंगे, ठीक है, तो ये जीरो से बड़ा भी होना चाहिए क्योंकि लॉग के अंदर प्रेजेंट है। क्लियर है। चलिए अब ये देखिए आपके पास में दो इनइक्वलिटी बन जाएगी, एक इधर वाली एक उधर वाली। पहले उसको सॉल्व कर लेते हैं। राइट हैंड साइड में जो है देखो mod z minus one plus four divide by three time mod z minus one minus two will be greater than zero. ये जीरो से बड़ा होना चाहिए। तो देखिए ये क्वांटिटी तो ऑलवेज पॉजिटिव है, मॉड प्लस चार, मॉड पॉजिटिव, चार पॉजिटिव, दो पॉजिटिव क्वांटिटीज को ऐड करोगे तो ऑलवेज पॉजिटिव। तो ये पॉजिटिव तब होगा जब ये पॉजिटिव होगा, और ये पॉजिटिव कब होगा जब mod z minus one will be greater than two by three. तो एक कंडीशन तो आपके पास ये आ जाएगी। अब बात करते हैं दूसरी कंडीशन के बारे में, ठीक है। दूसरी कंडीशन देखो हमारे पास में क्या आएगी। दूसरी कंडीशन ये आएगी, इसको सॉल्व करने से इस वन बाई टू को इधर ले आइए और इसमें एलसीएम लीजिए। देखिए यहीं पे कर लेते हैं, ठीक है ना, minus one by two will be less than zero. LCM लेंगे तो कितना आएगा देखो, two time mod z minus one और वहां पर कितना आ जाएगा plus eight minus three time mod z minus one plus two divide by two time three mod z minus one और minus two will be less than zero. ठीक है, कितना आ रहा है देखो, इससे इसको सॉल्व करेंगे तो ऊपर आएगा two minus three, there will be minus mod z minus one minus mod z minus one, eight plus two there will be ten divide by two को तो उधर मल्टीप्लाई कर दो, three time mod z minus one और साथ में आएगा बच्चों minus two will be less than zero. अब इसको तो कर देते हैं पॉजिटिव और इसको कर देते हैं negative, will be greater than zero. तो यहां से देखिए जो इनइक्वलिटी बनेगी उसमें दो पार्ट आएंगे हमारे पास, एक तो आएगा टू बाई थ्री और एक आएगा हमारे पास दस, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। ठीक है, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो पार्ट आएगा ग्रेटर देन जीरो में टेन या टेन से बड़ा होना चाहिए, ठीक है ना, टेन या टेन से बड़ा होना चाहिए। इसमें क्या आया था, mod z minus one will be greater than two by three, ठीक है ना, पहले वाले पहले वाले पार्ट में आया था टू बाई थ्री से ग्रेटर होना चाहिए, और दूसरे वाले पार्ट में हमारे पास में क्या आ गया था, कि, आ, 10 से ग्रेटर होना चाहिए, ठीक है। तो दोनों का जब आप कॉमन पार्ट की बात करेंगे तो कौन सा पार्ट आ जाएगा, 10 या 10 से greater. So mod z minus one आपके पास में 10 या 10 से बड़ा होना चाहिए, और ऐसा कौन सा पार्ट होगा, the exterior of the circle, है ना, आ, सर्कल के बाहर का पार्ट। ग्रेट पॉजिटिव कब होगा, जब सर्कल के बाहर के पार्ट के बारे में बात करेंगे। सो ट्वेंटी थर्ड का सही आंसर कौन सा हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24। 24 देखिए बच्चों, सिर्फ देखने के अंदर डरावना क्वेश्चन है, ठीक है, बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है ना। ध्यान से देखिए इस टर्म को, ठीक है। थोड़ी देर के लिए अगर मैं इसको अल्फा मान लेता हूं, पावर को, अ, root, uh, two plus one divide by two root two को, तो यह है बच्चों अल्फा की पावर 64। इसको बच्चों बीटा मान लेता हूं थोड़ी देर के लिए, तो ये बन जाएगा plus sixty four C one into alpha की पावर सिक्सटी थ्री इंटू बीटा, इसके साथ में है ना, इसके और इसको मिलाकर के बीटा अगर मान लूं इस टाइप से, ठीक है। तो ऐसे चलता रहेगा। तो एक्चुअली बच्चों ये बनेगा आपके पास में अल्फा प्लस आयोटा बीटा की पावर 64, ठीक है ना। आयोटा कहां से आएगा, ये देखिए e to the power iota pi pi two, ठीक है ना, सब जगह पर रहेगा साथ में। आ, पहले वाली टर्म में आयोटा आएगा, फिर माइनस वन, फिर माइनस आयोटा, ठीक है ना, इसमें वो सारी टर्म आपके पास आ जाएगी। तो अल्फा प्लस आयोटा बीटा की पावर 64। अब अल्फा और बीटा अपने को पता है, root two plus one upon two root two, और बीटा है आपके पास root two minus one upon two root two, ठीक है। इसको जब आप सिंप्लीफाई करेंगे और इसकी जब पावर के बारे में बात करेंगे तो ये क्या है एक्चुअली, थोड़ी देर के लिए अगर इसको मैं मान लेता हूं, ठीक है, तो ये बन जाएगा e to the power iota theta, और थीटा मल्टीप्लाई हो जाएगा किसके साथ, 64 के साथ में। इसका जब आप थीटा कैलकुलेट करेंगे कॉम्प्लेक्स नंबर का, beta by alpha, root two minus one upon root two plus one, तो ये आएगा बच्चों आपके पास पाई पाई एट। तो थीटा की जगह जब पाई पाई एट पुट करेंगे, पाई पाई एट, तो ये कट जाएगा कितनी बार, 4 बार, तो ये बन जाएगा e to the power four pi iota. और ये आपको पता है बच्चों फोर पाई कितना होता है, cos four pi plus iota sine four pi, iota sine four pi तो जीरो, और कॉस फोर पाई की वैल्यू क्या हो जाती है 1, ठीक है। बात करें इसके मॉडुलस की, alpha square plus beta square, उसको कैलकुलेट कर लीजिए, वो 1 आ जाएगा आपके पास में। क्लियर। सो 24 का सही आंसर कौन सा हो जाएगा, दूसरा। इसमें बस आपको थोड़ा सा डेटा को देख करके इस तरीके से उतना नहीं होना है, ये अल्फा प्लस आयोटा बीटा है आपके पास, ठीक है। अच्छा, पाई पाई एट कैसे आया, तो टेन थीटा बराबर कितना आ गया, root two minus one divide by root two plus one. इसको जब इसके साथ डिवाइड करेंगे और इसको जब रेशनलाइज करोगे तो ये आएगा रूट टू माइनस वन का whole square, that is three minus two root two, ठीक है। तो ऐसा कब होता है, ये पाई पाई एट फोर्टी फाइव डिग्री से आधे एंगल के ऊपर आपके पास में आता है, three minus two root two. Clear. चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 के बारे में।
25 में क्या है आपके पास, अगर ये अल्फा प्लस आयोटा बीटा है तो बीटा प्लस आयोटा ए की पावर 5 किसके बराबर होगा। देखो बच्चों इसमें से आयोटा कॉमन ले लेते हैं, तो आयोटा की power 5 b plus a divide by iota के ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कॉमन लेने के लिए, 5 बराबर अल्फा प्लस आयोटा बीटा। तो बी से तो अपन ने हटा दिया आयोटा को, बाहर आ जाएगा आयोटा, इधर आपके पास में आ जाएगा b माइनस ए आयोटा की पावर 5 बराबर अल्फा प्लस आयोटा बीटा। इस आयोटा को यहां से नीचे भी ले आएंगे, यहां पर आ जाएगा, इसको रेशनलाइज भी कर लिया, आयोटा कट जाएगा इधर तो so beta minus iota alpha. लेकिन देखो बच्चों आपको यहाँ पर क्या है, माइनस साइन है, ठीक है, लेकिन आपको चाहिए बीटा प्लस आयोटा ए, तो एक काम कीजिए इसमें दोनों साइड पे कॉन्जुगेट ले लीजिए, कॉन्जुगेट अंदर आ जाता है, तो b plus ए आयोटा की पावर 5 बराबर हो जाएगा बीटा प्लस आयोटा अल्फा, ठीक है। और ऐसा ऑप्शन अपने को दिया गया है, कौन सा, सेकंड ऑप्शन। क्लियर। सो 25 का जो सही आंसर है वो होगा आपका दूसरा ऑप्शन। क्लियर। चलिए इसी के साथ आपके इंटीजर टाइप क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं और ये क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट। तो बात करते हैं इंटीजर टाइप का क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 एक बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है। आपके पास दो कॉम्प्लेक्स इक्वेशंस दी गई है और आपसे पूछा गया है कि इनका सॉल्यूशन क्या होगा। तो ये तो बच्चों अपने को पता है x square plus y square बराबर कितना है, 1। और ये भी अपन निकाल सकते हैं, z बार का मतलब हुआ x माइनस आयोटा y का होल स्क्वायर और z square का मतलब हुआ x square plus iota y, x plus iota y का होल स्क्वायर। इसको ओपन कर लेते हैं, देखिए x square minus x square plus iota square y square, iota square minus one, so minus y square minus two x iota y plus two x iota y cut जाएगा। इधर से भी आएगा x square minus y square का मोड, ठीक है ना, इसमें देखिए मोड भी लगा हुआ है, that will be equal to 1। तो यहां से देखिए बच्चों दो इक्वेशन आएगी actually, two x square minus two y square बराबर वन एंड माइनस वन। तो पहले तो अपन एक काम करेंगे, इस यहां से सिर्फ एक इक्वेशन को लेंगे, इस वाली इक्वेशन को, और इसके और इसके रूट्स देखते हैं कितने होंगे। उसके लिए मैंने उस इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, so two x square plus two y square बराबर 2, और यहां से two x square minus two y square बराबर 1। दोनों को जोड़ दिया, दोनों को घटा दिया, जोड़ने से फोर एक्स स्क्वायर बराबर 3, तो एक्स बराबर आ जाएगा plus minus root three by two, और x की जब ये वैल्यूज पुट करेंगे या इसमें से इसको घटा दें तो y बराबर आ जाएगा plus minus one divide by root two. तो x की दो वैल्यूज, y की दो वैल्यूज, तो टोटल कितने कॉम्प्लेक्स नंबर हो गए बच्चों, 4, ठीक है ना। x की जो पहली वैल्यू है उसके साथ y की दो और x की दूसरी वैल्यू के लिए y की दो, तो टोटल 4 कॉम्प्लेक्स नंबर हो गए हैं जब आप इस इक्वेशन के साथ में सोल्व कर रहे हैं। क्लियर।
जब आप दूसरे वाली इक्वेशन लेंगे माइनस वन वाली, फिर आपके सामने चार नए कॉम्प्लेक्स नंबर आएंगे और आप चेक करोगे चारों बिल्कुल डिफरेंट होंगे, उसमें और इसमें कोई आपके पास सामने सेम नहीं रहेगा। तो टोटल कितनी संख्याएं हो जाएगी जेड की आपके पास आठ आ जाएगी, चार पहले इक्वेशन के साथ और चार दूसरी इक्वेशन के साथ। So total number of solutions will be eight. Clear है? ध्यान रखिए मोड लगा हुआ है तो मोड के साथ में क्वेश्चन को सॉल्व करना है। हाँ, अगर मोड नहीं होता तो फिर आंसर कितना होता, फिर आंसर आपका फोर सही रहता। क्लियर? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। क्वेश्चन नंबर टू क्या है देखो बच्चों, ये आपके पास में कुछ कॉम्प्लेक्स नंबर से इनसे बने हुए त्रिभुज का एरिया आपको दिया गया है, तो मोड जेड निकालना है। देखिए बच्चों बहुत ही आसानी से निकाल सकते हो। जेड को मान लीजिए x plus iota y, तो माइनस जेड कितना हो जाएगा, minus x minus iota y, ये पहला कॉम्प्लेक्स नंबर। आयोटा जेड कितना हो जाएगा, आयोटा इंटू जेड बराबर इसको आयोटा से मल्टीप्लाई कर लीजिए, so minus y plus iota x, पहली इक्वेशन को आयोटा के साथ multiply. Z minus iota z, इसमें से इसको घटा दीजिए पहली में से तीसरी को, सो z minus iota z बराबर x प्लस वाई और साथ में iota time y minus x. तो आगे तीनों कॉम्प्लेक्स नंबर, तीनों से एक डिटर्मिनेंट बना लीजिए और उसका एरिया निकाल लेते हैं, minus x minus y comma one, दूसरा है आपके पास माइनस वाई एक्स और वन, और तीसरा है बच्चों आपके पास x plus y y minus x और वन। ठीक है, ये तीन कॉम्प्लेक्स नंबर है आपके सामने। अब आपको क्या करना है, यहां से z में से इसको घटाना तो x plus Y और वहां से आएगा आपके पास y minus x. ठीक है, इसके साथ में वन बाई टू भी है और ये आपको दे रखा है बच्चों कितना, सिक्स हंड्रेड। ठीक है ना, सिक्स हंड्रेड बिल्कुल। इसको सॉल्व कर लीजिए कितना आ रहा है, देखो माइनस सिक्स टू को तो उधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, so minus x, so x minus y और यहां से आ जाएगा बच्चों प्लस एक्स। ठीक है ना, x minus y plus x, ये पहली टर्म। बात करते हैं दूसरी टर्म की, सो प्लस वाई इंटू ये और ये चला जाएगा, सो माइनस वाई ये आ जाएगा माइनस एक्स माइनस वाई, ये आ जाएगी आपकी दूसरी टर्म। तीसरी टर्म के बारे में बात करते हैं, वन यहां से आएगा माइनस वाई स्क्वायर और प्लस एक्स वाई, फिर माइनस एक्स स्क्वायर और minus x y, that will be equal to twelve hundred. ये कितना है, ट्वेल्व हंड्रेड। चलिए देखते हैं कितना आ रहा है। देखिए देखो एक्स वाई से एक्स वाई कट जाएगा, ठीक है, बाकी जो टर्म्स आ रही है आपके सामने एक्स और x two x minus x, so there will be minus two x square और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा आपके सामने एक्स वाई। यहां से देखो minus two y, so minus two y square और साथ में कितना आ जाएगा minus x y, so there will be minus x Y, यहाँ से minus x square minus y square बराबर ट्वेल्व हंड्रेड। अच्छा, इसका मॉड भी होता है, ठीक है ना, एरिया के लिए हमेशा मॉड लेते हैं, तो ये तो कट जाएगा, एक्स वाई से एक्स वाई कट गया फिर से, तो कितना आया three minus three x square minus three y square बराबर twelve hundred, three x square plus three y square बराबर बारह सौ। तो यहां से आ जाएगा बच्चों x square plus y square बराबर फोर हंड्रेड। और आपसे पूछा है मॉड, मॉड क्या होता है, root x square plus y square, जो कितना होता है ट्वेंटी। तो जेड का जो मॉड आएगा वो आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी। ठीक है, एक तरीका तो इसमें ये हो सकता है। दूसरा आप इसको ज्योमेट्रिकली भी कर सकते हो, अगर आपको रिप्रेजेंट करने आ रहे हो जेड कैसा होगा, माइनस आयोटा जेड कैसा होगा, जेड माइनस आयोटा जेड कैसा होगा, ज्योमेट्रिकली आप डायग्राम बना करके वहां से भी एरिया निकाल, वहां से भी मॉड जेड की वैल्यू निकाल सकते हैं। क्लियर, चलिए आगे चलते हैं। बाकी ये आपका सिंपल तरीका होता है, ठीक है, x plus iota y put कर दीजिए और उसको सॉल्व कर लीजिए। अगला क्वेश्चन क्या है देखो, अल्फा प्लस बीटा ओमेगा के बराबर है अगर ये, तो इसका मान किसके बराबर होगा। चलिए देखते हैं, वन प्लस ओमेगा स्क्वायर होता है माइनस ओमेगा की पावर एट, ये हो जाएगा बच्चों ओमेगा की पावर एट, जो होगा ओमेगा स्क्वायर के बराबर, जो होगा माइनस वन माइनस ओमेगा के बराबर, और ये दे रखा है alpha plus beta omega, तो अल्फा माइनस वन और बीटा भी माइनस वन। आते हैं आगे, two divide by alpha plus three divide by beta का मोड कितना होगा। So two divide by alpha minus one, so that is minus two, beta भी minus one, so there will be minus three. तो ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन बच्चों, इससे आसान क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आ सकता है, that is five. Clear, सो सही आंसर क्या होगा फाइव, सभी का सही होगा I hope. चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। ठीक है, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या है हमारा। चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। क्या है देखिए क्वेश्चन नंबर फोर हमारा, alpha and beta are the two distinct complex number satisfying this equation, then amplitude of this. देखिए ध्यान से इन सारे डेटा को इधर ले आइए और इसमें से और इसमें से बीटा कॉमन आ जाएगा, तो पीछे बचेगा बच्चों mod alpha square plus one will be equal to, उस अल्फा वाली टर्म को इधर ले आइए, इस वाली को, तो alpha common one plus mod beta square. आपसे पूछा है alpha by beta, alpha by beta will be equal to कितना आएगा, mod alpha square plus one divide by mod beta square plus one. देखो बच्चों इस कॉम्प्लेक्स नंबर का एम्पलीट्यूड पूछा है, तो ये इसके बराबर है, तो इसका एम्पलीट्यूड इसके एम्पलीट्यूड के बराबर होगा, और इसका एम्पलीट्यूड क्या होगा बच्चों, इसका जीरो होगा। क्यों? क्योंकि ये होगा बच्चों हमेशा एक पॉजिटिव रियल नंबर, और पॉजिटिव रियल नंबर है अगर कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर, तो उसका जो आर्ग्यूमेंट होता है, उसका जो एम्पलीट्यूड होता है वो क्या होता है हमारा जीरो। तो सही आंसर आ जाएगा बच्चों जीरो। क्लियर? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। क्या है देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, Z will be equal to this, then this will be equal to ये है, तो k किसके बराबर होगा? देखो बच्चों पावर एक बटा तीन तो अपने को निकालनी आती नहीं, तो पावर तीन निकाल लेते हैं इधर ला करके, आयोटा क्यूब का होल क्यूब बराबर z। Z क्या है? x plus iota y। Calculate करते हैं बच्चों a माइनस बी का होल क्यूब क्या होता है बोलिए, a cube minus three a square b iota plus three a b square iota, iota नहीं आयोटा स्क्वायर आएगा, सो कितना हो जाएगा माइनस वन, तो आयोटा स्क्वायर लिख लीजिए एक बार। आगे अगली टर्म क्या आएगी बच्चों, minus three b cube iota cube, ऐसा आ जाएगा, ए तो जीरो हो जाएगा। अब देखो इसमें से रियल पार्ट कौन सा है बच्चों, रियल पार्ट है a cube minus three a b square, ठीक है ना, आ, इसमें आयोटा स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा। इसमें से आयोटा कॉमन ले लें तो ये आ जाएगा बच्चों थ्री बी, अच्छा थ्री तीन नहीं आएगा बच्चों यहाँ पे, है ना, यहाँ पर b cube minus three a square b ऐसा आ जाएगा। कंपेयर कर लीजिए बच्चों, एक्स बाई ए बराबर कितना आएगा, a square minus three b square, y by b कितना आएगा बच्चों, y by b बराबर आ जाएगा, इसमें से b को डिवाइड कर दीजिए, so b square minus three a square. आपको क्या करना है, x by a minus y by b, equation one में से इक्वेशन टू को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो आपको मिलेगा बच्चों x by a minus y by b बराबर a square plus three a square, so there will be four a square minus four b square, four common, so a square minus b square. तो यही है बच्चों आपका k और यही होगा आपका आंसर। तो सही आंसर क्या आ जाएगा, फोर। क्लियर? और इसी के साथ आपके इस पेपर का सॉल्यूशन हो जाता है बच्चों complete. Okay, thank you very much.
Myself H S Rathore, chemistry faculty, team SIKAR CLC। ठीक है बच्चों, हम लोग अब शुरू करते हैं केमिस्ट्री, Math-Chem का केमिस्ट्री सेक्शन। इसमें पहला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। इसमें लिखा है ethylene diamine tetraacetate is an example of a ligand. तो ये कौन सा एग्जांपल है बच्चों? सबसे पहले हम लोग इसका स्ट्रक्चर ड्रा करते हैं। तो बच्चों ये जो आप जानते हो बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, एथाइलिन डाइएमीन, ये देखते हैं अपन ऐसा, और ये एथाइलिन डाइएमीन टेट्राएसिटेटो। ठीक है बच्चों, ये ऐसे करके ये C H two C O O minus, ये C H two C O O minus और ये C H two C O O minus. यहां पर इसकी डेंटिसिटी के बारे में बात कर रहा है। जितने भी ऑप्शन देखोगे मोनो, बाई, ट्राई, हेक्सा, आप ये देखोगे एक लोन पेयर ये डेंट, ए, डोनेटिंग साइट है, एलपी डोनेटिंग साइट है, ये एलपी डोनेटिंग साइट। तो टोटल एलपी डोनेटिंग साइट कितने हैं बच्चों, है ना, सिक्स। तो इस तरह से ये हेक्साडेंटेट में लाई करेगा। तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इस तरह से आप इसको देख सकते हो। अगला क्वेश्चन है बच्चों, अगला सवाल है हमारा, तो अगला क्वेश्चन है बच्चों क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू में हम लोग देखते हैं होमोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स is. Homoleptic का मतलब होता है वेयर है ना same kind of ligands present in the coordination sphere, जहां एक समान लिगेंड कोऑर्डिनेशन स्फीयर में प्रेजेंट होते हैं बच्चों। तो हमको ऐसे देखना है, सबका फार्मूला ड्राइव कर लीजिए। जैसे ये neutral ligand according to Werner theory, तो यहां पर क्या हो जाएगा कि सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल सारे न्यूट्रल अंदर आएंगे बच्चों, और जो काउंटर आयन है निगेटिव साइड वो बाहर जाएगा। इसका आप देखोगे यहां पर H plus और Cl minus, तो chlorine will be the ligand, तो यहां पर आ जाएगा PtCl4 ये, और ये H2 इधर आ जाएगा क्योंकि H2 पर प्लस है, ऐसा हो जाएगा। देखो, और ये तीसरा वाला एग्जांपल अपन लोग देखते हैं बच्चों, तो यहां पर देखो दो क्लोरीन दो अमोनिया, तो पहले आप न्यूट्रल लिगेंड को अंदर रखेंगे बिल्कुल, इसके बाद अगर मान लो न्यूट्रल कम है तो काउंटर आयन अंदर आ जाएगा। तो इस तरह से आप ये देखोगे ये डिफरेंट काइंड ऑफ लिगेंड है, तो ये हेटेरोलेप्टिक होगा, यानी ये ऑप्शन में नहीं होगा। तो यानी ये और ये दोनों होमोलेप्टिक है, इसका मतलब आंसर फोर्थ ऑप्शन में दिया है, बोथ आंसर वन एंड टू, ऐसा थर्ड वाला नहीं होगा क्योंकि यहाँ different kind of ligand present in the coordination sphere. ठीक है, तो इस तरह से ये हेटेरोलेप्टिक विसमांगी संकुल हो जाएगा बच्चों। अगला सवाल हम लोग करते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है बच्चों question number third. Question number third में कह रहा है coordination number of iron in this complex. देखो ईडीटीए माइनस दिया है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो ईडीटीए में है ना, वैसे तो हम लोग जो मोस्ट कॉमन लिगेंड अपन लेते हैं वो ईडीटीए फोर माइनस, जैसा कि पहले क्वेश्चन में हमने दिया था बच्चों। ये हमने स्ट्रक्चर बना दिया है, ये हेक्साडेंटेट होता है। ये क्या होता है बच्चों? हेक्साडेंटेट, यानी सिक्स डोनर साइट होता है इसका। इसका मतलब एक ही लिगेंड है, आयरन ये है और माइनस वन है, तो आयरन पर प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ये हेक्साडेंटेट होगा, यानी सॉरी ये कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स होगा क्योंकि ये हेक्साडेंटेट है, सिक्स डोनर साइट है, one EDTA present with iron metal, hence it is है ना, इट्स कोऑर्डिनेशन नंबर is six. बच्चों अगला सवाल, अगला सवाल है बच्चों question number four. Question number four में क्या कह रहा है, which type of isomerism shown by the complex. ये जो कॉम्प्लेक्स गिवन है, इस गिवन कॉम्प्लेक्स में किस टाइप का आइसोमेरिज्म शो होता है बच्चों। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये देखना है, इसका देखिए फाइव, ये देखिए कोबाल्ट दिया है सेंट्रल एटम, यहां पर फाइव जो है तो बच्चों एमीन दिया हुआ है और एक NO2, ये देखिए NO2, तो NO2 बाकी तो आपको अंडरस्टूड है कि ये एमीन होगा, सारे एमीन हो जाएंगे, यानी NH3, NH3 ये बना लेंगे। बहुत इजी चीज है, इजी टास्क है ये। देखो बच्चों अगला सवाल है, ये देखिए काउंटर आयन में क्या प्रेजेंट है, Br minus. अब Br minus में आप ये देखोगे तो ये सबसे पहले एम्बिडेंटेड है, यानी ये अब अगर दूसरा इसका आइसोमेरिज्म अगर बनाते हैं, आइसोमर बनाते हैं बच्चों, तो यहां पर आएगा ओ एन ओ, तो ये ओ एन ओ यानी इस तरह से आप ये देख सकते हो, तो ये एन है और ये ओ है, यानी this cobalt is connected with nitrogen atom, this cobalt is connected with O atom. तो यहां पर तो आ जाएगा एम्बिडेंटेट। फिर एक बार क्या करेंगे बच्चों, एक बार हम ये करेंगे कि इस ब्रोमीन को अंदर और NO2 को बाहर, तो इसका मतलब ये कॉम्प्लेक्स आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म शो करेगा। तो यहां पर दोनों की पॉसिबिलिटी दिख रही है, एम्बिडेंटेट की और आयोनाइजेशन की। तो आप ये देखिए ऑप्शन को पढ़िए, आयोनाइजेशन होगा, हाइड्रेट नहीं होगा। हाइड्रा मीन्स होता है वाटर, ठीक है, तो वाटर यहां नहीं है बेटा प्रेजेंट, तो वाटर को हम नहीं कंसीडर करेंगे, मतलब ये ऑप्शन को हम नहीं लेंगे। आगे देखते हैं बच्चों लिंकेज, तो लिंकेज दिया है इसलिए दो ऑप्शन आएंगे, ये और ये, तो ऑप्शन फोर्थ में दिया है वन एंड थ्री, तो the best option is the fourth option, है ना, जहां पर वन एंड थ्री दोनों ऑप्शन आएंगे बेटा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, तो क्वेश्चन नंबर फाइव में हम लोग डिस्कस करते हैं क्या दिया है बच्चों, ये कॉम्प्लेक्स को पढ़िएगा, कॉम्प्लेक्स क्रोमियम है ना, बिस ऑक्सलेटो और यहां पर डाइक्लोराइडो और थ्री माइनस। अब लिखा है coordination number and oxidation number. ये सवाल है ना बड़ा इंपॉर्टेंट है, मेंस इस टाइप के क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से पूछता है बच्चों। तो जब मेंस इस टाइप के क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पूछता है, इसके पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बताना है। तो कोबाल्ट की बात, क्रोमियम की बात करेंगे, क्रोमियम का कोऑर्डिनेशन नंबर आप ये देखते हो सिक्स, ठीक है बच्चों, यहां पर आपका ऑक्सलेट, यहां पर आपका ऑक्सलेट, ये Cl, ये Cl, इस तरह से आप ये देखोगे थ्री माइनस, तो यहां पर ऑक्सलेटो है, ये देखोगे ये माइनस टू माइनस, ऑक्सलेट पर टू माइनस होता है, यानी आप अलग से लिख लो, ऑक्सलेट पर टू माइनस होता है, एक, एक माइनस जो है तो क्लोरीन पर होता है, टोटल स्फीयर में थ्री माइनस है, तो यहां पर जो न्यूट्रलाइज्ड चार्ज है वो थ्री प्लस ये हो जाएगा, और ये हेक्साडेंटेड होगा, ये दिख रहा है, है ना, ये सॉरी कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स होगा, ये आप दिख रहा है। तो बच्चों इस तरह से ये ऑप्शन फर्स्ट आएगा, coordination number will be six and oxidation state of chromium will be plus three बच्चों। अगला सवाल, अगला सवाल है बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम लोग डिस्कस करते हैं, ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि भैया which of the following is a chelating ligand. तो देखो चिलेटिंग लिगेंड है तो लिगेंड का क्लासिफिकेशन आपको अच्छे से आना चाहिए, है ना, और थोड़े से इंपॉर्टेंट लिगेंड्स भी होते हैं जिनसे डायरेक्ट क्वेश्चन आते रहते हैं। यहाँ पर डीएमजी दिया है, डीएमजी बाइडेंटेड है, ये एथाइलिन डाइअमीन है, ये दिख रहा है, यहाँ दो डेंटिसिटी है, यहाँ भी दिख रहा है, इसकी भी डेंटिसिटी दो है, यानी ये बाइडेंटेड है, मतलब चिलेटिंग लिगेंड है, और डीएमजी भी बाइडेंटेड है बच्चों, है ना। तो इसका स्ट्रक्चर तो आपको पता ही है, एन, ये इस तरह से सी, ये आपका एन है ना, यहाँ पर ये मिथाइल ग्रुप, यहाँ पर ये मिथाइल ग्रुप है ना, ये ओ माइनस और ये ओ एच माइनस है ना। तो ये देखोगे इसकी डेंटिसिटी कितनी है बच्चों, ये डीएमजी का फार्मूला मैंने लिख दिया है, ठीक है बच्चों। ये वाला फार्मूला किसका है बच्चों, डीएमजी माइनस का। वैसे ये न्यूट्रल है, न्यूट्रल होता है तो यहां पर आपका H रहता है, है ना, लेकिन जब ये कॉम्प्लेक्स बनता है चिलेशन के कारण एक H हट जाता है। तो देखो ये भी बाइडेंटेड, ये भी बाइडेंटेड, मतलब ओवरऑल आप आंसर देखोगे तो ऑल ऑफ these आएगा आंसर। क्या जाएगा? ऑल ऑफ these. अगला सवाल बच्चों, ठीक, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर हम सेवन डिस्कस करते हैं। The correct IUPAC name, the correct IUPAC name of the compound. ये कंपाउंड का करेक्ट आईयूपीएसी नेम क्या है बच्चों? देखो इसको पढ़ो बच्चों, यहां पर देखो हमें अल्फाबेट में नाम लेना है, एम्बिडेंटेड लिगेंड प्रेजेंट होता है तो उसकी जो है तो डोनेटिंग साइट, जो डोनेटिंग एटम होता है, जो एलपी डोनेटिंग डोनेटिंग एटम होता है, उसको भी हम लोग हाइफन डैश लगा करके कैपिटल लेटर में रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहां पर एम्बिडेंटेड ये है, और ये ऐसा लिखने का मतलब होता है कि ये मेटल से ओ एटम जुड़ा हुआ है, ओ एन ओ, ये नाइट्राइटो है, एम्बिडेंटेड है। तो यहां पर अल्फाबेट में देखेंगे ये एमीन आएगा, ये सी एच क्लोराइड आएगा और ये नाइट्रीटो आएगा। तो इस तरह से आपको देखना है। तो ये बिल्कुल सीक्वेंस में है, tetra amine chlorido, tetra amine chlorido nitrito N, ये गलत हो जाएगा क्योंकि यहां पर एन लिखा है इसलिए ऑप्शन नहीं आएगा। क्लोराइडो नाइट्राइटो टेट्राएमीन अल्फाबेट में नहीं है इसलिए गलत है। नाइट्राइटो क्लोराइडो टेट्राएमीन अल्फाबेट में नहीं है इसलिए गलत है। अगला देखो, है ना, अब ये लिखा है टेट्राएमीन। अच्छा बच्चों इसमें यह ध्यान देना है जो प्रीफिक्स होता है उसको हम लोग है ना यहां पर अल्फाबेट में काउंट नहीं करते हैं, ओनली है ना we have to consider their name, ठीक है। तो टेट्राएमीन क्लोराइडो नाइट्राइटो एन, ये ऑप्शन Best है, है ना, और ये थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट भी आ जाएगा और क्लोराइड भी हो जाएगा, बाहर दिया है, ठीक बच्चों। तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा, है ना, ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना है आपको। अगला सवाल, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट में बच्चों ये दिया है E A N of the metal carbonyl, ये दिया हुआ है thirty six. If atomic number of metal is twenty six then what is the value of X. यहां पर बच्चों बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, ई एन से बेस्ड क्वेश्चन है। ये मेटल कार्बोनिल एक्स दिया है। हम लोग सिडविक ई एन रूल पढ़ते हैं तो हम ये बताते हैं कि कोई भी जो कॉम्प्लेक्स होता है वो कॉम्प्लेक्स अपने नेबरिंग जो है तो नोबेल गैस या नेक्स्ट नियरेस्ट नोबेल गैस की कॉन्फ़िगरेशन को अचीव करता है। तो उसका जैसे ये मेटल है, हमने कैसे जाने कि ये 36 ही होगा, क्योंकि एटॉमिक नंबर कितना दिया है इस मेटल का, जो जेड है, है ना, जो जेड है वो आपका कितना दिया है 36, ठीक है, वो सॉरी 26 है। अब ये देखो तो ये थ्री डी सीरीज का है, तो अब निकाल लो बच्चों एक्स की वैल्यू क्या होगी, बड़ा सिंपल है। देखो ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो, यहाँ कोई चार्ज नहीं है तो ये आप माइनस कर सकते हो, और इस तरह से प्लस देखो एक कार्बोनिल दो इलेक्ट्रॉन देता है, एक्स हमें नहीं मालूम इसलिए टू एक्स is equals to 36। तो आप ये देख लोगे two x is equals to ये आपको मिल जाएगा 10, तो x बराबर 5। ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, यानी यहां पर x की वैल्यू 5 होगी, यानी ये आपका x का वैल्यू 5 होगी और ये पेंटाकार्बोनिल होगा बच्चों। ठीक, इस तरह से हमको EN के कैलकुलेट कर, EN को कैलकुलेट करना है। आगे चलें बच्चों, क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 में कह रहा है which of the following shows maximum molar conductance. देखो बच्चों बहुत ही सिंपल चीज है ये, अपन लोग वर्नर थ्योरी के है ना एप्लीकेशन में पढ़े थे कि molar conductance is directly proportional to usually number of ions, number of ions के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहां पर हमको आयन ही चेक करना है। यहां देखोगे 3 माइनस और 1 प्लस, तो यहां पर ये आ जाएंगे टोटल 4 आयंस। ठीक, यहां पर देखो काउंटर आयन कुछ भी नहीं है, इसका मतलब ये 0 आयंस। ठीक, ये आप देखोगे यहां पर आप देखोगे ये माइनस और ये प्लस, यानी यहां पर ये 2 आयन हो जाएंगे। यहां पर आप देखोगे बच्चों, ठीक, यहां पर माइनस, यहां पे 2 प्लस, तो यहां पे 3 आयंस हो जाएंगे। तो आकर देखते हैं मैक्सिमम सबसे ज्यादा ये है, इसलिए आंसर फर्स्ट जाएगा, क्योंकि इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ आयंस 4 होंगे बच्चों, इसलिए ये जो है तो मैक्सिमम मोलर कंडक्टेंस शो करेगा। क्वेश्चन नंबर 10 है। क्वेश्चन नंबर 10 में अपन देखते हैं क्या लिखा है बच्चों। Question number 10, on addition of AgNO3 solution to a solution of platinum triamine trichlorido square bracket close then chloride, the percentage of total chloride ion precipitate is. देखो बच्चों सीधी सी बात है, ये जो कॉम्प्लेक्स दिया है, ये कॉम्प्लेक्स क्या दिया है, ट्राईएमीन Cl3 ऐसे और Cl, ये प्लस ये माइनस, इसका मतलब है platinum plus four oxidation state में है, है ना, एक काउंटर आयन है। जब इसे पानी में डिसॉल्व करोगे तो ये जो है तो आप ये देखोगे 3 प्लस और Cl minus, ये एक्वस में ये जो है तो आयोनाइज होगा। जब आप इसमें आप AgNO3 आप बच्चों ऐड करते हो तो यहां पर 1 मोल AgCl precipitate होगा। अब आप ये देखोगे यहां पर टोटल 3 क्लोराइड और ये 1 क्लोराइड, टोटल क्लोराइड की बात करोगे तो चार, चार क्लोराइड है, जिसमें 3 पोटेंशियल लिगेंड की तरह काम करता है, मेन लिगेंड की तरह काम करता है, और एक को आयन काउंटर आयन होता है बच्चों, है ना। तो 4 में 1 मोल प्रेसिपिटेट करेगा, यानी इसका मतलब 25% वन बाई फोर्थ हो जाएगा बच्चों। टोटल क्लोराइड is 4, है ना, और 4 क्लोराइड में 1 is counter ion, तो कितना हो जाएगा 1 by four into hundred will be 25% ऐसा हो जाएगा बच्चों। अगला सवाल बच्चों, तो अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 ये कह रहा है बच्चों, देखो ये है ना, match the column one and column two, select the correct answer with respect to hybridization using codes given one. ये बीबीटी का सवाल है, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको ध्यान देना बच्चों। ऑडिक है, यहाँ फाइव डी सीरीज वाला, थ्री डी सीरीज, तो यहाँ पर बच्चों थ्री डी एट हो जाएगा, ठीक है, फ्लोराइड है। यहाँ पर बच्चों है ना कॉपर प्लस है, कॉपर प्लस का मतलब है थ्री डी टेन हो जाएगा। ऑक्सीडेशन स्टेट देखते जाओ, कोबाल्ट है प्लस थ्री है, यहाँ थ्री डी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। आयरन है, यहाँ ये ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स का फार्मूला है, यहाँ नाइट्रोसोनियम होता है बच्चों, ये आप ध्यान रखना, और आयरन का प्लस वन होता है, तो यहाँ आयरन प्लस वन कॉम्प्लेक्स में थ्री डी सेवन होता है। तो इस तरह से देखिए थ्री डी टेन जो होता है बच्चों, थ्री डी टेन कभी भी स्क्वायर प्लेनर नहीं बनाता है, चाहे वो एस एफ एल हो या डब्ल्यू एफ एल हो। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, ये एस पी थ्री होगा, ये करेक्ट है, है ना, यानी सेकंड का ऑप्शन जो है तो क्यू करेक्ट है। अब ए वाला है बच्चों, देखो फाइव डी वाला है, सॉरी ये थ्री डी मैंने लिख दिया गलती से बच्चों, यहाँ पर ये फाइव डी होता है, है ना, फाइव डी फिफ्थ पीरियड का है ये, तो फिफ्थ पीरियड का है, तो फाइव डी एट है और प्लस डब्ल्यू एफ एल है, तो डब्ल्यू एफ एल यहाँ फाइव डी और फोर डी में ज्यादा रोल प्ले नहीं करता है, यहाँ नेचर ऑफ सी एम आई का पर डिपेंड करता है, इसका जेड इफेक्टिव ज्यादा होगा, इसलिए ये स्वयं अपने आप जो है तो इसको डी एस पी टू में जो है तो हाइब्रिडाइज्ड में पार्टिसिपेट करवाता है, इसका सी एफ एस सी बहुत ज्यादा होता है खुद के मेटल का, ठीक है बच्चों। तो ये पहला वाला ऑप्शन सही है। सेकंड में देखो यहाँ पर ये थोड़ा सा स्पेशल केस लिया है, हम लोग पढ़ते हैं कोबाल्ट के ऑल कॉम्प्लेक्सेस, कोबाल्ट के सभी कॉम्प्लेक्सेस लो स्पिन होते हैं except cobalt hexafluoride three minus and cobalt tri aqua trifluoride, ये हो जाता है, ये आउटर स्पिन होता है बच्चों, है ना, बाकी लो स्पिन होते हैं। तो लो स्पिन का मतलब है ये, है ना, D two S P three hybridization. और अगला एक ही ऑप्शन बचता है, सारे मेजोरिटी ऑफ डब्ल्यू एफ एल है, इसलिए एस पी थ्री डी टू। तो आप मिला लो बेटा, फर्स्ट का पी, थर्ड सेकंड का आपका क्यू और थर्ड का एस, इस तरह से आप ये देखोगे तो ये Best ऑप्शन आपका मैच करेगा। ये क्यू पी ये गलत हो जाएगा, इसमें देखोगे पी क्यू ये सही हो जाएगा, एस आर चेंज किया है, बाकी सारे ऑप्शन गलत है, बाकी मिला लो इसमें, जैसे क्यू पी अलग अलग दिया हुआ है, है ना, इसमें पी क्यू दिया है तो आर एस ये अलग अलग दिया है, तो ऑप्शन को चेंज करके अपन को देखना है, ठीक है। तो बहुत इजी क्वेश्चन है, बीबीटी का है, ये आप लोग देख लेना। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है बच्चों, क्या कह रहा है कि number of unpaired electron present in the complex this. देखो ये बहुत ही एफ ई थ्री प्लस है, यहां पर बच्चों सिक्स फ्लोराइड आयन है बच्चों, ये पूरा का पूरा मेजोरिटी डब्ल्यू एफ एल है, पेयरिंग नहीं करेगा, इसका मतलब है थ्री डी फाइव होगा आयरन थ्री प्लस में, और थ्री डी फाइव है तो इसका मतलब अगर आप सी एफ टी से भी कॉन्फ़िगरेशन लिखते हो तो टी टू जी थ्री और ई जी टू, तो टोटल इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पांच है ना, ये यूपी का मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, तो option will be the one. इस तरह से अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा question number thirteen, which of the following complexes has geometry different from others. तो ऐसा संकुल बताइए जिसका अन्य संकुल से ज्योमेट्री डिफरेंट है। तो डिफरेंट ज्योमेट्री के लिए बच्चों हम लोग को करना है, क्या करना है इसमें सबका ज्योमेट्री देख लो। तो इसका ज्योमेट्री जो आप देखोगे ये निकिल है, निकिल टू प्लस है, निकिल टू प्लस में थ्री डी एट होता है बच्चों। अब थ्री डी एट बहुत पॉपुलर है ना कॉन्फ़िगरेशन होता है, इसमें हम सबके बारे में देखते हैं कि अगर मान लो डब्ल्यू एफ एल आता है तो पेयरिंग नहीं होता, युग्मन नहीं होता, ये एस पी थ्री टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होता है। लेकिन इसी में अगर बच्चों एस एफ एल आ गया, क्या आ गया एस एफ एल, तो एस एफ एल आ जाएगा तो ये डी एस पी टू और ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री, वर्ग समतली ज्योमेट्री है ना बन जाएगा। तो कहने का मतलब ये टेट्राहेड्रल है, ठीक है। इसके बारे में देखो, एक एक को आपको चेक करना है, ठीक। तो एक एक को चेक करना है बच्चों। तो यहां निकिल जो है तो जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो निकिल जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में, और इसमें चार कार्बोनिल, ये चार कार्बोनिल का नेचर क्या है बच्चों, एस एफ एल। क्या है ये, एस एफ एल है। तो ये एस एफ एल है, क्या है बच्चों, एस एफ एल है। तो ये एस एफ एल क्या करता है, पेयरिंग करता है। वैसे निकिल जीरो है तो हम लोग मानते हैं यहां फोर एस टू और थ्री डी एट, लेकिन क्या है ये उच्च ऊर्जा में, हायर एनर्जी लेवल में है, इसका इलेक्ट्रॉन निम्न एनर्जी लेवल में, लो एनर्जी लेवल में चला जाएगा, ये पेयरिंग कराता है। और पेयरिंग करा करके यहां अरेंजमेंट होकर के थ्री डी टेन, और थ्री डी टेन का कोई भी कॉन्फ़िगरेशन होता है बच्चों वो आपका एस पी थ्री और ये टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री बनाएगा, मतलब ये टेट्राहेड्रल, ये टेट्राहेड्रल, ठीक। इसके बाद चौथा भी ऑप्शन हमको चेक करना पड़ेगा, जिंक है। तो जिंक बच्चों क्या होता है, जिंक का कॉन्फ़िगरेशन यहां पर टू प्लस है, यानी ये थ्री डी टेन है, और थ्री डी टेन में एक आप कंसेप्ट दिमाग में रखिएगा कि अगर कोई थ्री डी टेन हो, फोर डी टेन हो, फाइव डी टेन हो, उसमें डब्ल्यू एफ एल आए, एस एफ एल आए, कोई भी फीचर, कोई भी लिगेंड अप्रोच करता हो, ठीक है। तो यहां पर, यहां तो चलो एस एफ एल है, यानी डब्ल्यू एफ एल भी हो तो भी बेटा ये है ना एस पी थ्री ही बनाता है और टेट्राहेड्रल। इसका मतलब साफ है कि ये टी डी बनेगा, ये टी डी बनेगा, ये टी डी बनेगा और ये स्क्वायर प्लेनर बनेगा। इसका मतलब ये आंसर, ये आंसर नहीं होगा और आंसर ये होगा। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये कहता है कि डिफरेंट फ्रॉम अदर्स, तो सारे अदर्स जो है तो आपके टेट्राहेड्रल बनाते हैं। अकेला केवल और केवल थर्ड है जो कि स्क्वायर प्लेनर बनाता है। तो इसको बीबीटी का बहुत इंपॉर्टेंट, निकिल बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है बच्चों, इसको ध्यान रखना। अगला सवाल हम लोग करते हैं क्वेश्चन नंबर 14। तो क्वेश्चन नंबर 14 में हम लोग देखते हैं which one has highest paramagnetism. बच्चों हाईएस्ट पैरामैग्नेटिज्म का मतलब होता है कि भैया यहां पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम हो, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स ये क्या हो, मैक्सिमम हो। तो देखिएगा जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम हो वो क्या कहलाता है, हाईएस्ट पैरामैग्नेटिज्म, ये अधिकतम अनुचुंबकीय होता है। तो आप ये देखिएगा हाईएस्ट पैरामैग्नेटिज्म में एक एक का कॉन्फ़िगरेशन। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल 3 प्लस है, इसका 3 प्लस है, इसका 3 प्लस है और इसका 2 प्लस है। सबका आप विन्यास चेक कर लो बच्चों, कॉन्फ़िगरेशन चेक कर लो। क्रोमियम 3 प्लस में ये थ्री डी थ्री होगा, इसके बाद थ्री डी थ्री में डब्ल्यू एफ एल हो, एस एफ एल हो, कोई भी लिगेंड हो बच्चों, इसमें पेयरिंग नहीं होता है, यानी यहां पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 3 होगा, म्यू एम थ्री पॉइंट समथिंग कुछ होगा, एट सेवन। दूसरा जो देखोगे बच्चों ये F E three plus, F E three plus में देखते हो थ्री प्लस का थ्री डी फाइव होता है और थ्री डी फाइव में क्या है बच्चों, यहां पर डब्ल्यू एफ एल, तो डब्ल्यू एफ एल है, इसका मतलब है यहां पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 5 होंगे, यानी इसका म्यू एम जो होगा बच्चों, ठीक है, वो कितना होगा, ये 5.90 बोर मैग्नेटॉन, ठीक, ये आप चेक कर लेंगे। इसके बाद यहां पर आप देखेंगे कोबाल्ट 3 प्लस। बच्चों एक चीज बड़ा इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, कोबाल्ट 3 प्लस का कॉन्फ़िगरेशन थ्री डी सिक्स होता है और इसमें आपका क्या आ रहा है बच्चों, ये वाटर है। तो वाटर एक्चुअली में होता तो डब्ल्यू एफ एल है, लेकिन हम लोग एक स्पेशल केस पढ़ते हैं। मैंने स्टार का मतलब ये है कि ये बड़ा स्पेशल केस है, इसको बच्चों ध्यान में रखना आपको। कोबाल्ट 3 प्लस का ऑल कॉम्प्लेक्सेस, सभी कॉम्प्लेक्सेस है ना, lower spin D two S P three diamagnetic होते हैं, एक दो कॉम्प्लेक्स को छोड़ करके। तो बच्चों एक्चुअली ध्यान में रखना है, ये इस तरह से ये क्या हो जाएगा बच्चों, डी टू एस पी थ्री और ये आपका लो स्पिन हो जाएगा, यानी ये डायामैग्नेटिक हो जाएगा। यहां पेयरिंग होगा बच्चों, है तो ये डब्ल्यू एफ एल, लेकिन इसके कारण चार्ज डोमिनेट होगा और इसको एस एफ एल की तरह, एस एफ एल की तरह बिहेव करवाएगा। इस वाटर को ये एस एफ एल की तरह बिहेव करवाएगा, क्योंकि यहां पर चार्ज डोमिनेट करेगा, लो स्पिन हो जाएगा और ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इस वाले केस में जीरो हो जाएगा। कॉपर है बच्चों थ्री डी नाइन है, थ्री डी नाइन में चाहे डब्ल्यू एफ एल आए चाहे एस एफ एल आए, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक ही होगा। इसका मतलब इसका म्यू एम जो होगा 1.73 बी एम होगा। तो आप ये देखते हैं, ये क्वेश्चन को बहुत ध्यान से करिएगा, ऐसे सवाल एग्जाम में अधिकतर पूछे जाते हैं।
है ना। तो इस तरह से देखेंगे हाईएस्ट पैरामैग्नेटिज्म में जो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सबसे ज्यादा वो आयरन में है, ये आप देख लो, है ना, म्यू एम सबसे ज्यादा वैल्यू है, यानी आंसर इसका सेकंड होगा। बाकी में भी है लेकिन बाकी में कम है बच्चों। ठीक, अगला सवाल बच्चों, अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 15। तो अगला क्वेश्चन है बच्चों क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 में कह रहा है कि क्वेश्चन को पढ़िएगा कि cobalt pentammine nitrito Cl and this pentammine nitrito Cl, देखो is are related to each other, दोनों संकुल दिया है, दोनों कॉम्प्लेक्स दिया है, इसमें दोनों एक दूसरे से क्या चीज से रिलेटेड है। तो इसमें रिलेशन आप देखोगे बच्चों, ये कोबाल्ट है, कोबाल्ट में NO जुड़ा हुआ है। देखो इस NO2 का मतलब ये होता है कि यहां पर ये N इस कोबाल्ट को अपना लोन पेयर नाइट्रोजन एटम से प्रोवाइड किया है। इस कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है कोबाल्ट जैसे ONO जुड़ा है, इसका मतलब ऑक्सीजन अपना लोन पेयर इसको ये दिया है बच्चों। तो ये देखोगे ये इस तरह से, ये आप ये देखोगे तो यहां पर बच्चों ये नाइट्रोजन और ये ऑक्सीजन, तो ऐसे आप ये देखोगे, ठीक, यहां पर नाइट्राइटो और नाइट्राइटो एन एंड ओ, तो कहने का मतलब ऐसा लिंकेज क्या होगा, देखो एक तो लिंकेज दिखा रहा है, दूसरा सबसे बड़ा खास बात है इसको इधर और इधर भी आप चेंज करोगे तो आयोनाइजेशन, हालांकि ये ऑप्शन नहीं है इसमें, है ना, सीधे सीधे ये दिया है, मैं आपको एनालिसिस करके बता रहा हूं, तो आपको ध्यान देना है कि इसका Best आंसर है ना लिंकेज होता। अगर मान लो ऑप्शन में कहीं पर दिया होता बोथ, ठीक है ना, जो है तो लिंकेज एंड आयोनाइजेशन, तब आंसर दोनों आ जाता, लेकिन इसमें चूंकि इतना ही दिया है इसलिए Best आंसर और सही आंसर है ना इसमें लिंकेज को यानी बंधन समायोता भी कहते हैं बच्चों। ठीक है, अगला क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 में आपको देखना है crystal field splitting energy, crystal field splitting energy for octahedral delta O naught, और ये हो जाएगा आपका स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्सेस कैसे रिलेटेड है। तो ये रिलेशन का क्वेश्चन है, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन होता है। जैसे ऑक्टाहेड्रल बराबर, सॉरी ऑक्टा, ये देखेंगे आपका ये square planar is equals to आप लिखोगे 1.3 है ना नॉट, ये जो है तो कहने का मतलब इसमें आप ये देखेंगे ऑक्टाहेड्रल स्प्लिटिंग का जो वैल्यू होता है स्प्लिटिंग वैल्यू सीएफएससी वो 1.3 टाइम्स होता है फॉर स्क्वायर प्लेनर। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, रिलेशन है, थोड़ा मेमोरी बेस है। आगे चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 17। तो क्वेश्चन नंबर 17 में हम लोग डिस्कस करेंगे the correct statement. Correct statement is, अब ये पूरे स्टेटमेंट को पढ़िएगा है ना, तो देखेंगे क्या क्या दिया है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ है ना ये आयरन, ये वाला कॉम्प्लेक्स पोटेशियम हेक्सासाइनाइडोफेरेट 3। तो बिल्कुल सिंपल है, देखो बच्चे यहां के प्लस है, तीन है तो स्क्वायर ब्रैकेट के ऊपर तीन माइनस होगा, इसका मतलब साइनाइड पे सिक्स माइनस होता है, तीन माइनस न्यूट्रलाइज हो गया, इसका मतलब ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ आयरन सही है, तो ये ट्रू है। अगला सवाल देखो बच्चों, अगला सवाल कॉपर टेट्राएमीन टू प्लस है, टेट्राएमीन न्यूट्रल होता है, इज स्क्वायर प्लेनर, बिल्कुल सही है। कॉपर टू प्लस है, थ्री डी नाइन है बच्चों, ये स्पेशल केस के अंदर आता है। एस एफ एल आप दोगे इसमें, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, सुनो ये स्ट्रॉन्ग फील्ड अमोनिया है, अमोनिया एस एफ एल है और एस एफ एल ये पेयरिंग करा देता है बच्चों। पेयरिंग तो अब चूंकि ऑड इलेक्ट्रॉन है तो ये पेयरिंग अगर एक तो या पेयरिंग कराएगा या फिर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कराएगा हायर एनर्जी लेवल में, तो ये आपको ध्यान रखना है कि एक डी का इलेक्ट्रॉन फोर पी में ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है। तो ये फाइनली डी एस पी टू और स्क्वायर प्लेनर ये कॉम्प्लेक्स बनेगा, आप ये ध्यान रखना, यानी ये सही है। अगला सवाल कोबाल्ट, देखो क्रोमियम हेक्साकार्बोनिल में ऑक्सीडेशन स्टेट बिल्कुल सिंपल है, दिख रहा है आपको सामने दिख रहा है, कोबाल्ट है, इधर कुछ नहीं लिखा है तो यानी ये जीरो और यहां पर जीरो, तो इसलिए ऑल the complexes are, है ना, all the statements are correct, सभी स्टेटमेंट सही है बच्चों। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर एटीन, तो क्वेश्चन नंबर एटीन में देखिए एमंग दी फॉलोइंग ये लिखा है, एमंग दी फॉलोइंग कौन कौन है, टाइटेनियम फोर प्लस, स्कैंडियम थ्री प्लस और कॉपर टू प्लस, देखो कॉपर टू प्लस और जिंक टू प्लस, इनमें पूछ रहा है कलरलेस पेयर ऑफ स्पीसीज, इनमें कौन सा कॉम्प्लेक्स है जो कलरलेस है बच्चों। तो कलरलेस चेक करने के लिए मैं आपको यहीं पर बता देता हूं, यूजुअली आप लोग पढ़ते हैं कि कलरलेस कॉम्प्लेक्स के लिए डी टेन और डी जीरो है ना, इनमें डी डी ट्रांजिशन प्रोहिबिटेड होता है, नहीं होता है। और इसके बाद आप देखेंगे D D transition will take place from D one to D nine configuration. तो ये बच्चों ये ध्यान रखना है आपको अच्छे से कि भैया आप ये देखिएगा जो डी वन, मतलब आप यूं समझ लीजिए, एक आप कॉन्सेप्ट समझिएगा, डी वन से ठीक है डी नाइन के बीच में यहां पर बच्चों डी डी ट्रांजिशन होगा, डी डी ट्रांजिशन, और डी डी ट्रांजिशन का मतलब होता है यहां पर ये कलरलेस, सॉरी कलर्ड होगा, कॉम्प्लेक्स कलर्ड होगा, और इस तरह से यहां D zero and D ten, ठीक, D zero and D ten these complexes are colourless, ये क्या हो जाएगा, कलरलेस। तो ये ध्यान दीजिएगा, तो यहां पर आपको देखना है, तो एक तो ये कॉम्प्लेक्स कलरलेस होगा, ये कॉम्प्लेक्स कलरलेस होगा और जिंक कलरलेस होगा, ये तीन कॉम्प्लेक्स है बच्चे कलरलेस होगा, और ये कलर्ड है और ये कलर्ड है, ठीक। तो दो कंपाउंड कलर्ड है, है ना, क्योंकि डी वन, डी, डी वन से डी नाइन के रेंज में आता है बच्चों। तो यहां पर आप पेयर ढूंढिएगा, ये पेयर गलत क्योंकि कॉपर है, ये पेयर गलत, दोनों में कॉपर है, ये और ये, ये सही है क्योंकि इसमें आप देखोगे है ना टाइटेनियम फोर प्लस और जिंक फोर प्लस इसका पेयर आ रहा है। इसमें बच्चों कॉपर है और इसमें भी ये स्कैंडियम है और ये कॉपर है, तो इसका मतलब ये भी ऑप्शन में नहीं होगा। ये आप यहां दिख रहा है ये स्कैंडियम और ये कॉपर है ना, तो ये भी नहीं होगा। तो कहने का मतलब Best ऑप्शन is the 3। अगला लिखो बच्चों, अगला क्वेश्चन नंबर 19। तो क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है विच एम्बिडेंटेट है ना as well as which is ambidentate as well as chelating ligand. तो बच्चों एम्बिडेंटेट भी ढूंढना है और चिलेटिंग, तो बड़ा सिंपल है। देखो कुछ तो स्ट्रक्चर देख के बता दो, जैसे ये वाला, ये एम्बिडेंटेट नहीं है लेकिन चिलेटिंग है, ये एम्बिडेंटेट नहीं है और चिलेटिंग है, तो ये ऑप्शन में नहीं होंगे। अब इनका स्ट्रक्चर देखो थायोसल्फेट का, तो थायोसल्फेट बच्चों ऐसा ऐसा, ये माइनस, ये देखिएगा, ये देखिएगा, ठीक इस तरह से, इस तरह से। तो यहां पर देखो ये एम्बिडेंटेट तो है, या तो यहां से लोन पेयर डोनेट करेगा या यहां से डोनेट करेगा, ये देखोगे। लेकिन आपको ये देखना है बच्चों, ध्यान से सुनो, यहां पर ये देखना है ये चिलेटिंग लिगेंड नहीं है। हाँ ये फ्लेक्सीडेंटेड लिगेंड की तरह काम करेगा, sometimes is monodentate, sometimes, sometimes is bidentate, तो ये होगा, लेकिन चिलेटिंग के लिए फेमस नहीं है। अब इसका देखिएगा तो ये आंसर नहीं है, तो एक ही बचता है ऑप्शन सेकेंड, आंसर भी सेकेंड होगा। अगर वेरीफाई करना है तो इसको स्ट्रक्चर को देख लो बच्चों, ये आपका ऑक्सलेटो यानी ओ, हालांकि इसमें दोनों स्ट्रक्चर वैलिड है। सुनिए, ये एस माइनस है ना, एस माइनस आप उल्टा कर दो, इसको रेजोनेटिंग करा दो, ठीक है, ये ओ माइनस हो जाएगा, ओ माइनस। तो सवाल ये हुआ, ये भी इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है, ये भी इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है, तो यहां पर टू डिफरेंट डोनर साइट होंगे, या तो यहां से या तो आपका यहां से ये डोनेट, एक साथ दोनों नहीं डोनेट करेंगे, अलग-अलग टाइम पे डोनेट करेंगे, मतलब this is ambidentate as well as chelating. तो ऑप्शन है ना 2 is the best answer for this question. Next question बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन इज 20 है ना, हियर है ना the question statement is the correct order of stability of the complex is. बेटा यहां पर कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी चेक करनी है, तो स्टेबिलिटी चेक करने के लिए आप क्या करोगे, देखो यहां पर फैक्टर इफेक्टिंग जैसे कोबाल्ट, इधर देखो बच्चों कोबाल्ट 3 प्लस, इरिडियम 3 प्लस, बच्चों ये वाला जो कॉम्प्लेक्स है ना कोबाल्ट 3 प्लस, रोडियम 3 प्लस और ये देखिए इरिडियम 3 प्लस। देखो कुछ मेटल का ना आपको ग्रुप वाइज याद करना बहुत जरूरी है। देखो तो ये सेम मेटल में जाता है, सेम ग्रुप का है बच्चों, है ना, सेम ग्रुप में डाउन साइड जाते हैं, जैसे ये थ्री डी सिक्स, ये फोर डी सिक्स और ये फाइव डी सिक्स। तो on moving down side there CFSC increases by 50 to 40, sorry 40 to 50% approximate.
है ना, CFSC increases. Here iridium, iridium WFL के साथ भी है ना सीएफएससी बहुत ज्यादा बढ़ा देगा, यानी ये करेक्ट है। अगला देखते हैं आयरन थ्री प्लस, और बेटा आयरन थ्री प्लस एक में डब्ल्यूएफएल एक में एसएफएल, ये भी करेक्ट ऑर्डर है, है ना, एसएफएल होगा तो स्टेबिलिटी बढ़ेगी। अगला सवाल cobalt three plus H two O, और यहां पर बच्चों ये थोड़ा करेक्शन कर लेना, यहाँ एच टू ओ का सिक्स है, ठीक है, कोबाल्ट एच टू ओ का सिक्स है, ये देखिए, और कोबाल्ट ईडीटीए, तो ईडीटीए माइनस। तो बच्चों यहां पर जो क्वेश्चन थर्ड है, थर्ड में अपन ये देखते हैं कि इसमें ये चिलेटिंग लिगेंड है और ये मोनोडेंटेड है, तो इसकी स्टेबिलिटी है ना ज्यादा होगी। तो कहने का मतलब इसमें जो स्टेटमेंट दिया है ऑल ऑफ these, सभी स्टेटमेंट ट्रू है बच्चों। क्या है? सभी स्टेटमेंट ट्रू है। अगला सवाल, अगला सवाल है बच्चों क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कहता है cis trans, cis trans isomerism is associated with which of the following complexes. Cis और ट्रांस समायोता किस संकुल द्वारा है ना ये प्रदर्शित होता है। तो सिस ट्रांस देखना है आपको, ये एम ए सिक्स का एग्जांपल है, ये नहीं देता है बच्चों, है ना, ये नहीं देगा। अगला ये एम ए फाइव और ये बी वाला है, ये भी सिस ट्रांस नहीं दिखाता है, हाँ ये देगा क्योंकि ये एम ए फोर और बी टू है, तो बी टू एक बार नाइंटी पर रहेगा, सिस पे रहेगा, एक बार ट्रांस पे रहेगा, ये आइसोमेरिज्म शो करेगा। और ये एम ए फाइव, ठीक है, और बी वाला है, यानी ये भी आइसोमेरिज्म शो नहीं करेगा। तो Best आंसर 21 का कौन सा आंसर हो जाएगा बच्चों? थर्ड आंसर होगा। 22, तो 22 क्वेश्चन है बच्चों, how many NCO linkages are present in the cobalt EDTA minus. इसमें क्या करोगे बच्चों, कोबाल्ट ईडीटीए का स्ट्रक्चर बना लो। देखो एनसीओ लिंकेजेस देखना है, तो ये कोबाल्ट है थ्री प्लस और ये आपका एन, ये सी एच टू और ये आपका सी एच टू और ये एन एसिटेटो टेट्रा एसिटेटो है बच्चों, ये ध्यान रखना, ये टेट्रा एसिटेटो, ये ऐसे देखोगे, ये टेट्रा एसिटेटो, ये इस तरह से, और ये ईडीटीए का स्ट्रक्चर है। तो ये आप बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आईआईटी में ऐसे पूछ चुका है, है ना, तो ये पर इस टाइप के क्वेश्चन कभी कभार एग्जाम में आ जाते हैं और ये बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चों। देखो इसमें ये गिनना है, काउंट करना है एनसीओ लिंकेजेस, तो एक ये डेंटिसिटी, ये इस तरह से हेक्साडेंटेड है, ये आप ये देखोगे, ये देखोगे, ये लिंकेजेस है। तो अब आपको चेक क्या करना है भैया, आपको ये चेक करना है कि ये एन से लेकर के ये कोबाल्ट, ये एन ओ, ये एन सी ओ ओ, तो यहां से ये वाला लिंकेज तो देखोगे ये एक, फिर इसके बाद ये आपका दो, फिर इसके बाद ये आपका तीन, और फिर इसके बाद ये आपका चार। तो एक नाइट्रोजन जो है तो चार NCOO linkage बनाता है, तो दूसरा नाइट्रोजन भी कितना बनाएगा बच्चों, चार। यानी ये एक के साथ, फिर ये दो के साथ, फिर ये तीन के साथ, फिर ये चार के साथ। तो इस तरह से आप ये देखोगे ये टोटल एट जो है तो NCOO linkages होगा। बहुत ही मजेदार, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही कंसेप्चुअल है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। अगला क्वेश्चन नंबर जो है तो 23। तो क्वेश्चन नंबर 23 है जो बच्चों, question number 23, highest CO bond order in the following complex is. तो highest CO bond order in the following complex, निम्न में से किसका सीओ बंध क्रम सर्वाधिक होता है? तो बॉन्ड ऑर्डर हाईएस्ट जो होगा बच्चों, हाईएस्ट बॉन्ड ऑर्डर इसका जाएगा, है ना, क्योंकि बच्चों अपन सिनर्जिक बॉन्डिंग पढ़ते हैं तो एक चीज अपन पढ़ते हैं कि एक्सटेंट ऑफ एसबी, ये synergic bonding is inversely proportional to क्या हो जाएगा बच्चों, bond order of CO and directly proportional to bond length of CO. ये वैसे कंसेप्चुअली एक्सप्लेन करते हैं इसको, यानी जिसपे पॉजिटिव चार्ज होगा वो सिनर्जिक बॉन्डिंग लीस्ट होगा, यानी यहां कम होगा, और जिसपे माइनस होगा सबसे ज्यादा, यानी यहां ये मैक्सिमम एसबी दिखाएगा। तो कहने का मतलब CO bond order is maximum, यहां पर CO bond order is lowest and CO bond length is maximum. तो बहुत ही सिंपल और कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, आंसर वन होगा, ये आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। तो क्वेश्चन नंबर 24 कहता है बच्चों, which statement is correct about the complex, है ना, कॉम्प्लेक्स कौन सा है ये, कोबाल्ट एथाइलिन डाइएमीन का होल ट्वाइस एंड Cl2 plus. तो ये देखो बच्चे, ये जो कॉम्प्लेक्स है ये मेटल ए ए, यानी ये बाइडेंटेट और ये मोनोडेंटेट और ये प्लस दिया हुआ है। तो इसमें बच्चों देखो बाइडेंटेट जब जुड़ा होता है ना तो इसमें दो टाइप का कॉम्प्लेक्स होता है। ये देखिए, एक आपका सिस और एक ट्रांस। अच्छा, आप सिस और ट्रांस किसके रिस्पेक्ट में बोलोगे? मोनोडेंटेट के रिस्पेक्ट में। ये मोनोडेंटेट है तो ए ए नाइनटी पर रहेगा, यानी ये सिस होगा, और यही ए ए को उठा के आप 180 पे कर दो तो ये बच्चों ट्रांस रहेगा। यानी साफ साफ बात है, ये कैपिटल ए ए, ये बाइडेंटेड है, ये रिंग वाला है, ये बाइडेंटेड है, ये ऐसे, और ये ए और ये ए ए बाइडेंट। तो आप ये देखोगे सिस एंड ट्रांस है ना, जिसमें जो है तो ट्रांस में प्लेन ऑफ सिमेट्री आप चेक कर लोगे, या प्लेन ऑफ सिमेट्री मिल जाएगा, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं मिलेगा, आपको लगता जरूर है, लेकिन ये वेस्टेस वाला फंडा एक अबव the plane और बिलो the plane कर दोगे तो ये ऑप्टिकली एक्टिव होगा, यानी ये ओ ए है ना, ओ ए होगा, ये डेक्स्ट्रो होगा तो लीवो होगा। तो cis form is optically active correct, trans form is optically inactive correct, क्योंकि हम यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री देख लेंगे।
It has three stereomers, तो टोटल स्टीरियोमर कितने हो जाएंगे बच्चों? थ्री, तीन त्रिविमी समायोगी होंगे, यानी इसका मतलब एक डेक्स्ट्रो और लीवो, तो दो ये हो जाएंगे मिरर इमेज और एक इनएक्टिव। तो ये स्टेटमेंट सारे के सारे ट्रू है। और ये बच्चों JEE मेंस और IT का बड़ा फेवरेट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 25। तो 25 में दिया है बच्चों spin magnetic moment of this complex, ठीक है, मैग्नीज साइनाइड का होल सिक्स थ्री माइनस। तो बच्चों एक्चुअली क्या है, एम एन थ्री प्लस है, एम एन थ्री प्लस है और एस एफ एल है। तो बच्चों एम एन थ्री प्लस का आप कॉन्फ़िगरेशन दिखेगा थ्री डी फोर होता है बच्चों, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। और थ्री डी फोर होता है और इसमें एस एफ एल आ जाएगा स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड इसे पेयरिंग करेगा। तो देखो बच्चों सीएफटी में अपन पढ़ते हैं, है ना, टी टू जी सेट है और टी टू जी सेट में एस एफ एल पेयरिंग करा देगा और पेयरिंग कराएगा तो ये ऐसे तीन और ये चार, तो टोटल दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे और दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे तो इसका मैग्नेटिक मोमेंट 2.83 बीएम हो जाएगा बच्चों। अगला सवाल है, अगला क्वेश्चन नंबर 26 है बच्चों। 26 में ये कह रहा है, देखिए which is which has correct electronic configuration about the complex this. देखो बच्चों कोबाल्ट है, कोबाल्ट थ्री प्लस है और यहां ऑक्सलेटो है, क्या है बच्चों? ऑक्सलेटो। तो ऑक्सलेटो वैसे तो इसका नेचर डब्ल्यू एफ एल है, लेकिन ये कोबाल्ट के साथ है ना, कोबाल्ट का चार्ज और ये चिलेटिंग लिगेंड जो है तो आपका ऑक्सलेटो जो कि डब्ल्यू एफ एल है, ओवरऑल मिला के ये लो स्पिन बनाते हैं, डी टू एस पी थ्री बनाते हैं, लो स्पिन बनाते हैं, डायामैग्नेटिक होते हैं। और इनका मतलब ये समझ लीजिएगा कि यहाँ पर सी एफ एस सी वैल्यू है ना ग्रेटर होगा पेयरिंग एनर्जी के कंपैरिजन में। और यहाँ पर अगर आप कॉन्फ़िगरेशन बनाते हैं बच्चों तो ये टी टू जी सेट और ऊपर चला जाएगा ई जी सेट। जब डी ऑर्बिटल को आप स्प्लिटिंग करते हैं तो यहां पर आप देखेंगे सिक्स है तो ये पूरा का पूरा पेयरिंग करेगा और यहां पर जीरो हो जाएगा। तो इस तरह से आप कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो टू ऑप्शन आएगा, बाकी सब ऑप्शन गलत हो जाएंगे बच्चों। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 27। तो क्वेश्चन नंबर 27 की हम बात करते हैं तो देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 27 में इन द गिवन कॉम्प्लेक्स, देखो ये कंडीशन दे दिया है बच्चों, ध्यान रखना कंडीशन दिया है, if if CFSC value is greater than pairing energy, अगर पेयरिंग एनर्जी की कंपैरिजन में सीएफएससी वैल्यू का क्या हो जाता है, ग्रेटर हो जाता है, ज्यादा हो जाएगा, तो then which is diamagnetic in complex. यानी आपको यहां पर एजम्पशन करना है, एज्यूम करना है, और एज्यूम करते हुए आपको सोचना है कि भैया सबको जो भी दिया है, जो भी कॉम्प्लेक्स दिया है, फर्स्ट थर्ड सेकेंड जो भी है, इन सब में आपको एसएफएल ही मान, भले मान लेते हैं एक्सेप्शन दिया है, एक्सेप्शन भी है एग्जांपल में, लेकिन जो क्वेश्चन कह रहा है उसको आपको मानना पड़ेगा, तभी आपका आंसर निकलेगा। जैसे आयरन है अब आयरन टू प्लस है, देखिए टू प्लस है, थ्री डी सिक्स है, यहाँ अमोनिया है, अमोनिया बिल्कुल एसएफएल है, वैसे ये एक्सेप्शन के केस में आता है, लेकिन यहाँ पर कंडीशन दे दिया है भैया कि पेयरिंग एनर्जी से ज्यादा वैल्यू सीएफएससी का होगा, मतलब आपको एसएफएल ही मानना पड़ेगा, भले एक्सेप्शन आता है। तो कहने का मतलब ये D to S P three होगा, लो स्पिन होगा, बिल्कुल, यानी डायामैग्नेटिक होगा। देखो बच्चों एक चीज दिमाग में रखना कि डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन होता है, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस होता है, तो डायामैग्नेटिक होता है बिना इफ बट के। कैसे? रटना नहीं है, आप रटोगे नहीं, बिल्कुल सिंपल सा सवाल है कि डी सिक्स है भैया, टी टू जी नीचे होता है और ई जी ऊपर होता है। अब आप इसको पेयरिंग करेंगे तो ये देखो ऐसे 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 पेयरिंग हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि ये कंडीशन दिया हुआ है, इसलिए ये डायामैग्नेटिक होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो। यहां पर देखो बच्चों, यहां पर आप देखते हैं क्रोमियम टू प्लस, तो क्रोमियम टू प्लस का कॉन्फ़िगरेशन क्या है बच्चों? आपको पता है क्रोमियम टू प्लस का मतलब होता है थ्री डी फोर, और थ्री डी फोर जब होता है ना बच्चों, यहां पर अमोनिया, ठीक है, ये भी एसएफएल होता है, लेकिन ये एक्सेप्शन वाला केस आता है कि जब इसमें है ना ये S P three D two higher D मतलब आउटर डी ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनेगा, लेकिन कंडीशन दिया है तो अपन पेयरिंग करा देते हैं। पेयरिंग कराएंगे तो चार को जब पेयरिंग कराते हैं ना बच्चों, तो चार को जब पेयरिंग कराएंगे ना, ये मैं अलग से बना देता हूं, ये मान लो ये वाला एग्जांपल ले लिया, ये क्रोमियम वाला, तो क्रोमियम वाले में आप देखोगे है ना, ये पहले हाफ फील्ड होगा और फिर एक पेयरिंग करेगा, यानी यहां पर दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, तो ये डायामैग्नेटिक नहीं होगा, यानी ये आंसर नहीं होगा। अगला सवाल, ये देखो कोबाल्ट थ्री प्लस, तो कोबाल्ट थ्री प्लस है और cobalt three plus three D six है, तो ये वाला कॉन्फ़िगरेशन को फॉलो करेगा, मतलब एक और तीन डायामैग्नेटिक है, इसलिए ऑप्शन Best आंसर चार जाएगा बच्चों। बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, दो एक्सेप्शन दे दिए थे लेकिन क्वेश्चन को ट्विस्ट कर दिए थे, तो आपको स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग आपको ऑप्शन को चूज करना है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर एटीन, सॉरी 28। तो क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है hypo in the hypothetical complex triamine, देखो लैंग्वेज दिया है स्टेटमेंट, triamine diaqua chlorido cobalt three chloride can be represented. तो देखो आईयूपीएसी नेम दिया है, इसका फार्मूला, तो ट्राईएमीन का मतलब होता है अल्फाबेट में जमाना है, कोबाल्ट थ्री प्लस है, अल्फाबेट में जमाइएगा, ट्राईएमीन हम नाम ही लिख लेते हैं, डाई एक्वा है ना, ये एच टू ओ का होल टू, ए एम और ये ए क्यू। अब आप देख लो अल्फाबेट में कौन पहले आता है, तो अल्फाबेट में एम पहले आएगा, M N O P Q R S, ठीक है ना बच्चों, एम पहले आएगा और क्लोराइड सी आता है बच्चों, ये बाद में आएगा। और इस तरह से कोबाल्ट थ्री प्लस है तो एक क्लोरीन माइनस और दो क्लोरीन बाहर, तो ये वाला मैच करेगा, ये आप ध्यान रखिएगा। तो ये ऑप्शन कहां पर लिखा है इसको मिला लीजिए, तो option three would be the best answer. अगला सवाल बच्चों, ठीक, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 29। तो क्वेश्चन नंबर 29 हम पढ़ते हैं, 29 में क्या रहा है, करेक्ट। देखो बच्चों, correct assignment of electronic configuration of the of a complex, the valence bond theory of an requires the measurement of. ये बहुत ही मजेदार स्टेटमेंट है। लाइनस पॉलिंग साहब ने बैलेंस बॉन्ड थ्योरी में, है ना, इन्होंने एक स्टेटमेंट बोला था, बोला था कि भैया बैलेंस बॉन्ड थ्योरी है ना ज्योमेट्री के साथ साथ मैग्नेटिक क्राइटेरियन, यानी ये जो है तो स्पिन मैग्नेटिक, मतलब कहने का मतलब वो पैरामैग्नेटिक, मैग्नेटिक बिहेवियर, यानी एज ए पैरामैग्नेटिक और डायामैग्नेटिक, इसके बारे में बताया था। तो उसको मेजरमेंट हम किससे करते हैं, मैग्नेटिक मोमेंट से मेजरमेंट करते हैं। तो यही एक ही ऑप्शन बनेगा, बाकी कोई ऑप्शन मैच नहीं करेगा। ठीक, अगला सवाल, अगला क्वेश्चन नंबर 30 है और क्वेश्चन नंबर 30 में आप बच्चों देखो number of optical isomer of this complex. देखो बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है ये, एम ए ए, ये देखो ये एनसीईआरटी में भी है, आईआईटी और मेंस का फेवरेट क्वेश्चन भी है बच्चों, या थ्री प्लस है, बाइडेंटेड है। तो इसको आप क्या करेंगे, ये ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में ए ए ये हो जाएगा, ए ए ये हो जाएगा, ए ए ये हो जाएगा। इसमें एक वेज डैश कर दीजिएगा ऐसे ऐसे, और ये आपका सॉलिड वेज डैश, यानी कहने का मतलब ये आपका प्लेन में नहीं है। तो आप ये समझ जाइएगा प्लेन ऑफ सिमेट्री एब्सेंट है। ये अगर डेक्स्ट्रो होगा तो ये लीवो होगा और एक दूसरे का मिरर इमेज होगा, इसलिए ऑप्टिकल आइसोमर 2 होगा बच्चों। अगला सवाल, अगला क्वेश्चन नंबर है 31। तो 31 क्या कह रहा है बच्चों, 31 ये कह रहा है कि cis trans isomerism found in square planar complexes of a molecular formula A and B are monodentate. तो देखो यार सिस ट्रांस आपको देखना है, देखो एक ही टाइप का आसान क्वेश्चन है, नहीं होगा, एक ही टाइप का नहीं होगा, एम ए बी थ्री नहीं होगा, एक ही सवाल है और ये है M A two B two, तो ये सिस ट्रांस होगा। सिस ट्रांस का मतलब आप समझते हो, ये स्क्वायर प्लेनर हो गया, दिया भी है स्क्वायर प्लेनर, ए ए 90 पे रख दो, बी बी को 90 पे रख दो, अगला जो है तो इसको आप ए ए को 180 पे चिपका दो, ये देखो तो बी अपने आप 180 पे चला जाएगा, तो एक सिस हो जाएगा और एक आपका ट्रांस हो जाएगा, तो जी आई दो दिखाएगा, है ना। ये होगा अगला सवाल बच्चों। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 32। तो 32 में ये कह रहा है बच्चों, देखिए the hybridization and unpaired electron in this complex. देखो बच्चों स्कैंडियम है, स्कैंडियम 3 प्लस दिया हुआ है कॉम्प्लेक्स में, है ना, यहाँ सिक्स एच टू ओ है, मान लेते हैं कि ये डब्ल्यू एफ एल है, मान क्या लेते हैं, है भी, चलो डब्ल्यू एफ एल है, इसका कॉन्फ़िगरेशन थ्री डी जीरो है भैया, देखो थ्री डी जीरो है, सुनो तो ये क्या हो जाएगा थ्री डी जीरो, तो थ्री डी जीरो का मतलब है यहां पर T two G zero easy zero सब जीरो जीरो और ऐसा D two S P three complex बनाएगा। तो इस तरह से हाइब्रिडाइजेशन स्टेट आपका क्या हो जाएगा बच्चों, 2 होगा, D two S P three at zero unpaired electron, बाकी ऑप्शन नहीं होंगे बच्चों। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 33।
तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 33 में आप देखोगे geometrical isomerism can be shown by the, देखो जीआई कैन बी शोन, देखो ये है ना कोऑर्डिनेशन नंबर 2 है, एम ए बी टाइप का, ऐसा नहीं होता है। ये देख लोगे कैडमियम है ना 2 प्लस है, थ्री डी जीरो है और M A four N O two है, ये भी कॉम्प्लेक्स नहीं होगा, मतलब ए मान लिया, इसको ए मान लो तो ए फोर हो जाएगा। तो इस तरह से आपका ये है ना जी आई शो नहीं करेगा। हाँ बच्चों ये करेगा क्योंकि यहाँ प्लेटिनम है बच्चों, platinum C L two sorry C L four और आई टू है, तो ये एक तरह से आपका एम ए फोर और ये बी टू वाला कॉम्प्लेक्स है। तो यहाँ पर बच्चों ये जैसे मेटल है ये देखिएगा, तो यहाँ पर ये देखो ये ए ए, ये देखो ए ए है ना, ये बी भी मान लो है ना, एक मिनट बच्चों देखो ये छोटा एटम है तो बी बी भी सिस में है और एक बार बी भी किसमें हो जाएगा, ये देखोगे ये बी आप ऑप्शन आएगा तो बी और ये बी, तो ये क्या हो जाएगा ट्रांस में, तो ए ए ए ए ये देखोगे, तो इस तरह से दो आइसोमेरिज्म शो करेंगे सिस ट्रांस। इसमें बेटा अलग अलग है, है ना, ये आपका, तो इस तरह से ये कॉम्प्लेक्स शो, ये जीआई शो नहीं करेगा, है ना, क्योंकि देखो ना तो ये शो करेगा एम ए फोर टाइप का है और M A three B two type का, ना तो ये करेगा, तो इस तरह से ऑप्शन 3 ही मैच करेगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 34, तो 34 क्वेश्चन है बच्चों, ध्यान देना, फार्मूला ऑफ फेरोसिन। तो फेरोसिन का फार्मूला क्या है भैया, तो ये देखो डेटाबेस है, एक तरह फैक्ट है, सैंडविच स्ट्रक्चर शो करता है, ये स्पेशल केस है फेरोसिन में, है ना। बेस क्या लिखेंगे, साइक्लोपेंटाडाइनिल आयरन 2 होता है, ये फिक्स है बच्चों फेरोसिन में, ये साइक्लोपेंटाडाइनिल ये ऐसा ये रिंग बनाएगा, ये आयरन है और इस तरह से ये आपका ये देखोगे ये माइनस ये अपना रिंग देगा, इस पर 2 प्लस होता है, यानी स्ट्रक्चर, बाकी कोई भी एग्जांपल नहीं होंगे बच्चों। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 35, तो क्वेश्चन नंबर 35 में ईएन ऑफ, ये देखो बच्चे, EN of metal atom in this complex and this complex, मतलब आयरन, कोबाल्ट, डाइकार्बोनिल और नाइट्रोसोनियम का होल 2 और ये कोबाल्ट का, तो इसका ईएन निकाल लीजिए, बहुत आसान है। देखिए अगर ये प्लस दिया है तो यहाँ पर माइनस टू होगा, तो आयरन का क्या होता है बच्चों 26, और ये माइनस माइनस टू करके और सारे चार लिगेंड है तो चार इंटू टू हर लिगेंड दो इलेक्ट्रॉन देता है, आप निकाल दीजिएगा, तो ये 28 प्लस कितना हो जाएगा 8, तो ये 36 आ जाएगा। ठीक, इसका सवाल ये ऑक्टा कार्बोनिल का, तो कोबाल्ट कोबाल्ट है, देखो ये ब्रिज्ड वाला है, ठीक है, ऐसे करके ये आप ये देख लोगे कितने कार्बोनिल है, है ना, चार। तो देखो सीओ यहां पर आप ये देखोगे कैसे करेंगे बच्चों, इसमें दोनों तरीके का स्ट्रक्चर नोन है बच्चों। देखो एक है आपका विदाउट ब्रिज वाला, विदाउट ब्रिज वाला होता है लिक्विड स्टेट में, तो आप ये देखोगे ये आ जाएगा। और एक ब्रिज वाला स्ट्रक्चर होता है सॉलिड स्टेट में, है ना, कोबाल्ट कोबाल्ट, ये आप ध्यान देना, ठीक, ऐसे और ऐसे करके ये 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 ये, तो ये एक सीओ यहां, एक सीओ ये, और बाकी जो है तो आपका ये विदाउट ब्रिज्ड हो जाएंगे। दो कार्बोनिल जो है तो ब्रिज्ड फॉर्म में होते हैं। तो देखो हमको ये इतना इसका हिस्ट्री नहीं जाना है, बस बता दिया है आपको। इसका देखो हमें क्या कर, कैलकुलेट करना है बच्चों, ईएन। तो इसका देखिए कोबाल्ट का, कोबाल्ट का होता है 27, ये जीरो माइनस जीरो हो जाएगा, ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस, प्लस क्या करेंगे, ये देखिए ना 8 है तो 8 हर कार्बोनिल 2 इलेक्ट्रॉन और प्लस। देखिए बच्चों जो ब्रिज्ड स्ट्रक्चर होता है या पॉलीन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स होता है तो उसमें हमें एक मेटल मेटल बॉन्ड को कंसीडर करते हैं हम लोग, ठीक। तो यहां पर 2 इलेक्ट्रॉन यानी ये कोबाल्ट कोबाल्ट बॉन्ड को हम लोग जोड़ेंगे, तो टोटल इसको सम अप करेंगे तो 72 आ जाएगा, और 2 से डिवाइड करेंगे क्योंकि यहां 2 कार्बोनिल है तो 2 से डिवाइड करेंगे तो यहां पर ये 36 आ जाएगा एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट। तो the best answer is third बच्चों। तो 36 के बारे में लोग डिस्कस करेंगे। दी देखो the complex Fe H two O whole five N O और two plus is formed in the brown ring test for the nitrate when freshly prepared FeSO4 solution of nitrate ions followed by addition of concentrate H2SO4. Select the correct statement about the complex. देखो बच्चों ये नाइट्रेट का ब्राउन रिंग टेस्ट है, वैसे ये पी ब्लॉक में क्वेश्चन में दिया हुआ है, पूरे टेस्ट को इसमें लिख दिया है। अब आपको ये बताना है कि इस कॉम्प्लेक्स के बारे में सही स्टेटमेंट क्या है। देखो बच्चों ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स है ये, ये आयरन प्लस होता है, ये H2O का होल 5 होता है और ये NO plus होता है, ये देखोगे तो इस तरह से ये आप ये देखोगे SO4 2 minus और ये 2 प्लस, ऐसा कॉम्प्लेक्स होता है आयरन सल्फेट में। हालांकि यहां पर सल्फेट दिया नहीं है लेकिन ये होता है, चलो नहीं दिया है तो अपन नहीं लिखें, है ना, पर ये होता है, ये बात ध्यान रखना। अब इसका थ्री डी सेवन है और थ्री डी सेवन है बच्चों, तो यहां पर ये मेजोरिटी में डब्ल्यू एफ एल है और डब्ल्यू एफ एल है, तो यानी यहां पर ये आपको डब्ल्यू एफ एल कंसिडर करना है। तो इसका जो कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे टी टू जी फाइव और ई जी टू, यानी साफ साफ बोलेंगे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना होता है 3, हाइब्रिडाइजेशन जो होता है ये क्या हो जाएगा S P three D two, और आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन दिख ही रहा है। तो आप देख लीजिएगा hybridisation state of iron is S P three D two सही है, प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट ये सही है क्योंकि 3 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो mu M is equals to होता है 3.87 बोर मैग्नेटॉन, ठीक, द थ्री ये बिल्कुल सही है, ये सब जो लिखा है confirming 3 unpaired electron, all the above statement is correct. तो बच्चों ये तीनों स्टेटमेंट ट्रू है, बहुत ही कंसेप्चुअल और बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 37, और क्वेश्चन नंबर 37 में आप देखेंगे number of geometrical isomer for octahedral complexes, ये तो और ये दिया है, देखो ये कोऑर्डिनेशन नंबर स्क्वायर प्लेनर है, कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है बच्चों, और ये ऑक्टाहेड्रल है लिख दिया है। तो इसका आप सिंबल ले लो एम ए फोर और बी टू टाइप का कॉम्प्लेक्स, और ये वाला ले लो M A two B two type का कॉम्प्लेक्स। तो सिंपल है, ये अभी बता दिए थे, इसके भी दो आइसोमर और इसके भी दो आइसोमर सिस और ट्रांस, तो दो दो आइसोमर बनेंगे। अभी हमने इसके पहले वाले क्वेश्चन में, मैंने दो तीन क्वेश्चन पहले हमने डिस्कस कर दिया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38, तो 38 वाला सवाल है बच्चों, which is paramagnetic, कौन सा पैरामैग्नेटिक? पैरामैग्नेटिक का मतलब होता है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन चेक करना है, यूपी मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन चेक करना है, कौन सा चुंबकीय है। देखो तो ये वाला जो कॉम्प्लेक्स है कोबाल्ट थ्री प्लस और यहाँ ऑक्सलेट टू माइनस दिया है, यानी ये D two S P three होता है बच्चों, लो स्पिन होता है और डायामैग्नेटिक होता है। ये देखो मैं आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि थ्री डी सिक्स यहाँ चिलेशन के कारण, या वैसे तो डब्ल्यू एफ एल है, लेकिन ये क्या हो जाएगा, पेयरिंग करा देगा, और जब ये पेयरिंग कराता है बच्चों तो यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएँगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो हो जाएँगे। ठीक, ये वाले कॉम्प्लेक्स में देखो ये एम एन थ्री प्लस है और एम एन थ्री प्लस है, यानी थ्री डी फोर है, और यहाँ पर डब्ल्यू एफ एल है, चूँकि क्लोराइड है, ये डब्ल्यू एफ एल है तो ये पेयरिंग नहीं करा पाएगा, यानी ये पैरामैग्नेटिक होगा। तो देखो पैरामैग्नेटिक के हिसाब से the best answer is 2 दिख रहा है, फिर भी you can check all the complexes remaining 3 4 option. देखो बच्चों तो यहाँ कोबाल्ट थ्री प्लस है, cobalt three plus three D six, और यहाँ डब्ल्यू एफ एल की जगह में एस एफ एल है, तो ये भी पेयरिंग करा देगा, क्योंकि अमोनिया क्या है बच्चों, एस एफ एल है, और ये पेयरिंग कराएगा तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो, मतलब ये आंसर नहीं होगा। अगला देखो वाटर, देखो ऑक्सलेट और वाटर दोनों ही ये D two S P three low spin diamagnetic pairing करा देते हैं, ये स्पेशल केस में कंसिडर किया गया है बच्चों, तो इसलिए the best answer होगा 2 नंबर। और ये one two three, sorry one three and four are diamagnetic, क्योंकि इसमें 1 और 4 ऑप्शन स्पेशल केस है, वाटर और ऑक्सलेट डब्ल्यू एफ एल होते हुए भी कोबाल्ट थ्री प्लस के साथ है ना ये पेयरिंग कराते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, याद करना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 39, तो 39 क्या कह रहा है बच्चों कि भैया कैडमियम, ठीक है, टेट्रासाइनो टू माइनस, यानी कैडमियम टू प्लस है, अब टू प्लस है तो ये टेट्राहेड्रल होगा। देखो बच्चों डी टेन, सॉरी ये आ जाएगा फोर डी टेन, कैडमियम है, cadmium two plus four D ten, और फोर डी टेन यहां पर चाहे एस एफ एल अप्रोच करे या डब्ल्यू एफ एल अप्रोच करे तो ये देखो sp3 और ये टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है ना शो करेगा। तो ये कौन सा ज्योमेट्री शो करता है, टेट्राहेड्रल। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 40। तो क्वेश्चन नंबर 40 में आप ये देखेंगे कि nickel tetracarbonyl is an compound involving. तो बच्चों निकिल टेट्राकार्बोनिल की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, निकिल टेट्राकार्बोनिल। देखो बच्चों तो टेट्राकार्बोनिल में आप ये देखोगे, सुनो यहां पर देखो कार्बोनिल तो आप जानते हो कोई चार्ज नहीं होता है और इस पे भी कोई चार्ज नहीं है, तो ये जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट। बहुत फेमस एग्जांपल है बच्चों, ये आईआईटी और मेंस का बड़ा फेवरेट क्वेश्चन। कुछ तो ऐसे सवाल होते हैं ना जो समझ लो अपने सीट में दिया है, मॉड्यूल में दिया है, इवन टीचर भी पढ़ाते हैं, और वो ऐसे क्वेश्चन है कि एज it is वही एग्जाम्पल उठ के चुपचाप पेपर में चिपका दिया जाता है। जैसे कि निकिल का प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट वाला, निकिल का जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट वाला, प्लेटिनम, पैलेडियम, ये ऐसे एग्जाम्पल है बेटे, सदाबहार एग्जाम्पल है, बिल्कुल पेपर में उठा रहते, बिल्कुल उठा के रख देते हैं। तो निकिल टेट्राकार्बोनिल है, यहां पेयरिंग करेगा और पेयरिंग करते हुए सुनो यहां पर बच्चे थ्री डी टेन होता है, है ना, ये रीअरेंजमेंट के बाद बन जाएगा। वैसे आप लिखोगे निकिल का थ्री डी एट और फोर एस टू होता है, लेकिन चूंकि ये एस एफ एल पेयरिंग कराएगा तो एस के इलेक्ट्रॉन को रीअरेंजमेंट करने के बाद ये थ्री डी टेन में ये दे देगा, ठीक। और इस तरह से ये sp3 hybridisation, क्योंकि बेटा डी टेन में ना, डी टेन में एक दिमाग में सेट रख लो कि भैया डी टेन है, कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है, ठीक है, तो हमेशा टेट्राहेड्रल ही बनाएगा, चाहे वो एस एफ एल अप्रोच करे चाहे वो डब्ल्यू एफ एल अप्रोच करे, ठीक। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 41। तो 41 में हम बात करते हैं, 41 में which of the following complex is a square planar. देखो अब साफ साफ पूछ ले स्क्वायर प्लेनर, वही सब देख लो। देखो कहीं ना कहीं घूमता हुआ निकिल तो आ ही जाता है, है ना। ये बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है बच्चों। थ्री डी एट है और यहाँ पर डब्ल्यू एफ एल है, तो डब्ल्यू एफ एल है तो भैया पेयरिंग नहीं कराएगा, मतलब ये टेट्राहेड्रल बनेगा, तो ऑप्शन में नहीं होगा। ओहो निकिल, वो सॉरी जिंक है, जिंक डी, जिंक क्या दिया है बच्चों, थ्री डी टेन। अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बोला था डी टेन, अब भैया डी टेन अगर आ जाए तो एस पी थ्री हो, उस है ना, बिल्कुल डी टेन आ जाए, चाहे डब्ल्यू एफ एल हो चाहे एस एफ एल हो, ये बिल्कुल फिक्स है बच्चों कि वो एस पी थ्री दिखाएगा, ठीक। चलिए अब अगला सवाल, तो यानी ऑप्शन में ये भी नहीं होगा, हमें ढूंढना है स्क्वायर प्लेनर, तो ये ऑप्शन में नहीं होगा, गलती से टिक लग गया। अब प्लेटिनम टू प्लस देखते हैं, तो प्लेटिनम टू प्लस में देखो ये फाइव डी एट होता है, Five D eight, four D eight, ये ऐसे सवाल मतलब ऐसे कॉन्फ़िगरेशन होते हैं, इसमें डब्ल्यू एफ एल आए, एस एफ एल आए, दोनों का मिक्स्ड लिगेंड आए, मिक्सचर आए, ठीक है, तो भी ये पेयरिंग करेंगे, है ना। इवन देखो एस एफ एल आए तो चलो एस एफ एल तो तुम्हारे दिमाग में सेट होता है कि ये पेयरिंग करा देगा, ठीक है, और डब्ल्यू एफ एल आए तो भी पेयरिंग होगा, क्योंकि ये मेटल का नेचर बहुत दमदार है, अपने आप सी एफ एस सी के वैल्यू को 50-60% ऊपर के पीरियड से बढ़ा देता है। अपन पढ़ते हैं on moving down side in the D block metal cation, है ना, क्या होता है, सी एफ एस सी इंक्रीजेस, ठीक है, 40 टू 50% अप्रोक्सीमेटली, तो इसलिए ये स्क्वायर प्लेनर होगा, आंसर यही होगा। और निकिल जीरो में है, अभी थोड़ी देर पहले बताए थे इसके पहले क्वेश्चन में, तो आपको बताए थे निकिल टेट्राकार्बोनिल क्या हो जाएगा आपका भैया, ये है ना sp3 हो जाएगा, तो आंसर ये भी नहीं होगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 42, तो 42 क्या कह रहा है बच्चों, among the following complexes which one shows highest crystal field splitting stabilization energy. देखो बच्चों एक कॉम्प्लेक्स को देखो और इनकी सीएफएससी जो हमने आपको बताया था factor affecting to the CFSC, तो स्टेबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए कौन कौन से फैक्टर इन्वॉल्व होते हैं। तो देखो बच्चों Mn three plus, iron three plus, ठीक, तो देखो लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, बिल्कुल सही बात, ठीक, सीएफएससी भी बढ़ेगी, ठीक है, ये जानते हैं। अगला सवाल देखो कोबाल्ट टू प्लस है, कोबाल्ट थ्री प्लस है। अब देखो बच्चों कोबाल्ट थ्री प्लस है तो देखो कोबाल्ट जो थ्री प्लस है वो आयरन से भी है ना आगे राइट हैंड साइड में है, तो यानी इसकी सीएफएससी भी बढ़ जाएगी। और एक कोबाल्ट टू प्लस है तो कोबाल्ट टू प्लस से थ्री की तो होती ही है और आयरन से भी आगे है, तो आयरन से भी आगे है तो ये भी इसकी स्टेबिलिटी बढ़ेगी, इसलिए आंसर फोर होगा बच्चों, cobalt hexa aqua three plus ion, ठीक है, तो इसकी स्टेबिलिटी हाईएस्ट होगी, ठीक है बच्चों। आगे सवाल क्वेश्चन नंबर 43, तो क्वेश्चन नंबर 43 में कह रहा है कि complex does not exhibit geometrical isomerism. कौन सा कॉम्प्लेक्स है जो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म एग्जिबिट नहीं करता है? ठीक, तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म देखो भैया, ये एम ए ए का होल थ्राइस, अब यहां पर ये थ्री प्लस दिया है तो ये केवल और केवल ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा भैया, ये बात ध्यान रखना। ये नो जीआई बोलो कैसे याद नहीं है, डायग्राम बना लो, रटना नहीं है, क्योंकि ये मेटल है, आपको थोड़ी देर पहले कहीं ना कहीं ये एग्जांपल दिख ही जाता है, है ना। ए ए ये ऑक्स, ये बाइडेंटेड है, सिमेट्रिकल बाइडेंटेड है, एक ऐसे वेज डैश है ना, जीआई नहीं बनाएंगे, dextro and levo, geometry other नहीं होगी तो ये आंसर नहीं होगा। ये देखो ये वाला सवाल पता है क्या है, एम ए ए का होल टू और ए टू, ये देखो ये एक्स प्लस माइनस जो भी है, तो ये सिस और ट्रांस करेगा, यानी ये एग्जिबिट करेगा। ये एम ए थ्री और बी थ्री वाला एग्जाम्पल है, तो ये भी ज्योमेट्रिकल शो करेगा। और ये वाला है ई एन, यानी ये ए टू और बी टू वाला, ये भी जी आई शो करेगा। तो क्या लिखा है, डज not exhibit, तो जो जी आई शो करेगा तो ये नहीं होगा, जो जी आई शो करेगा ऑप्शन में नहीं होगा, जो जी आई शो करेगा तो टू थ्री फोर ये जी आई शो करते हैं, क्या शो करते हैं, जी आई, और पहला वाला ऑप्शन जी आई शो नहीं करता है, तो ऑप्शन में क्या लिखा है कि डज not show, यानी आंसर अपना पहला होगा। ठीक, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 44। तो क्वेश्चन नंबर 44 में which of the following complexes used to be as a an anti cancer, किसे एंटी कैंसर में यूज करते हैं? तो आप जानते हैं एक तो होता है भैया ईडीटीए जो लेड वाला, लेड प्लस टू के द्वारा जो कैंसर डिसीज क्रिएट करता है उसमें ईडीटीए यूज करते हैं, और नॉर्मल जो एंटी कैंसर है वो सिस्प्लेटिन। तो ये वाला एक्चुअली ये ध्यान रखना, ये आपको यूज में से है बच्चा, इसको आपको पढ़ना पड़ेगा। प्लेटिन और सिस्प्लेटिन एंटी कैंसर के रूप में यूज होता है, और इसका फार्मूला होता है भैया ये ध्यान रखना, डाइक्लोराइडो और डाई एमीन, ठीक है, प्लेटिनम टू प्लस सिस वाला, तो ये आपको याद रखना है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 ये कह रहा है बच्चों कि magnetic moment of 3.87 Bohr magneton is given by the following ions in their this complex. देखो हेक्सा एक्वा टू प्लस फॉर्म, इसमें पूछ रहा है कि हेक्सा एक्वा में 3.4, 3.87, तो भैया अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हमको 3 चाहिए, यानी ये n की वैल्यू 3 चाहिए, ठीक है, क्या चाहिए, n की वैल्यू, ठीक है, ये n की वैल्यू 3 चाहिए। तो as you know that mu m is equals to n, n plus 2, ये बोर मैग्नेटॉन, ये देखो n is the number of unpaired electron. तो बच्चों यहां पर आपको देखना है क्रोमियम 2 प्लस, इसका कॉन्फ़िगरेशन देख लीजिए, तो यहाँ क्रोमियम टू प्लस का थ्री डी फोर होता है, यहाँ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दो आएगा। भैया आप देख लो, सॉरी क्या दिया है, वाटर, ओहो गलती हो गई, रुको रुको रुको, हाँ तो डब्ल्यू एफ एल है तो डब्ल्यू एफ एल के साथ पेयरिंग नहीं करेगा और नहीं करेगा तो इस तरह से देखो आप दोनों तरीके से लिख सकते हो बच्चों, अकॉर्डिंग टू बीबीटी भी लिख सकते हो और अकॉर्डिंग टू है ना सीएफटी भी लिख सकते हो, चार अनपेयर्ड। इसी को आप है ना टी टू जी और ईजी फॉर्म में लिखोगे है ना तो भी भैया ये क्या हो जाएगा, देखो ऐसे लिख दोगे तो एक दो तीन और ये चार, तो इस तरह से थ्री और वन, तो भी चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे। तो इसमें भैया एन की वैल्यू चार हो जाएगा। निकिल टू प्लस है भैया, थ्री डी एट है, तो थ्री डी एट है तो आप कॉन्फ़िगरेशन बना लो टी टू जी सिक्स और ई जी टू, दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे, चाहो तो ये डब्बा बना लेना, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। ये मान लो ऐसे, ये देखो तो ऐसे आपका कॉन्फ़िगरेशन बना लेना भैया। ये देखोगे एक दो तीन चार, ये पांच है ना, एक ज्यादा बन गया है, ठीक। और ये देखोगे आठ, तो कितने अनपेयर्ड आए है ना, दो। तो कहने का मतलब यहां पर n बराबर दो, यानी ये भी नहीं होगा, तो ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ। अगला देखो एम एन प्लस टू, देखो भैया एम एन प्लस टू में थ्री डी फाइव होता है, डब्ल्यू एफ एल है, तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पांच होंगे, तो ये भी नहीं होगा। ओहो, अब ये देखो एक ही बचता है। अब ऐसा नहीं कि जो बच गया वही होगा, एक बार देख लो, कहीं हो सकता है बोनस ना हो जाए। मैंने मैं आपको बता रहा हूं कि स्टूडेंट आपको समझना इन चीजों को वेरीफाई करना पड़ेगा, है ना। तो ये देखो यहां पर कोबाल्ट टू प्लस है, तो वैसे कोबाल्ट टू प्लस बोनस नहीं है, मैं एक मजाक कर रहा था, आपको बता रहा था, ठीक है। तो ये कोबाल्ट टू प्लस का आप ये देखोगे कोबाल्ट टू प्लस में थ्री डी सेवन, अब थ्री डी सेवन में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तीन होते हैं भैया, आप खुद ही देख लो, है ना, बना लेना, कॉन्फ़िगरेशन इजी है। यही जैसे मान लो ये आठ है, तो आठ में मान लो एक को मिटा दो, तो एक को मिटा दोगे तो डी सेवन हो जाएगा, तो ये एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हट जाएगा यहां से, तो एक दो तीन आएगा, ठीक। इस तरह से हम लोग देखेंगे बच्चों, ठीक। आज तक का हम लोग देख लेते हैं 46 वाला क्वेश्चन। अच्छा ओके, JEE मेंस है तो ये 45 होता है। अब अगला सेक्शन डी आता है, ये इंटीजर सवाल, तो इंटीजर होंगे 15, तो इसमें आपको चेक करना है। पहला क्वेश्चन क्या है, among the following complexes find out total number of tetrahedral complexes. Coordination number four में टेट्राहेड्रल चेक करना है, ठीक है। तो ये देखो निकिल वाला हो गया, तो निकिल टू प्लस है भैया, डब्ल्यू एफ एल है, हंड्रेड परसेंट टेट्राहेड्रल होगा। एस पी थ्री वाला टेट्राहेड्रल होता है, ये बात देखिए, ये आप ऑप्शन में आ जाएगा। देखिए मैग्नीज कोऑर्डिनेशन पूरा डब्ल्यू एफ एल है, यानी ये टेट्राहेड्रल हो गया। कोबाल्ट डब्ल्यू एफ एल है, ये टेट्राहेड्रल हो गया। प्लेटिनम फाइव डी एट होता है, लेकिन ये भले डब्ल्यू एफ एल है लेकिन यहाँ पर डी एट पेयरिंग करा देता है, यानी ये आंसर में नहीं होगा। निकिल टू प्लस है, एस एफ एल है, पेयरिंग हो जाएगा, यानी टेट्राहेड्रल नहीं है, स्क्वायर प्लेनर है। रोडियम है बच्चों, रोडियम देखो प्लस है कॉम्प्लेक्स के साथ, वैसे इसका नाम है विल्किंसन कैटालिस्ट, ठीक है, तो विल्किंसन कैटालिस्ट है इसका नाम। तो अब अगला देखोगे रोडियम कॉम्प्लेक्स में थ्री डी एट होता है रीअरेंजमेंट के बाद। चूंकि बच्चों रोडियम प्लस है ना, तो तुम्हारे दिमाग में आ जाएगा कि sir four D seven and five S one होता है, ये तो बेटा फ्री आयन का होता है, लेकिन चूंकि यहां पेयरिंग करेगा, कॉम्प्लेक्स में पेयरिंग करता है, यानी ये वन का इलेक्ट्रॉन एस का इलेक्ट्रॉन फाइव एस वन का डी में आ जाएगा और डी एट बन जाएगा, डी एस पी टू हो जाएगा, तो आंसर में ये भी नहीं होगा। तो बच्चों पहला थ्री आंसर होगा, तो इसका Best ऑप्शन आता है थ्री, ठीक है। First three option will be the tetrahedral and last three will be the square planar complex बच्चों, ठीक। क्वेश्चन नंबर टू है बच्चों, अगला integer, the coordination number of central metal ion in this nickel DMG का होल ट्वाइस। तो इसमें आप ये देखिएगा, डीएमजी का स्ट्रक्चर आपको पता है, एन डबल बॉन्ड सी, ये सी एन डबल बॉन्ड ऐसे, इधर एक मिथाइल ग्रुप होता है, इधर एक मिथाइल ग्रुप होता है, इधर O minus और इधर ये OH होता है। अब बच्चों यहाँ होल ट्वाइस है, यानी ये लोन पेयर डोनर होता है, निकिल टू प्लस है। तो आप ये देखेंगे यहां से एक एलपी और यहां से एक एलपी, ये स्टार हमने लगाया, दो पेयर होता है, एक इलेक्ट्रॉन पेयर होता है, यानी दो इलेक्ट्रॉन होता है। तो आप ये देखेंगे दो इधर से हो जाएगा, होल ट्वाइस है, तो होल ट्वाइस है तो यानी इसका मतलब कोऑर्डिनेशन नंबर चार होगा। तो the best answer will be the zero four, ठीक। अगला सवाल, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का क्वेश्चन है बच्चों, the number of optically active isomer for the complex formula of क्या दिया है, A two B two C two. तो बच्चों इसका जीआई बनाइएगा, है ना। तो देखिए ये देखिए एम ए, अब आप ये देखो ए टू बी टू, तो ए टू बी टू है, यानी इन सबको पहले सिस में रख लीजिए, cis with respect to, cis with respect to all, यानी ए ए नाइनटी पे है, बी बी नाइनटी पे है एंड सी सी नाइनटी पे है, तो all are cis with respect to all. अब इसमें आप देखोगे प्लेन ऑफ सिमेट्री देखोगे बच्चों, तो प्लेन ऑफ सिमेट्री में, ठीक है, ये प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं मिलेगा, चाहे ऐसे कटो चाहे ऐसे प्लेन लो, यानी ये सिस जो है तो ऑप्टिकली एक्टिव होगा, dextro and levo in both form, दोनों रूप में ये है ना ऑप्टिकली एक्टिव होगा, प्रकाशीय सक्रिय होगा। और इसके बाद ट्रांस भी बनाओगे, जितना ट्रांस होगा, देखो इसके चार ट्रांस होंगे, एक सबके रिस्पेक्ट में ट्रांस बना लोगे, बीबी सीसी ये, और एक क्या करोगे, कोई एक को ट्रांस बना लिया, ए ए को ट्रांस बना लिया, बीबी को ट्रांस बना लिया और ये सीसी को ट्रांस बना लिया, है ना, तीन ट्रांस ये, और रेस्ट जो ऑप्शन होंगे उनको आप क्या करेंगे, सिस में रख देंगे। तो सब में आपको प्लेन ऑफ सिमेट्री मिलेगी, सब में। तो चार ट्रांस बनेंगे और चारों ट्रांस में प्लेन ऑफ सिमेट्री सममित तल प्रेजेंट है बच्चों, इसलिए है ना ये ऑप्टिकली इनएक्टिव होंगे केवल और सिस, तो इसलिए टोटल दिखेंगे, total number of optically active isomer दो, क्योंकि एक डेस्ट्रो और एक लीवो हो जाएगा, तो answer will be the two. Question number four ये कह रहा है कि number of unpaired electron present in T two G set of d orbital in the complex cobalt tri aqua trifluorido. तो बच्चों एक्चुअली ये क्या है, कोबाल्ट यहां पर थ्री प्लस है, इसके बाद इसमें थ्री डी सिक्स होगा कॉन्फ़िगरेशन, यहां पर पूरा का पूरा डब्ल्यू एफ एल है, यानी अकॉर्डिंग टू सी एफ टी आप इसे जब इसका स्प्लिटिंग देखेंगे तो टी टू जी ये आपका नीचे लोअर एनर्जी लेवल में और ई जी ये ऊपर एनर्जी लेवल में होगा। अब यहां पर ये क्या है, डब्ल्यू एफ एल है, पेयरिंग नहीं करेगा, डी सिक्स है, electron according to Aufbau rule lower energy में वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स। तो यहां पर बच्चों देखते हैं कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है बताइए, दो। तो यहां पर पूछ रहा है टी टू जी सेट में number of unpaired electron will be two. तो ये ध्यान रखना, ये आंसर है, है ना। इस तरह से अगला क्वेश्चन अपन लोग डिस्कस करते हैं बच्चों। तो अगला क्वेश्चन है question number five. Question number five में हमको डिस्कस करना है क्या, how many complexes are paramagnetic. यहां पर बच्चों पैरामैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स देखना है तो एक एक करके देख लो। निकिल टू प्लस है, निकिल टू प्लस है बच्चों, तो निकिल टू प्लस ये थ्री डी एट कॉन्फ़िगरेशन होता है, यानी यहां पर टू अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। वैसे भी आप सीएफटी से देखो, बीबीटी से देखो, है ना, सब दोनों में सेम ही आएगा। यहाँ डी एट है, वन टू थ्री फोर फाइव है ना, सिक्स सेवन एट, तो दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मतलब पैरामैग्नेटिक, तो ये पैरा होगा, यानी ये आंसर में आएगा। और ये सिल्वर की बात करते हैं बच्चों, यहाँ थ्री प्लस है और एजी थ्री प्लस है बच्चों, यानी ये फोर्थ सीरीज का है, फोर्थ पीरियड मैंने second DSC second transition series का है बच्चों, और ये फोर डी एट होगा सिल्वर, ठीक है। इसमें ये फोर डी सीरीज का है और डब्ल्यू एफ एल यहां पर दिया है, ये डी मेटल फोर डी के कारण ये पेयरिंग करा देगा, ठीक है। तो यहां पर ये स्क्वायर प्लेनर और ये डायामैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स बनेगा। बीबीटी से आप चेक कर सकते हो, ये डब्ल्यू एफ एल होते हुए भी फोर डी सीरीज का सीएमआई नेचर ऑफ लिगेंड पर डिपेंड नहीं करता है बच्चों, ठीक। तो ये भी, ये डाया होगा, तो डाया होगा इसलिए इसको आंसर में नहीं लेंगे। और ये बच्चों देखो कोबाल्ट थ्री माइनस है, सॉरी कोबाल्ट थ्री प्लस है, और इसमें देखेंगे तो जो कोबाल्ट है थ्री प्लस है यानी थ्री डी सिक्स है बच्चों, और यहां पर डब्ल्यू एफ एल है सिक्स फ्लोराइड, और ये पेयरिंग नहीं करेगा इसलिए ये पैरामैग्नेटिक होगा। आप चाहो तो बना सकते हो, यहां पर टू अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिखेंगे इस वाले कॉन्फ़िगरेशन में, ठीक। ये आप बना लेना, बहुत इजी है ये, ठीक है। ये पांच और ये देखोगे ये फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपको दिखेंगे बच्चों, पैरामैग्नेटिक है मतलब ये आंसर में होगा। अगला सवाल है कॉपर है ना, ये देखोगे टू प्लस, तो टू प्लस है बच्चे, थ्री डी नाइन है और थ्री डी नाइन है, तो भले डब्ल्यू एफ एल हो एस एफ एल हो, ऑड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो ये पैरामैग्नेटिक होगा, ठीक। अगला सवाल है, वैसे ये स्क्वायर मैं आपको ज्योमेट्री भी बता देता हूं, है ना, इस एस एफ एल है, डी इलेक्ट्रॉन का एक इलेक्ट्रॉन फोर पी में ट्रांसफर करेगा और इस तरह से ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री होगा, पैरामैग्नेटिक होगा, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है बच्चों। तो देखो पैरा में ए आ गया, सी आ गया, डी आ गया, बी नहीं आएगा। अगला सवाल है, देखो ये जो एग्जांपल लिखा है बहुत फेमस एग्जांपल है बच्चों, आयरन प्लस और एनओ प्लस, ये ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स का है, तो थ्री डी सेवन है। वैसे आप ऐसे देख सकते हो कि अगर कोई ऑड नंबर का इलेक्ट्रॉन होता है तो ऑड नंबर का इलेक्ट्रॉन पैरामैग्नेटिक होता है, means it is also paramagnetic. अब आता है विल्किंसन कैटलिस्ट, ये पहले सवाल किसी एग्जाम में आया हुआ है, तो ये विल्किंसन कैटलिस्ट की हम बात करते हैं बच्चों, तो एफ एग्जाम्पल में विल्किंसन कैटलिस्ट, तो ये देखोगे विल्किंसन कैटलिस्ट, तो एक्चुअली क्या है विल्किंसन कैटलिस्ट, ये रोडियम, ठीक, क्लोराइड, ट्राइफिनाइल फॉस्फीन, ये फार्मूला आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि ये एग्जाम में के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और विल्किंसन कैटलिस्ट कोऑर्डिनेशन के एप्लीकेशन का पार्ट भी है बच्चों। तो यहां ये प्लस वन होगा, रोडियम जो है तो बच्चों ये four D, four D series का होता है, ये मतलब सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज का सीएमआई होता है और प्लस वन होता है। तो वैसे तो फ्री सीएमआई का आप लिखोगे तो four D seven and five S one होगा, लेकिन चूंकि ये कॉम्प्लेक्स है तो ये एक इलेक्ट्रॉन इधर पेयरिंग करा देगा बच्चों, ठीक है। पेयरिंग मतलब देखो four D series five D series के सीएमआई होते हैं, ठीक है, और जहां पर आपको लगता है पेयरिंग होगा नहीं होगा तो फोर डी फाइव डी series में डब्ल्यू एफ एल और एस एफ एल के नेचर पर डिपेंड नहीं करता है, खुद सीएमआई अपने आप या उनका Z effective poor shielding effect के कारण बढ़ जाता है, जिसके कारण ये P S, C F S C को बढ़ा देते हैं करीब करीब 40 से 50% और पेयरिंग करा देते हैं। मतलब ये रीअरेंजमेंट होकर के फोर डी एट ये कॉन्फ़िगरेशन बन जाता है बच्चों। इस तरह से ये डायामैग्नेटिक होगा। तो कहने का मतलब आंसर ये भी नहीं होगा। तो गिन लीजिएगा 1 2 3 4, तो इसका टोटल आंसर आएगा बच्चों है ना 4। समझ में आ गया सबको कौन कौन सा कॉम्प्लेक्स होगा? एक बार फिर से बता देता हूं, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, क्योंकि ये दोनों डायामैग्नेटिक है और दोनों का कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है बच्चों। अगला सवाल, अगला क्वेश्चन नंबर है 6 नंबर। 6 नंबर में अपन देखते हैं how many possible isomer of this complex, triamine, dichlorido, bromido, ठीक है, ये कोबाल्ट 3+। तो बच्चों एक्चुअली क्या होता है, ये M A three B two C type का ये कॉम्प्लेक्स है, समझिएगा बात को, ठीक। तो इस तरह के ये कॉम्प्लेक्स में कितने आइसोमर बनेंगे, पॉसिबल आइसोमर। तो पॉसिबल आइसोमर बच्चों ये देखोगे ऐसे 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 ऐसे, देखो एक आप इस तरह से आप ये देख लेना, ये देखिए यहां पर ए, यहां पर ए, यहां पर ए, ये फेशियल है, ये फेशियल है 90 डिग्री पे, और यहां पर देखोगे मतलब ये सिस है एक तरह से, ठीक है, 90। देखो ए यहां पर भी 90 है, यहां पर भी ए 90, यहां पर भी ए 90, यहां पर भी 90। अब आप ये देखोगे बी और बी, तो बच्चों एक्चुअली बी को चाहे यहां रखो या यहां रखो 90 पे ही रहेगा, और यहां पर आप सी रख दो बच्चों, देखो तो सी की बात करते हो तो ये सी है, तो देखोगे सी भी 90 में है, यहां से भी 90 में है, तो ये देखिए ये एक तरह से सिस है। अब आप क्या करो, एक ए को उठा के चेंज कर दो 180 पे, तो ये बेटा 180 की बात करते हैं तो ये इस तरह से ये आप देखोगे ये वेजडेस मतलब above the plane below the plane, तो यहां पर आप देखते हो ये ए और ये ए, कोई एक उठा को इसको एंटी पोजीशन पे रख दो, तो एंटी पोजीशन का मतलब ये 180 डिग्री ट्रांस हो गया। अब बाकी जो बचता है बच्चों देखो बी बी और इस तरह से आप ये सी, तो आपने क्या देखा बेटा कि बी और बी को, अब आप ये देखिएगा बी भी ट्रांस में है, यहां बी भी कितने में थे बच्चे, सिस में थे 90 पे। अब ये बी और बी किस में आ गया, ट्रांस में। एक बार क्या करोगे, इस देखो बच्चों ये बी को सी से इंटरचेंज करा दोगे, यानी यहां पर आप ये देखोगे बच्चों यहां पर ये एम इस तरह से, ये देखोगे ये ऐसे, ठीक, ये देखो यहां पर बच्चों, यहां पर ये ए आएगा, ये ए आएगा, ये ए आएगा, ये देखिएगा, और इस तरह से बी और सी को इंटरचेंज करा दोगे आप, तो यहां पर ये बी है, अब यहां पर सी आ जाएगा। देखो बच्चों, तो ये जो ट्रांस था ये ट्रांस बी और सी आ जाएगा और बी अगेन 90 पे चला जाएगा। तो टोटल पॉसिबल आइसोमर कितने बनेंगे बच्चों, तीन बनेंगे और तीनों ऑप्टिकल इनएक्टिव होंगे। हालांकि ऑप्टिकल इनएक्टिव की बात यहां पर नहीं कर रहा है, इसलिए इसके एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, तीन हो जाएगा। ठीक, अगला सवाल बच्चों, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या कह रहा है बच्चों, find the total number of ambidentate ligands from the following. बहुत ही सिंपल, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है बच्चों, है ना। तो इसको आपको देखना है। एम्बिडेंटेट एक एक स्ट्रक्चर बना लीजिएगा। NO, ये O minus, यहां भी लोन पेयर, यहां भी लोन पेयर, तो ये एक तरह से एम्बिडेंटेट हो सकता है और करके, यानी लोन पेयर नाइट्रोजन से ऑक्सीजन से दोनों, ये आंसर में आ जाएगा। NO3 नहीं होता है बच्चों, NO, ये O और ये O minus, ये प्लस, ये माइनस, तो it is not the part of ambidentate, ये नहीं होगा, मतलब ये नहीं है। सल्फेट भी नहीं है, आप चाहो तो सल्फेट का स्ट्रक्चर बना दोगे। देखो बच्चों, डिफरेंट एटम में है ना लोन पेयर होना चाहिए, तो यहां पर ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है लेकिन नाइट्रोजन के पास लोन पेयर नहीं है। ठीक, यहां पर भी बच्चों ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, सल्फर के पास लोन पेयर नहीं है बच्चों। कार्बोनेट का स्ट्रक्चर बनाएंगे, ये भी नहीं है। कैसे, आप स्ट्रक्चर ड्रा कर लो बच्चों, ये ऑक्सीजन पे लोन पेयर है, रोजेनेंस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, और कार्बन पे लोन पेयर नहीं है बच्चों। ठीक, अगला सवाल साइनाइड। हाँ साइनाइड होगा, साइनाइड बहुत पॉपुलर एग्जांपल है। देखो बच्चों यहां पर, सॉरी, तो ये देखेंगे, ये इस तरह से N है ना, यहां पर एक लोन पेयर और यहां पर एक lone pair, minus charge will be on जो है तो nitrogen atom, sorry carbon atom. तो एक तरह से यहां से भी डेंटिसिटी और यहां से भी डेंटिसिटी। एम्बिडेंटेट में दोनों एक साथ लोन पेयर डोनेट नहीं करता है ना, कब एक बार जो है तो दूसरा एटम, सेकेंड टाइम में दूसरा एटम, ठीक है, इस टाइप से डोनेट करते हैं, तो ये हो जाएगा। ओसीएन भी एम्बिडेंटेड है, एनसीएस भी एम्बिडेंटेड है, ठीक है। स्ट्रक्चर देख लेंगे, एक दो तीन चार, तो टोटल इसका आंसर हो जाएगा भैया चार। एम्बिडेंटेड कौन नहीं है, एम्बिडेंटेड नहीं है नाइट्रेट, सल्फेट और कार्बोनेट। आंसर वुड बी फोर बच्चों। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है find out total number of cis जो है तो O C O N linkages in ferric triglycinato cobalt three plus ion. तो इसका स्ट्रक्चर बना लीजिए, जैसा कि आपको पता है बच्चों, ये ग्लाइसिनेटो इसका स्ट्रक्चर होता है NH2 CH2 COO minus. यानी यहां पर बच्चों आपको देखना है एक डोनर साइट ये होता है और एक डोनर साइट ऑक्सीजन होता है। तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल एक ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर बनाना है, कोबाल्ट थ्री प्लस, ये देखिएगा ऐसे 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 ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर बन गया। अब आप इसको कनेक्ट कर दीजिए। फेक फॉर्म में करना है तो आपको क्या करना है, कोई भी एक नाइट्रोजन को या ऑक्सीजन को आपको 90 डिग्री पे रखना है, ठीक है। तो जैसे ये O हो जाएगा इस तरह से, ये आपका इधर से आ जाएगा N, ये आपका O हो जाएगा। देखो ये 90 डिग्री है, है ना, यहां से यहां। फिर आपको दूसरा 90 डिग्री पे रखना है तो आप यूं रख लो, ये 90 डिग्री पे आ जाएगा ये O, क्योंकि देखो ये N के रिस्पेक्ट में 90 है, ये भी 90 है। अब आपको क्या करना है, ये लिंकेजेस बताना है बच्चों। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें ये करना है कि हमें ट्रांस को नहीं लेना है। ट्रांस का मतलब 180 डिग्री पर, जैसे मैं अलग लाइन से लाइन अप कर देता हूं इसको, जैसे एन ओ वाला ये ट्रांस है, इसको हमें कंसिडर नहीं करना है, इसको हमें कंसिडर नहीं करना है, इसको हमें कंसिडर नहीं करना है। तो जब हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे तब हमें कैलकुलेट क्या चीज को करना है, देखिएगा 90 डिग्री वाला, तो यानी ये N से ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, यानी एक नाइट्रोजन मान लो ये नाइट्रोजन 1 है तो इसके 90 में इधर इधर, फिर दूसरा नाइट्रोजन 2 है, अब इसके रिस्पेक्ट में देखोगे तो ये इधर 90, ये इधर 90, ठीक है। तो 90 डिग्री का मतलब हो गया बच्चों सिस फॉर्म। यहां पर ऑक्टाहेड्रल में 90 डिग्री एडजेसेंट पोजीशन को हम लोग सिस बोलते हैं, ठीक। इसी तरह से ये एन थ्री वाला पोजीशन हो गया बच्चों, तो इसका ये 90 डिग्री और इसका ये 90 डिग्री। तो बच्चों इस तरह से आप ये देखोगे तो दो दो, यानी टोटल एक नाइट्रोजन के रिस्पेक्ट में दो सिस जो है तो ओ, सी ओ और एन लिंकेजेस आएगा। तो टोटल जो है तो लिंकेजेस कितना हो जाएगा बच्चों, एन सी ओ ओ लिंकेजेस, ये जो है तो आपका ये टोटल लिंकेजेस कितना हो जाएगा बच्चों, ये 6 हो जाएगा। कितना हो जाएगा बच्चों, सिक्स, सिक्स, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 9 है, total number of geometrical isomers, isomers of PtCl2 Br2 NH3 का होल ट्वाइस। यानी ये कॉम्प्लेक्स है बच्चों Ma2 B2 C2 type का कॉम्प्लेक्स है। इसके टोटल जीआई कितने बनेंगे, तो इसके जीआई को काउंट करने के लिए फटाफट हम लोग डायग्राम बनाते हैं बच्चों। तो ये देखिए M, यहां पर ये cis with respect to all, हमको पहले क्या लेना है बच्चों, ए ए को सिस में लेना है 90 डिग्री पे, बी बी को आपको सिस में लेना है 90 पे, और सी को लेना है 90 पे। तो एक जीआई तो ये हो गया, मतलब आप ये लिखोगे cis with respect to all, यानी इसका मतलब ये हुआ कि सभी है ना A2 को, B2 को, C2 को 90 डिग्री पे रखेंगे है ना, तो सिस हो जाएगा। अब अगला हम ट्रांस लेते हैं, trans with respect to all. तो trans with respect to all का मतलब होता है बच्चों कि सारे है ना जो A2 B2 है सबको हम लोग ट्रांस में ले लेंगे। ए ए को ले लिया, बी बी को ले लिया, सी सी को ले लिया, तो इस तरह से हम लोग सारे को ट्रांस में ले लेंगे। अब करेंगे क्या, एक जो है तो एक हम ट्रांस में लेंगे और बाकी को सिस में लेंगे, तो इसके टोटल तीन जीआई बन जाएंगे। कितने जीआई बनेंगे बच्चों? तीन। ये आप ये देखेंगे एक्चुअल में ऐसे, ये इस तरह से अपन ऐसे देखते हैं, ये ऐसे ऐसे ऐसे। अब अपन को करना क्या है, एक को यहां पर जैसे ए ए को सिस में ले लिया, सॉरी ट्रांस में ले लिया, एक में बीबी को ट्रांस में ले लिया, एक में सीसी को ट्रांस में ले लिया, और बाकी जो रेस्ट पोजीशन है, रेस्ट आइसोमर है बच्चों, उन सबको सिस में ले लिया। जैसे ए ए ट्रांस में आ गया तो बीबी सिस में आ गया, सीसी सिस में आ गया, आपका यहां पर बीबी ट्रांस में आ गया बच्चों तो ए ए सिस में आ गया, सीसी सिस में आ गया, यहां पर सीसी ट्रांस में है बच्चों तो ए ए आप जो है तो सिस में आ गया और बीबी सिस में आ गया। तो कुल मिला के ये चार जो जीआई बनेंगे ये पूरे के पूरे आपके क्या हो जाएंगे, चार ट्रांस, ठीक है, और एक सिस। तो टोटल क्या लिखा है, ज्योमेट्रिकल आइसोमर। तो बच्चों इसके टोटल जो जीआई होंगे वो फाइव बनेंगे। कितने बनेंगे? फाइव। ठीक, हम लोग पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में, among the following, among the following total number of complexes which shows geometrical isomers. कितने हैं जो ज्यामितीय समायोता दिखाते हैं, दर्शाते हैं। तो बच्चों यहां पर यह देखना है, पहला वाला कॉम्प्लेक्स देखिए पीटी का NH3 का होल फोर एंड Cl2, यानी ये कॉम्प्लेक्स है MA4B2, बिल्कुल दिखाएगा एक सिस होगा और एक ट्रांस होगा। अगला क्वेश्चन है बच्चों, ये प्लेटिनम वाला A2B2 वाला, यानी ये MA2B2 coordination number four में, ये भी बच्चों सिस एंड ट्रांस दिखाता है, ठीक। तो यानी ये भी होगा, ये भी होगा। अब ये देखो बच्चों जिंक है, जिंक में ये वैसे टेट्राहेड्रल एग्जांपल होता है और MA4, तो वैसे भी ये आइसोमर ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो नहीं करेगा। अगला क्वेश्चन बच्चों, अगला क्वेश्चन है कोबाल्ट है ना, ट्राई एक्वा एंड जो है तो ये ट्राई फ्लोराइड। तो बच्चों ये एक्चुअल में MA3B3 दिखाता है, तो ये भी फेशियल एंड है ना मेरिडोइनल, ये एक्चुअली आइसोमर दिखाता है, तो इसको भी आप सिस ट्रांस बोल सकते हैं, तो ये भी जीआई शो करेगा। और अगला सवाल है बच्चों, ये देखिए ये कोऑर्डिनेशन नंबर फोर का है दोनों। अब ये निकिल टू प्लस है और मैंगनीज टू प्लस है और दोनों में डब्ल्यू एफ एल है बच्चों, तो डब्ल्यू एफ एल है इसका मतलब ये दोनों है ना, निकिल वाला और मैंगनीज वाला, दोनों टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री शो करते हैं। और टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में हम लोग जीआई नहीं चेक कर सकते क्योंकि इनमें सारे बॉन्ड एंगल आइडेंटिकल होते हैं, सारे एडजेसेंट बॉन्ड एंगल होते हैं 109 डिग्री 28 मिनट्स पर। यहां पर एंटी बॉन्ड एंगल नहीं बनेंगे, है ना। ये आपको पढ़ाया जाता है कि मान लो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है ऐसे इस तरह से, ये ऐसे ऐसे आप देखोगे तो यहां सब पर है ना वन जीरो, ये 109 डिग्री 28 मिनट ये आप देखोगे तो सारे ये भी वही आएगा बिल्कुल 9 डिग्री टू एट मिनट। तो कहने का मतलब यहां पर एंटी पोजीशन नहीं बनेगा, इसलिए इनमें जीआई हम नहीं देखेंगे। तो यहां टोटल जीआई कितने हो जाएंगे, वन, टू और थ्री। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों three. Total three complexes we shows, क्या लिखेंगे, ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स। ठीक, अगला सवाल बच्चों, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में हमको देना है, बताना है total stereomer, stereo isomers of cobalt bis ethylene diamine dichlorido. ये वाला कॉम्प्लेक्स आपको देखना है। ठीक है बच्चों, तो यहां पर आपको ये देखना है बच्चों, कोबाल्ट का यहां एम, ये ए ए का होल ट्वाइस और ए टू वाला है। अब स्टीरियो आइसोमर यहां दो जीआई बनेंगे, इसके एक सिस बनेगा एक ट्रांस बनेगा। ठीक है बच्चों, तो यहां एम है, ऐसे ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है। ठीक, यहां पर ए ए, ये आप ये देख लोगे, ए ए, ये ऐसे देख लोगे, और ये स्मॉल ए। तो बच्चों एक्चुअल में आप ये देखोगे एक इस तरह से ये फेशियल, सॉरी ये सिस में है, तो यहां पर ये देखोगे प्लेन ऑफ सिमेट्री आपको नहीं मिलेगा। ठीक, तो ये एक डेक्स्ट्रो होगा और एक लीवो होगा। ठीक, अगला ट्रांस होगा। हम ट्रांस किसके रिस्पेक्ट में बात करेंगे, स्मॉल ए के रिस्पेक्ट में, मोनोडेंटेट लिगेंड के रिस्पेक्ट में, क्लोरीन के रिस्पेक्ट में। अगला जो है बच्चों ये देखिए एम, ये आप ये देखोगे यहां पर भैया आप ये देखोगे ए, सुनो ए और ए, ये मोनोडेंटेट यानी क्लोरीन को आप ट्रांस में ले लोगे और बाकी जो बाइडेंटेट लिगेंड है उसे आप जो है तो एडजेसेंट पोजीशन को लोगे। ठीक, तो इसमें देखो एक ट्रांस हो जाएगा, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है बच्चों, इसको स्लाइस कट कर दोगे या सीधे आप कट कर दोगे, प्लेन ऑफ सिमेट्री मिल जाएगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा। तो दो सिस में मिल जाएंगे आपको दो स्टीरियो आइसोमर, ट्रांस का मिलेगा वन, टोटल स्टीरियो आइसोमर बनेंगे बच्चों, एसआई बनेंगे तीन। ये आपको ध्यान रखना है। तो आंसर इसका कितना हो जाएगा बच्चों, थ्री। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपको देखना है क्या लिखा है बच्चों, total geometrical isomerism of palladium NH2CH CH3 CO का होल टू, यानी ये बच्चों कायरल सेंटर वाला है, यहां पर कार्बन कायरल सेंटर में है। वैसे इसको हम लोग बोलते हैं अल्फा अलानिन, क्या बोलते हैं, अल्फा अलानिन। ये आप ये देखते हैं, ये पैलेडियम है, यहां पर ये N है, यहां पर C है, यहां पर आपका एक H है, और यहां इस तरह से आप ये मेथाइल ग्रुप है, मतलब सी एच थ्री ग्रुप है, ये C, ये O और ये आपका O minus. अब आप ये देखिए, ये एक डेटिव बॉन्ड, ये डेटिव बॉन्ड, ठीक इसी तरह से बच्चों ये N, ये C और ये आपका ये H और ये इस तरह से आपका ये मेथाइलिन ग्रुप, और इस तरह से ये C, ये O और ये O minus, और इस तरह से आप ये देखोगे तो ये AB। अब आप ये देखिए ये कंपाउंड सिस में है बच्चों, यहां पर आप ये देखोगे ये सिस में है, यानी एन एन, ये एन एन सिस में है, 90 डिग्री पे है, ये सिस में है। तो सिस में इस जगह पर आप देखोगे ये कायरल कार्बन सेंटर है। अब कायरल कार्बन सेंटर है तो यहां पर सिस पर कितने है ना जीआई बनेंगे, ये आप देखिएगा। तो एक बार आपने क्या किया बच्चों, ध्यान दीजिएगा, दोनों मेथाइल को है ना एबव the plane ले लिया, दोनों मेथाइल को एबव the plane ले लिया, एक मेथाइल को इंटरचेंज कर दिया, यानी इधर एम रख दिया और इधर एच रख दिया। तो बच्चों सिस में दो जीआई मिलेंगे इसका, जब एन एन, और जब इसी एन को ट्रांस में रख दोगे, किसमें रख दोगे बच्चों, ट्रांस में, यानी इस एन को उठा के यहां रख दोगे। मैं ऐसे बना देता हूं कि यहां पर मान लो मुझे एन लिखना है और इस जगह में ओ लिखना है। देखो इसको चेंज कर दो, इसको आप 180 पोजीशन पे, मतलब इसको चेंज कर दो, रिवर्ट कर दो। तो रिवर्स करोगे तो ये आ जाएगा, देखो एन का एन ट्रांस, ओ का ओ ट्रांस, तो इसके भी ट्रांस के भी आपके दो जीआई बनेंगे। तो टोटल जीआई कितने हो जाएंगे बच्चों, चार। तो यहां भैया टोटल जीआई जो है तो आपके फोर हो जाएंगे। ठीक, अगला क्वेश्चन बच्चों, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन बच्चों। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन में among the following total number of complexes have eighteen valence shell electrons in this central metal ion. तो सेंट्रल मेटल आयन जैसे मैग्नीज है, यहां पर कोबाल्ट है, क्रोमियम है, निकिल है, मैग्नीज है, इन सब का देख लो। तो सबका कॉन्फ़िगरेशन देख लो बच्चों, एमएन है, एमएन 25, वैसे वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन आप देखोगे तो three D five four S two, ये किसका है, मैग्नीज का। अब मैग्नीज का यानी सेवन वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन। अब ये फाइव कार्बोनिल है तो ईच कार्बोनिल गिव्स टू इलेक्ट्रॉन, हर कार्बोनिल दो इलेक्ट्रॉन देता है, पांच कार्बोनिल दस इलेक्ट्रॉन देगा, टोटल सेवनटीन इलेक्ट्रॉन, क्योंकि यहां पर कोई चार्ज नहीं है, ना तो प्लस है ना तो माइनस है। अच्छा, तो इसका 17 आ गया, मतलब ये आंसर में नहीं होगा। अब एम एन टू देखिएगा, जब ये एम एन टू दिया है बच्चों, यानी एम एन टू और सीओ का डेका कार्बोनिल, तो ओबियस सी बात है यहां पर आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। मैग्नीज मैग्नीज शेयरिंग करता है, इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग करता है मेटल मेटल बॉन्ड में। बाकी जो है तो आप ये देख लेंगे पांच सीओ इधर हो जाएंगे। तो यहां पर बच्चों इसका मतलब देखो आप यहां क्या करेंगे, 17 इलेक्ट्रॉन होगा ईच मैग्नीज का, तो दो मैग्नीज जुड़ गए, डाइमर हो गया, इंटू टू कर दोगे तो 34 इलेक्ट्रॉन इसका हो गया बच्चों। और यहां पर जो दिमाग लगाना है आपको कि each M N M N bond, ठीक है, यानी ये मेटल मेटल बॉन्ड, तो each M N M N bond ये टू इलेक्ट्रॉन शेयरिंग का हो जाएगा, टू इसमें ऐड करोगे 36 आएगा। एवरेज निकालोगे बच्चों तो एवरेज निकालोगे तो क्या हो जाएगा, टू से डिवाइड कर दोगे तो ये इक्वल्स टू 18 इलेक्ट्रॉन, मतलब ये ऑप्शन में आएगा। ठीक, इसी तरह सेम है ना, ये देखोगे ये जो है तो ऑक्टा कार्बोनिल डाइकोबाल्ट का, तो यहां पर भी हम लोग देखते हैं बच्चों। अगला ये वाला तीसरा क्वेश्चन है, ये वाले क्वेश्चन को अपन देखते हैं। सेम यहां मेटल मेटल, ये इस तरह से, ये इस तरह से आप देखोगे, यहां भी शेयरिंग करेगा इलेक्ट्रॉन का, तो ऐसे भी देख लोगे टू कोबाल्ट है तो यहां पर three D seven into three D seven और प्लस फोर एस टू, तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे बच्चों, इसका देखेंगे नाइन वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन, इसमें एट कार्बोनिल है, ठीक है, यानी दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये अट्ठारह इलेक्ट्रॉन और प्लस ये एट कार्बोनिल मतलब sixteen electron donated from this and plus ये मेटल मेटल बॉन्ड है बच्चों, तो यहां क्या करेंगे, दो इलेक्ट्रॉन मेटल मेटल बॉन्ड का जोड़ लेंगे, ठीक है, तो टोटल इलेक्ट्रॉन देख लीजिएगा कितना हो जाएगा बच्चों, थर्टी सिक्स हो जाएगा। और चूंकि दो कार्बोनिल है, टू से डिवाइड कर देंगे तो बच्चों एटीन इलेक्ट्रॉन आएगा, यानी ये भी है ना एटीन इलेक्ट्रॉन को, एटीन इलेक्ट्रॉन रूल को फॉलो करता है, इसके वैलेंस सेल में एटीन इलेक्ट्रॉन होगा, तो ये भी कॉम्प्लेक्स, ये भी कॉम्प्लेक्स। अब अगला कॉम्प्लेक्स को देखते हैं बच्चों। अगला कॉम्प्लेक्स दिया है यहां पर आप देखिएगा आयरन वाला, तो ये आयरन का क्या होता है बच्चों, यहाँ three D six and four S two, ये आयरन का कॉन्फ़िगरेशन है। और यहां पर आप देखेंगे पांच कार्बोनिल है, तो ये टेन इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे तो सिक्स एंड टू एटीन, मतलब ये एटीन इलेक्ट्रॉन ये रूल को फॉलो करेगा, मतलब ये हो गया, ये हो गया। अब कार्बोनिल का, ये क्रोमियम का देखेंगे बच्चों, क्रोमियम ट्वेंटी फोर होता है, ये आयरन का ट्वेंटी सिक्स था, तो यहां पर भी देखोगे थ्री डी फाइव और फोर एस वन, तो टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन और सिक्स कार्बोनिल है, ईच कार्बोनिल गिव्स टू इलेक्ट्रॉन, हर कार्बोनिल दो इलेक्ट्रॉन देगा बेटा, है ना, तो छह है तो बारह इलेक्ट्रॉन, तो ये अठारह इलेक्ट्रॉन, ये भी है ना इस रूल को फॉलो करता है, मतलब कहने का मतलब यहां पर भी एटीन इलेक्ट्रॉन है। निकिल का आप देखते हो बेटा, निकिल ट्वेंटी एट है, इसका थ्री डी एट और ये फोर एस टू, और इस तरह से आप ये देखोगे टेन इलेक्ट्रॉन प्लस आप क्या देख लोगे चार कार्बोनिल है, यानी आठ इलेक्ट्रॉन ये डोनेट करेगा, तो यहां पर भी एटीन इलेक्ट्रॉन, ये भी जो तो एटीन इलेक्ट्रॉन इसके वैलेंस सेल में होता है। अब आता है मैग्नीज वाला, तो मैग्नीज वाला देखेंगे यहां पर बच्चों, यहां मैग्नीज का three D five and four S two और प्लस सिक्स इलेक्ट्रो सिक्स कार्बोनिल, तो यानी बारह इलेक्ट्रॉन ये कार्बोनिल डोनेट करेंगे, तो ये five two plus seven, seven and twelve is equal to कितना हो जाएगा, क्या हो जाएगा बच्चों, नाइनटीन इलेक्ट्रॉन। तो नाइनटीन इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये इस जो है तो एटीन इलेक्ट्रॉन नहीं होता। तो ध्यान दीजिएगा, पहला वाला नहीं होगा और लास्ट वाला नहीं होगा, और ये वाला होगा, ये वाला होगा, ये वाला होगा, ये वाला होगा। टोटल यहां पर ये जो है तो पांच कॉम्प्लेक्सेस हैं जिनके वैलेंस सेल में एटीन इलेक्ट्रॉन होता है बच्चों। अगला क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। तो 14 क्वेश्चन नंबर क्या कहता है, find out total number of FC linkages in this complex. ये एसिटिल है, ये साइनाइड है और ट्राइफिनाइल फास्फीन का होल टू है। तो इसका स्ट्रक्चर बना लीजिएगा। तो ये कितना है बच्चों, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है। तो यहां पर आप देखिएगा CN, ये CN और ये CN, तीन CN है बच्चों, और एक जो है तो एसिटिल है। एसिटिल में ये आप ध्यान रखिएगा, ये कार्बन जो है तो ये भी माइनस होता है, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस, मतलब समझ गए ना। तो इस तरह से आप ये देखते हो, तो ध्यान रखेंगे यहां पर बच्चों टोटल कितने लिंकेजेस हो जाएंगे। देखिए एफसी लिंकेज पूछ रहा है, ठीक है, एफसी लिंकेज, एक ये कार्बन वाला लिंकेज है, ये कार्बन वाला लिंकेज है, ये कार्बन वाला लिंकेज है और ये कार्बन वाला लिंकेज है, और दो ये ट्राइफेनाइल फास्फीन वाला लिंकेज है। तो इस तरह से यहां पर टोटल है ना ये फोर लिंकेजेस होंगे। कितने लिंकेजेस होंगे, फोर। देखिए ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, तो टोटल कितने लिंकेजेस हो जाएंगे बच्चों, फोर लिंकेजेस हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन बच्चों, तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। तो question number 15, when complex this is treated with excess ये X AgNO3, then find out total number of precipitate of AgCl। तो पहले बच्चों आप ऐसा करो, ये वर्नर थ्योरी का एप्लीकेशन का पार्ट है बच्चे, यहां पर इसको कॉम्प्लेक्स के फॉर्म में लिख लो। तो प्लेटिनम पूरे न्यूट्रल लिगेंड को आप पहले लिखेंगे बच्चों, फिर बाद में आएगा कोऑर्डिनेशन नंबर प्लेटिनम 4 का 6 होता है, दो क्लोराइड काउंटर आयन होगा। जब आप इसे एक्वस में डिसॉल्व करेंगे तो एक्वस में डिसॉल्व करेंगे बच्चों, तो ये देखेंगे ये ऐसा 2 प्लस आयन एक्वस और यहां पर ये टू सी एल आयन ये एक्वस होगा। अब इसमें आप क्या करिएगा, यहां पर AgNO3, ये देखिए, तो AgNO3 के साथ आप ट्रीटमेंट करेंगे तो दो काउंटर आयन है, इसका मतलब है यहां पर 2 मोल AgCl प्रेसिपिटेट होगा। कितना मोल, 2 मोल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, लिखा है ना नंबर ऑफ प्रेसिपिटेटेड AgCl, तो यहां पर आ जाएगा 2 मोल। तो कितने मोल हो जाएंगे, कितने नंबर हो जाएंगे, 2 नंबर हो जाएंगे बच्चों। इस तरह से आपका ये फिनिश होता है बच्चों।